इधार बना रही है क्या ये मुद्धे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुँचाने वाले है या फिर ममता बैनर जी की लोग फ्रियता के आगे बीजेपी का हर दाउं धराशाई हो जाएगा या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है यहां राज जुनेतिक मेहमानों के साथ पलिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद हैं तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड तो 24 के चुनाव से पहले यह सर्वे आपको यह बता रहा है लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं कि मूड क्या है जनता का आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसके बारे में जनता क्या कह है एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख रहे हैं इन आकडों के जरी बताने की कोशिश की कहा चुनावी बाहर बयार किस तरीके से चल रही है अब जरा बात कर लेते हैं पश्यम बंगाल की चुनाव के लियाद से बहुत सरगर्मी वहां देखी जाती है तो पश्चिम बंगाल का अब जरा ये कनवर्ट कैसे होता है सीटो में किस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनामू से ठीक पहले ये ताजा सर्वे है जिसमें ये निकल कर सामने आ रहा है तो बैयाले सीटो में से 20 सीटे बीजेपी को जा सकती है कॉंगर्स को दो सीटो से ही संतोष करना पड़ेगा और 20 सीटो के साथ यहां पर बीजेपी जीत्ती दिखाई दे रही और 20 ही टीमसी यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मताबिक 42 सीटो में से फिलाल ये इतनी सीटे बीजेपी और टीमसी 20 सीटे आपस में यहां पर जाती हुई दिखाई दे रही है भुदकल शुरें तो इस वक्की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो वीपी न्यूज सी वोटर का फाइनल ओपिनियन पोल पश्चिम बंगाल का आपके सामने है पश्चिम बंगाल में टीमसी बीजेपी में कड़ी टककर इस पोल के मताबक देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में टीमसी बीजेपी को 20-20 सीट मिलने का नुमान है 2019 के अगर बात करें तो भारतिय जनरता पार्टी को 18 सीट मिली थी यानि BJP को 2 सीट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है इस फाइनल ओपेनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम एमान मौझूद है सबसे पहली प्रतिक्रिया के के शर्मा जी क्या कहेंगे 24 में पिछली बार 18 सीट क्या कहना आपकी प्रतिक्रिया देखिए ऐसा है, ओपेनियन पोल जो आप दिखा रहे हैं, मैं उस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहता, जो भी दिखा रहे हैं, अच्छा दिखा रहे हैं, जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पोल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिशा दिखाती हैं कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पोल के निसाथ स्यदी मैं समझो तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं इसका मतलब ये हुआ जो मैं समझ पाता हूँ एक राजनितिक विद्यार्थी के रूप में वहां पर भारती जनता पार्टी का जनाधार बढ़ रहा है वह उस दिशा को इंगित कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा वहां बढ़ रही है अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता प पार्टी को हां प्राप्त होंगी और निश्चीत तोर से हमारे आकड़े को जो हम सूचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी और 400 सीट हम उस आकड़े तर पहुच जाएगे किके शर्माजी आपका कहना है कि ये तस्वीर और बदलेगी आपका कहना है 20 से उपर भारती जनता पार्टी जाएगी हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौजूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब टीमसी को दो सीट का नुकसान होता हुआ देख रहा है क्या कहेंगे आप और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बलकि से कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें 2021 की राज्यसुबा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़त दिखाया जा रहा था बीजेपी को कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर जी जो पॉब्लिक में बंगाल की जन्ता में जो उनकी पॉपिलारिटी है वो आज भी कायम है तो किस तरीके से यह आग्रा आपने बिलकुल अपना एक सर्वे किया है आपके सर्वे के हिसाब से यह आख्रा लेकिन मैं इससे सहमती नहीं रखता मेरे हिसाब से जो 2019 के जो आख् से स्टार्ट हो गया लेकिन अभी आप देखेंगे हाल यह है कि पीजेपी तो कोई जॉइन कर नहीं रहा लेकिन पीजेपी ने अभी तक तो पूरे के पूरे व्याली सीट में कैंडिडेट भी नहीं दिये तो यह बढ़ा कहां से यह ले करके आएंगे क्यों नहीं अभी त मीता चक्रवर्ती हमारे साथ है मीता जी क्या कहेंगे आप दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्टी हुई दिख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बॉर्ट शो एपी बिंगॉली न्यू यर और पश्टी मंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी जो है वो हम लोग सीट अजास्मन करके एक अलाइंस करके हम लोग की चुनाव लग रहे है यह बात तै है कि पश्टी मंगाल म सेकुलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्प की तरह वो बीजेपी के और जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिल्कुली समयत नहीं हूँ मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है माल्दा और मुर्शिदाबाद में साउथ माल्दा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाए हो आप लो और बहरंपूर में अधिर रंजन चोधरी जो हमारी लीडर आफ लुक्षा बाभी थे वो लीड कर रहे है यह इस पर साथी साथ हमारी internal survey बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तरमालदा में जो उत्ता का अलम है वो हमारी candidate है और काफी सारे जगा में हमारी candidates और left candidates जिसके साथ हम लोग सी adjustment करके लग रहे हैं वो काफी जगा left के लिए जादुपूर में और सलीम साब जो की मुश क्या बंकि है क्योंकि एक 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 सीड का हम survey दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने आपको दिखाते हैं क्या थस्वीर बड़ी निकल कर सामने आ रहे हैं पश्चिम बंगाल की 42 सीट की क्या स्थितितिए यह इन सीटों पर 2024 के चुनाब में क्या कुछ होने वाला है वो तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप ये देख सकते हैं TMC 20, BJP 20 और कॉंग्रेस 2 यानि बहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक दिख रही है इसके लाबा 20 सीटोबर TMC यानि आप ये देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखा है बीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष्णा नगर, जैनगर, घाटल, बारासाथ, आसन सोल, बर्दमान पूर्व, बोलपूर, हावडा, मतुरापूर, श्रीरामपूर, कोलकाता दक्षिन, जावतपूर, बशीरहाड, डायमंड हारबर, कोलकाता उत्तर, मुर्शिदाबा और उलुबेरिया, ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं, जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है, उपिनियन पूल के मुताबिक, और भारतिये जनिता पार्टी के अगर बात करें, वो 20 सीटे कौन है आईए, मैं वो भी आपको दिखा दूँ मिदनापोर, तामलोक और जलपाई गुडी और बनगाओं ये वो सीटे हैं, जहाँ पर भारतिये जनिता पार्टी बढ़त बनाती हुई दिख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, कां उनसे इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंगे, ग्यारह सीट ऐसी है, जहाँ तीन फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो ग्यारह सीटे कौन कोर हैं, बांकुरा, यानि यहाँ पर भारतिये जनिता पार्टी आगे दिख रही है इस लेकिन तीन फिसद का अगर स्वींग होता तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, बीरभूम इसी तरह की सीट है, टीमसी आगे है, लेकिन यहाँ भी तीन फिसद कुछ और कर सकता है, घाटल और यह सीट है, इसके राबा मालदा दक्षिन, एक एक करके आपको बताओंगा, ले सीट बीजेपी और दो सीट कॉंग्रिस, लेकिन यह ग्यारा सीट ऐसी हैं, जहाँ तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहाँ से शुरुआत करता है, बांकुरा से, देखे, पहली बात तो यह कि जब अपने दरश्य को बताना बहुत ज़ुरी है, कि पश जीत रहा है, चाहे इधर जीते या उदर जीते, क्योंकि उनके बीच का फासला पांच फीजदी ही नहीं, डबल डीट में दस-दस फीजदी है, उससे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया, तीन फीजद रोक रहा हूँ, यानि अभी हम बीज-बीज दिखा रहे हैं, यह जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घाट, यह यहाँ पर बीजेपी आगे है, लेकिन तीन फीजद का अंतर है, यानि पच्चिस टीमसी भी हो सकती है, बीज बीजेपी का बीजेपी के पक्ष में हो जाता है, तो इसका मतलब यह साफ होगा, कि वो पांस सीटें, जो आप यहाँ पर हरी दिख रहे हैं, अभी टीमसी के पक्ष में, वो फिलिप करके भगवा भी हो सकती है, बल्कुल, यह श्वंजी, आपको मैं यहीं रोकूंगा, व बहारे साथ मौझूद है, उनको चर्चा में लेकर आना चाहूंगा, प्रभू चावला जी, क्या कहेंगे आप, यह जो तीन फिसद के स्विंग की बात यह श्वंज कह रहे हैं, कि आंकड़ा भी 20-20 का है, यानि 25 इस तरफ भी 25 उस तरफ भी, तो CAA, इसके अलावा अगर ह डेटा के उपर जाओं में यह बात से देखना चाहते है, यह बड़ा सपच्छ दिखाई दे रहा है, कि वेस्ट बंगाल के अंदर लगबख 47 साल के बाद एक नैशनल पार्टी आल्टरनेटिव बढ़ के सामने आ रही है, पिछले 15 सालों से एक टीम सीप वापर आई है, उ वेस्ट बंगाल को पिछले 10 सालों से बीजेपी ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था, कि वेस्ट फेटरलिटी ग्राउंड है वहाँ पर एक पोलेरेज़ी भी हो सकता है, दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है, और दूसरा वहाँ पर बट रहा है सीपी अबर कॉंग इसे प्रवक्ता बोल रही थी कि यह नहीं हो सकता, मेरे को लगता है कि आल्टरनेटीव वहाँ पर कॉंग्रेस का जो आप करें सिब्लिबरल और सेकुलर, वहाँ पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो हाँ पाकिस्ट वहाँ पर डेवलप ज्यादा हो रहा है, मुदी जी की वज़े हो सकता है, और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी, आला कि बागी स्टेट के पास हैं, वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी बोधी की वज़े से, अग्रेशन की वज़े से, और टी-एमसी की अपनी एक पॉलिटिक्स है जो नेरो हो गई है, तो इशू क्या बनाया, उन्हेंने वहाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा वहाँ पर करॉप्शन का, जो पिछले पांट साल के अंदर इतने लोगों टी-एमसी की निताओं को अरेस्ट किया, उनको टार्गेट करके वहाँ पर एक करॉप्शन, कम् मेरे को अभी भी लगता है कि वोट परसंटेज जो है, चार प्रसंट का फरक है लगबग इतके अंदर, टी-एमसी अभी भी सबसे जाए पापुलर पार्टी है, अब 15 साल की पावर में रहने के बाद भी उनकी चौथी टर्न चलने रही है वहाँ पर, तो मेरे को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है, ये ऐसी स्टेट के अंदर, टी-एमसी के खिलाफ, अपना अल्टरेट्री बन करके आना, ये एक बीजेपी के लिए बड़ी विक्टिए, कितनी सीटे हैं कि कुछ बहुत सूपर नहीं परता है, परनतु वेस्ट पंगाल के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है, जो विपक्ष के वोटर्स की जहां बात हो रही है, जैसे कॉंग्रिस के प्रॉक्ता से कर आप पूछें कि आखिर पच्चिब मगाल में वो चुनाव किसके खिलाफ लड़ रही है, वो भाच्पा के खिलाफ लड़ रही है, या प्रिणू पूछ सकते हैं, और टीम से भी पूछ सकते हैं, कि ये इनको फाइदा पहुचा रहे हैं, या उनको रुक्सान कर रहे हैं, या अश्वन जी, ट्राइंगुलर फाइट नहीं बन पा रही है, प्रभु चामला जी कहना है, राकेश शुकला साब क्या कहेंगे आप, कांटे की तक कर, यानि 20-20 है, ये 25 हो सकता है मामला, 20 भी आसकता है, जो इप आंकडा दिखा रहा है, देखें, वहाँ पे तीन तरह का बोटर है, एक मुस्लिम, एक हिंदू, एक बंगाली, बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि अपने आपको किसी के साथ जोड के नहीं चल रहा है, जो आपका आकडा बोट आप परसंटेज का रहा है, वह आप 14, 19 और 24 में देखें, तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं आ रहा है, फिर जो आप सीट का बता रहे हैं कि ये 5 सीटे उलट पलट ये 10 सीटे उलट पलट हो सकती है, तो तरमूल के साथ 15 परसंट बाजपा के साथ चला आ रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट, वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ, तो जो आप 25 सीटों का रहे हैं, प्रभू जी भी ने जो कहा है, तो 5 परसंट बोट जो है, वो यदि कहना चेहीं करमूल से नीचे आया, यानि 40 के आसपास यदि पहुचा परसंटेग, आप मान के से लिए भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है, कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे हैं, मेरा अपना आकलन यह है, जो मेरी वहाँ बाचीत हुई है, मुझे लगता है अधीर रंजन के अलाबा, वहाँ कॉंग दिल्चस पांकडा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है, और देखिए, अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूँ, पश्चिम बंगाल में हमने 11 सीटे दिखाई आपको चहां पर 3 फीसद के स्विंग होने से तस्वीर बदल सकती है, लेकिन इसके इतर भी एक त हैश्मुख जी को बलाओंगा, हैश्वन जी बताइए, मैं चाहूँगा एक पर यहाँ पर आईए आप दर्शकों के सामने और बताइए क्योंकि 3 फिसद में 11 सीटे और 1 परसेंट के स्विंग में 11 सीटे यानि तस्वीर तो किस तरह से बड़ा बहुत ही कांटे का मुकाब यह एक फिसदी के आकड़े वाली जो सीटें हैं दर्शकों इस पर इस समय ब्रह्मा जी भी अवतरित हो करके बताएं तो नहीं बता पाएंगा इसलिए आप इन जो 11 सीटें हैं इनके उपर अपनी निगाह रखिए क्योंकि यह 11 सीटें ऐसी हैं जिसके उपर हार जीत का आक एक बड़ा एहम सवाल यह श्वन जी एक प्रसेंट का स्विंग 11 सीटें तो तो यह अगरा 20 में किसी में अगर 11 एड होगे तो 31 32 भी पहुंच सकता है मैंने आपको इसलिए बोला कि पश्चिम मंगाल इस समय इस देश का एक मात्र ऐसा राज्य है जहां पे इतनी कांटे की टकर है एक एक सीट एक एक पोलिंग बूथ पे उस तरही के के कांटे क्ट करोगी महाराष्ट को मैंने गिना था लेकिन महाराष्ट की कहानी काटे की टक्कर की नहीं है महाराष्ट की कहानी कन्फ्यूजन की है असमंजस की है इसलिए विचित रिस्तिती है पश्चिम बंगाल में कोई कन्फ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है पश्चिम बंगाल में काटे की रड़ाई केवल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लॉगर हेट्स में हैं ममता बेनर्जी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लड़ने का फैसला किया क्योंकि मैं जब आकड़े देखता हूं रोई तो उसने एक बात बहुत समझ में आती है कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में 5-5% के करीब 10-11% जो वोट बचा है वो दरसल एंटी ममता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो ये एंटी ममता वोट बीजेपी की और शिफ्ट होता और वही निगाह रखने की बात है कि एंटी ममता प्लैंक पे क्या कॉंग्रेस और लेफ्ट का ये बचा कुछा वोट बीजेपी की और फर्दर बोलराइजेशन में शिफ्ट होता है जी बैशुन्दा आपको रोकूंगा प्रभु जी क्या कहेंगे आप ये जो तस्वीर बनके सामने आरे ये पस्चिम बंगाल की ये तो एक परसंट के स्विंग का मामला तो कोई भी 30 तक भी पहुंच सकता है 30 31 तक भी चाहे टीमसी ओ बीजेपी ओ क्या कहेंगे इस आंकडे अबर आप अगर आप फीन परसंट और एक परसंट दुनों को मिला लें कि तीन परसंट से उपर वाले भी आपने ग्यारा किया और ये बाइस सीट होगे इस तरफ कर दें जोन तरफ तो काफी बीजेपी दस पे आ सकती है और उस दीनों पे आप भी आ सकती है ये भी पॉसि जो का है कि पहले का कि ये प्रेश्समेंट जो हो रहा है एक दम बन रहा है कि अगर एंटी कमशी वोट देना तो किसको देना या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनकर सी टीम सी को चुनेंगे कॉंग्रेस पार्टी मार्जिलाई होती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता है फिर मार्जिलाई देता है जिन सीटों पर आप सब लोग नजर रखेगा जो भी लोग राजनीती में दिल्चस्पी रखते हैं देखें दम दम कृष्णा नगर बारा साथ ये टीमसी के यहाँ टीमसी को बढ़त है लेकिन एक फिसद की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश् के लिए अच्छी ख़बर भी आ सकती है वैसे ही उल्टा भी है इसके लावा बैरकपूर और बशीर हाट ये वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाब ये जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही और अभी प्रभु जी ने भी कहा यानि देखे भारतिये जनता पार् करें टीमसी के लोग भी ही कह रहे हैं कि रही साब हम लोग तो 35 पार कर जाएंगे तो ये जो स्थिती बन रही है और ये जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो ये तो ऐसा लग रहा है जो सर्वे के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के आसपास ही पहुंचे जिकरें जरूर करूँगा जिस और सबका ध्यान जाना बहुत जबूरी है पश्ची मंगाल में पॉलिटिकल वॉयलेंस की बड़ी पुरानी हिस्ट्री रही है नमबर एक बार उस वॉयलेंस के चक्कर में वहाँ पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी जादा सबसे जादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो यह नहीं बोलते हैं कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भारत के ओस्ट से दुगनी होती ही नबर एक दूसरी चीज़ टर्न आउट फेक्टर हो किस तरीके से उस पर टर्न आउट इंपक्ट होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और बड़ा दिल्चस्प आंकड़ा यश्वन देश्मुक जी बता रहे हैं देखिए जो हरे रंग में जो सीट हो यह घेर हुए रंग की सीटें में कभी भी कुछ भी बदलाव हो सकता है एक फिसद की बात है एक फिसद की आलंगे आज यश्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुड़ा पैना लेकिन इनके कुड़ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है मैं पहले ही क्लियर कर दूँ ठीक है ने यश्वन जी बिलकुल ठीक है और साथ में जितने भी हमारे स चीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इधर से उधर उधर से इधर होता ही रहेगा और शाम तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे पश्चिम बंगाल की गिंती चलती रही और ये 11 सीटें आप नोट कर लिजिए बड़ी महत्वपूर्ण बहाद दिल्च पांकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो उपिनियन पॉल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारतिये जनुरता पार्टी 20 सीट टीमसी 2 सीट कॉंग्रेस लेकिन ये 10 सीटें अगर किसी तरह भी जाती है यानि 11 सीटें 10 से 11 सीट तो 30 से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है देखे 543 में से 129 सीटों का उपिनियन पॉल सामने आ चुका है जिसमें NDA 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठबंधन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिया गठबंधन को मिल सीट बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 TMC, 20 भारतिय जुरता पार्टी और दो सीट कॉंग्रेस को मिलती हुई दिख रही है तमाम वहमान हमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है ये पूरी स्थिती है TMC 20, BJP 20, कॉंग्रेस 2, एक और दिल्चस्प पांकड़ा 3 फिसद स्विंग वाली सीटें कौन सी है उस पर जड़ा नसर डाल लीजिए फिर उसके बाद बड़ी दिल्चस्प चर्चाम करने वाले हैं देखिए 3 फिस अगर होता है तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती है अब और आगे दिखाता हूं आपको और ग्यारा सीटें ऐसे जहां एक फिसद का स्विंग कुछ भी कर सकता है एक फिसद आप समझ सकते हैं कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है दम दम प्रिष्ण नग मर्दवां दुर्गापूर बैरकपूर यहां पर भारतिय जनता पार्टी एक फिसद से आगया है अब बड़ा दिल्चस्पार सवाल यह उठ रहा है कि अभी 20-20 सीट मिलने का अनुमान है लेकिन 22 सीट ऐसी है यानि 11 सीट ऐसी है जहां 3 फिसद का स्विंग पे कुछ भी हो सकता है और 11 सीट ऐसी है जहां एक फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है इश्वन जी यही स्थिती है यानि 22 सीटों की अभी 20 सीटों की तस्विर साफ है देखिए मैं बहुत इमांदारी से अपने दर्शकों को वहने वहां पे खड़े होके बुला और मैं यहां ब परदान मांग लो इन वाई सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो इसलिए जो मुझसे नहीं हो सकता मैं वहां पे हाथ जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे में जिन आकड़ों में जहां पे जो दिख रहा है हमने वो एबीपी पे परोसा और एक बात और हम कहना चाह है हमारा ही ट्रेकर यहां पर अकेले हम लोग थे एबीपी नियूज असी वोटर जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रेकर चला के बोला कि ममदादीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है बीजेपी नंबर दो पहुंच रही है लेकिन दूर दूर तक सत्ता क के आसपास भी नहीं पहुंचा है केके शर्मा जी आपके पास आओंगा एक छोटी सी प्रतिकिरा में राकेश उकला जी की ले लेता हूं राकेश जी प्रभू चावला जी ने जिक्र किया था भी जब्रेक वह तो उस्वरान उनने कहा था कि यानि बात साफ है यह उन्हीं क चार सीटे देखी वो बड़ी महत्पूर्ण है क्रिष्णानगर सीट महुआ मोहत्तर जी की है सदस्ता खतम हुई उनकी पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वह जीती थी इस बार भी कंडिडेट हैं एक फिसदी का अंतर बताया जा रहा है आसन सोल सीट सद् से खाली आता है पूरा कांड हुआ है बसीरार सीट से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी इस बार एक फिसदी का अंतर आ गया है यह जो है यह बड़ा बहुत महत्पूर्ण है यह सीटे जार ग्राम आपके पस्चिम मंगाल में दो ऐसी सी है जो आंदोलं की जनक मानी जाती है जार ग्राम नंदी ग्राम भारति जनता पार्टी लेकिन वह भी एक फिसदी बोट पहीं निकाई ना थे लियुक्त मोन करेंगे का ब्लाट प्रेशर बढ़ाएगा मैं तो यह कह रहा हूं कि जो यह सबक्त यह डेटा देख रहे हैं दर जो 11 सीटे 3 फिसद और 11 सीटे 1 फिसद यानि 1 फिसद और 3 फिसद से मेरा मतलब यह है कि 3 परसेंट का स्विंग 11 सीटों पर किसी की भी तरफ जा सकती है 1 परसेंट का स्विंग होता तो 11 सीटे कहीं भी जा सकती है यानि आंकडा 22 सीटों का बनता है प्रभु चावला जी आपके पास आऊंगा उसके बाद जो हमारे राजनितिक में हमाने उनके पास जाऊंगा और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ सर बताइए यानि 10-10 सीटे क्लियर है और 22 सीट कभी भी 300 से कितनी ऊपर जाती है अभी तो फारी नेकर में पता नहीं इनकी जिम में क्या रखा है वाद जब निकले गा तो आएगा कि अगर बाइस यहां बीस प्र जाती है या उससे आगे जाती है वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है बीजे पी के लिए 300 का सब्सक्राइब करेगा प्रभू चावला जी का यह तेक है बसीदर के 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 शर्मा जी के पास आउंगा क्या कहेंगे सर ब्लड प्रेशर का क्या आल है यह जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है यानि 10-10 सीटे क्लियर है लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी है जिन में से 11 सीट तीन फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा सकती है और 11 सीट ऐसी है जो एक फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा सकती है सर आपका रियक्शन अब जो ये पूरा आंकरा सामने आया के किश्वरमा जी रोहिज जी तीन जो है विद्वान विशलेशक के हां पर बहुत वन्भवी विशलेशक बैठे हैं मैं उनके समझ दो तीन बातें रख रहा हूं और उनसे पिक्षा भी करूगा कि इस पर जदू विचार रखें देखिए हम पिछली बार 18 सीट में थे इस बार आप मैं आपके उसी पर पोल पर ही बोलें 18 सीट हमारे पास थे आप हमें 20 सीट दिखा रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि दो सीट हम बढ़ रहे हैं तो दो सीट क्यों बढ़ रहे हैं इसका मतलब यह है कि ममता सरकार के प्रति एंटी एंकमबेंसी फैक्टर है तब ही तो हमको दो सीट की पर जब क्योंकि यह देखिए विधान सभाव लोग सभाव के चुनाव अलगुक्टर पर यह सब लुग मानते हैं तो पिछली बार 18 से लेके 20 के तो मता के अगेंस्ट मामला चल रहा है और यह कहां तक बढ़ता है जहां एक परसेंट और तीम परसेंट की आप बात कर रहे है अनजगहां भी लागू होंगे क्योंकि प्रदेश में अधी कोई एंटी एंट में होता है क्ई सीटों पर अब दूसरी बात मैं यह केना चाहता हो और जालए बहुत बटाना चाहते कहते हैं कि साथ चुछ नहीं बताना चाहते क्योंकि उनको डर है कि अधी हम अपनी बात रख देंगे तो हमारे उपर हमला होगा हमारे घर जला दिये जाएंगे हमारी बहनों महिलाओं के साथ अत्या चार करेंगे कौन करेगा क्या बीजेपी कर सकती है बीजेपी तो वहां इसके अलावा एक बहुत इंट्रेस्टिक बात एक चीज़ कहता हूं अभी माने प्रभुरु जी ने एक अच्छी बात कही कि पस्चिम बंगाल का रिजेल्ट ये लिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान्य सतिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रणान मंत्री बोधी जी के नेत्युत में 2024 में भाजपात्यों सरकार बना ही रही है अपने सायों की दलों के साथ अब भी से ये है कि इसमें जो हमारा लक्ष है 370 वह हम कहुंचने के लिए ये सारी जी के शर्मा जी आनि आपका कहने कि इसलिए वोटर नहीं बोलता आपका कहने कि आपके समर्थक है अंतीम एक प्रस्टे जी बोल दीजे बोल दीजे संक्षेव में बोलीगा सर मुझे बाकी ने उसको डर तो टीमसी से ही है ना वहां पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आस जो है आपके आसाम में और डिली में सरण लिये मैं समझता हूं कि तिमूल कांग्रेस के टाप चार फंच जो बिनवारे उसमें प्रमुक हैं सबसे फेमस और वो वेक्ती जदी एक परसेंट पोट से फसे हुए जबकि अहलवालिया साहब की घोष्टना अभी विदी ने चार दिन पहले हुई चार पात दिन पहले और वहा मैं आपको रोकूंगा लेकिन इस बात का ध्यान रखेगा शत्रुगंजिना जी ने ट्रेनिंग आपी की पार्टी में ली है तो एक फिसद से ये तीन फिसद में कब आ जा है पान फिसद में कौन चला जा है इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता बरहाल मैं आपके पास तो सिफ खान साब क्या कहेंगे देखें सर तीन फिसद के सुई वाली 11 सीट एक फिसद के सुई वाली 11 सीट तो ऐसे में आपने तस्वीर कहीं भी जा सकती है सुई का कांटक कहीं भी घूम सकता है की जिआमे ने देखा कि आपने देखाया सकती है कई पर तीन पर तशन में कर सकतीति के दिखेंए Celebrate चीट लेकिन 2019 के बाद 2021 में स्टेट इलेक्शन हुए फिर उसके बाद हाल में 2023 में पंचायत इलेक्शन भी वे और इन इलेक्शन में इन इलेक्शन में देखा ये गया कि वोट शेर जो है वो पीजेपी का घाटा है और तिनमुल का बढ़ाया तो यह त्रेंड जो है यह दिखा रह है और तिनमुल को बढ़ोती मिली दूसरी तब आप देगे के जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादा लोकल इशूज को लेकर के नहीं थे क्योंकि जबी लोकल इशूज में बातचीत होगी तो इस सब्सक्राइब को जाने वाला नहीं है लेकिन तीन फिसद और एक फिसद का जो आंकड़ा है 11-11 सीटों का 22 सीटें ऐसे बनती है वहां पर तो कोई दावा नहीं कर सकता अगर हम आंकड़ों की बात करें कि वह तो तो तस्वीर किसी की तरब भी जा सकते है ठीक है यह आप द कि यह बात तो आप मानते ना कि तीन फिसद का सफिंग और एक फिसद का सुएंग कुछ भी तस्वीर सामने ला सकता है एक यह आपके मतलब आपके अपके। पूल के हिसाब से है, मैं आपको वोट का परसेंटेज में उसकी बात कर रहा हूँ, जी दोजार एकीस में जो वोट परसेंटेज इनीज के चिनाओं के बाद, एकीस में तिर्दमूल का वोट शेर और बढ़ा है, फिर टेईस में जाते जाते हैं, तो मैं उसकी बात कर रहा हूँ के वोट किया है, जो वोट किया है, उस हिसाब से तो वोट बीजेपी के सीट घट रही है, डवल डिजेट भी क्रॉस करेगी या नहीं करेगी, उस पर प्रसेंटी खड़ा होता है, तो एक आफ़ा तो जो है, वो तो 19 का अंकड़ा है, लेकिन अगर आप 31 के आप पकड़े को पकड़े, MLA कि आप पकड़ जो के लेटेस्ट है, या फिर आप पंचायट को लेकर के छेले, जो के और भी लेटेस्ट है, तो उससे तो बीजेपी कहीं पे भी डवल डिजिट आकड़ा पाथ गर्ती भी नहीं दिख रही मैं मानता हूँ कि आपके पास में ये ओपिनियन पोल है लेकिन उससे मैं सहमती नहीं रखता ठीक है ठीक है तो जिफखान साब मैं एक बार पर अब मीता चकरवर्ती जी के पास चलूगा मीता चकरवर्ती जी अब जो तस्वीर पूरी फाइनल तस्वीर पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे है कहानी ये है कि एक सीट आपकी माल्दा धकषिन वह 3 पिक सट के सूंण open होता है तो माल्दा धकषिन का परिणाम किसी भी तरफ जा सकता जानी आप्पोじ माल्दा दक्षिन में इशा खान चौधरी जीतने वाले है वो हमारी existing MP दालुदा के बेते है और जैसे मैंने कहा राय गंज बोलिये, माल्दा उत्तर बोलिये, काफी सारे दुस्तरी सीट्स भी है जहां पर हम लोग काफी उमीद रखते है तोपी और तिलक का जो politics अभी अपिस्मेंट की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोजगार की बात कर रहे हम लोग प्राइस राइस की बात कर रहे हम लोग जो रोज का जो डेली इशुज है जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में उनका डेली इशुज के बारे में बात कर रहे है अब वक्त कमें बड़े फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा प्रभू चावला जी सबसे पहले आपके पास आँगा संशेप में जवाब चाओंगा सर क्या कहेंगे आप ये सी ए संदेश खाली और मोधी फेक इसे ममता बैल्जी के 35 का जो आखडा उन्हें दिया कि इस बार पैंति इस पार करेंगे ये उनके लिए प्रश्ची का सवाल है कि वेस्ट बंगाल उनके साथ कड़ा है कि नहीं कड़ा है कि बाकी स्टेट के अंदर उनका जो मेजिट डॉमिनिंस है प्रंतु वेस्ट बंग थन विपक्षी वोटों का विखराओ ये तमाम बाते और ये जो पीनिन पूल आ रहा है क्या कहना आपका फाइनल कमेंट संक्षेब में सर्थ ये जो बिलकुल सबकी दिलचस्त भी अब इसमें होगई है तो ये जो बाइस सीतों का अगर ये कहा जाए कि सामनी तस्वीर कब तक साफ होगी सर् चार तारिक तक इंतजार करना हुगा या उससे पहले? अच्छे लोगतंतर के स्वास्त की निशानी है उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभी नंदर करता हूँ अभी बात पश्चिम बंगाल की जहाँ बीजेपी संदेश खाली और CAA जैसे मुद्दों को सियासी इधार बना रही है क्या ये मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुँचाने वाले है या फिर ममता बैनर जी की लोगत्रियता के आगे बीजेपी का हर दाउं धराशाई हो जाएगा या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है यहां राज जुनेतिक मेहमानों के साथ प्लिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद है तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड तो 24 के चुनाव से पहले यह सर्वे आपको यह बता रहा है लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं कि मूड क्या है जनता का आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसके बारे में जनता क्या कह है एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख रहे हैं इन आकडों के जरी बताने की कोशिश की कहां चुनावी बाहर बयार किस तरीके से चल रही है अब जरा बात कर लेते हैं पश्यम बंगाल की चुनाव के लिए आथ से बहुत सरगर्मी वहां देखी जाती है तो 42 सीटे हैं पश्यम बंगाल में लोग सभाकी और 42 फीसदी वोट शेयर इनमे से बीज़पी के खाते में जाती दिखाई दे रहा है चवालीज फीसदी टीमसी को यहां पर मिल सकता है सरवे के बताव एक 6 फीसदी वोट शेयर पॉंगोस के खाते में जा सकता है अन्या के खा अधिके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनामों से ठीक पहले यह ताजा सर्वे है जिसमें यह निकल कर सामने आ रहा है तो बयाले सीटों में से 20 सीटे बीज़पी को जा सकती है 20 सीटों पर टीमसी भी करना पड़ेगा और 20 सीटों के साथ यहां पर बीज़पी जीत्ती दिखाई दे रही और बीस ही टीमसी यानिके ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से पिलाल यह इतनी सीटे बीज़पी और टीमसी 20 सीटे आपस म यहां पर जाती हुई दिखाई दे रही है रोई जी फाइदा होता हुआ दिख रहा है इस फाइनल ओपेनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम एमान मौझूद हैं भारतिये जरिता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद हैं और कॉंग्रेस से मीता चक्रवर्ती ह हमारे साथ मौझूद हैं तौसीफ खान भी हमारे साथ मौझूद हैं प्रभू जामला जी हमारे साथ मौझूद हैं वरिश पत्रकार राके शुकला जी भी हमारे साथ मौझूद रहेंगे और सी वोटर के फाउंडर यश्वन देश्मुक भी हमारे साथ मौझूद रहेंग आप दिखा रहे हैं मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहे हैं अच्छा दिखा रहे हैं जो आपको feedback मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और यह opinion पूल मैं मानता हूं कि यह एक दिखा दिखाती हैं कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है पिछली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके opinion पूल के अनुसाद से यदी मैं समझू तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं इसका मतलब यह हुआ जो मैं समझ पाता हूं राजनितिक विद्यार्थी के रूप में कि वहां पर भारती जनता पार्टी का जनाधार बढ़ रहा है उस दिशा को इंगित कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा उहां बढ़ रही है अब यह बढ़त कहां तक जाती है यह देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अ अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हां प्राप्त होंगी और निश्चीत तोर से हमारे आकड़े को जो हम सूचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी और 400 सीट का हम उस आकड़े तक पहुच जाएगे किके शर्मा जी आपका कहना है कि ये तस्वीर और बदलेगी आपका कहना है 20 से उपर भारती जनता पार्टी जाएगे हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौजूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब टीमसी को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिख रहा है क क्या कहेंगे आप और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बलकि इससे कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें 2021 की राज्यसुबा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़हत दिखाया जा रहा था बीजेपी को कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शौक है और जो जो लहर ममता बैनर ज सर्वे किया है आप के हिसाब से यह आकड़ा आ रहा लेकिन मैं इससे सहमत ही नहीं रखता मेरे हिसाब से जो 2019 के जो आकड़े है उससे काफी नीचे गिरने वाला है आप कंपेर करें के 2019 में ये देखा गया था के तिर्णमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को जॉइन कर रहे थे वो जैलवरी महने से स्टार्ट हो गया थे लेकिन अभी आप देखेंगे है हाल ये है के प्रतिया पर प्रतियाश्ची भी नहीं दे पाई और उसके बावजूद उकिस आधार पर बढ़त का दावा करें के के शर्मज आपके पास आता हूं लेकिन उससे पहले कॉंग्रेस के प्रतिक्रिया ले लेते हैं मीता चकरवर्ती हमारे साथ है मीता जी क्या कहेंगे आप दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्टी हुई दिख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बॉर्षो एपी बंगॉली न्यू यर्ट और पश्टी मंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी तो है वो हम लोग सीट अजास्मन करके एक अलाइंस करके हम लोग की चुनाव लग रहे हैं ये बात तै है कि पश्टी मंगाल में टीमसी के खिलाफ एंटी इंकंबंसी तो है पर पश्टी मंगाल के लोग है वो काफी लिबरल और सेकूलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेटिक बिकल्फ की तरह वो बीजेपी के और जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिलकुली समयत नहीं हू कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है माल्दा और मुर्शिदाबाद में साउत माल्दा में इशा खान चोधरी को लीड में दिखाये हो आप लो और बहरंपूर में अधिर अधिर अचोधरी जो हमारी लीडर ओफ लुक्षा बाभी थे वो लीड कर रहे है यह यह ज़ीज़ फाइफ MP from there पर साथी साथ हमारी internal survey बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तरमालदा में जो उत्ता का अलम है वो हमारी candidate है और काफी सारे जगा में हमारी candidates और left candidates इसके साथ हम लोग सी adjustment करके लग रहे हैं वो काफी जगा left के लिए जादुपूर में और सलीम साब जो की मु तस्वीर क्या बंद की है क्योंकि एक-एक सीट का हम सर्वे दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने अब आपको दिखाते हैं क्या बड़ी तस्वीर निकल कर सामने आ रहे हैं पश्चिम बंगाल की 42 सीट की क्या स्थिती है यह दिखिए यह पश्चिम बंगाल के तमाम 42 सीट यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटोबर टीमसी यानि आप ये देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखा है बीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष्णानगर, जैनगर, घाटल, बारासाथ, आसनसोल, बर्दमानपूर्व, बोलपूर, बशिरहाड, डायमंड हारवर, कॉलकता उत्तर, मुर्शिदाबाद और उलुबेरिया ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनियन पोल के मुताबिक और भारतिये जनिता पार्टी के अगर बात करे वो भी सीटे कौन है आए मैं वो भी आपको दिखा दूँ देखिए अलीपुरद्वार, बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपुर, हुगली, जारगरा, मालदा उत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या, इसके अलावा बर्दमान, दुर्गापुर, कूच, बिहार और बलूर घाट, बारकपुर, दारजलिंग, मिदनापुर, तामलोक और जलपाई गुडी और बंगाओं ये वो सीटे हैं जहां पर भारतिय जनिता पार्टी बढ़त बनाती हुई देख रही है अब हम ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, कांटे की टकर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में और वो तस्वीर क्या बनती है, देखिए मैं आपको बता दू, बड़ा रोचक के आंकड यश्वन देशमुक जी हमारे साथ मौझूद है, सी वोटर के फाउंडर, उनसे इस आंकडे को बड़े तफसील से समझेंगे, ग्यारह सीट ऐसी है, जहां तीन फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो ग्यारह सीटे कौन कोर है, बांकुरा यानि यहाँ पर भारतिय जनरता पार्टी आगे दिख रही है इस वक्त, लेकिन तीन फिसद का अगर स्वींग होता तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, बीर भूम इसी तरह की सीट है, टीमसी आगे है, लेकिन यहाँ भी तीन फिसद कुछ और कर सकता है, घाटल, और यह सी सीट अभी आप दिखा रहे हैं, बी सीट टीमसी, बी सीट बीजेपी और दो सीट कॉंगरिस, लेकिन यह ग्यारा सीट ऐसी हैं, जहाँ तीन फिसद का स्वींग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहाँ से शुरुआत करता है, बांकुरा से, देखे, पहली बात तो यह कि जब अपते दरशे को बताना बहुत जबूरी है कि पश्चिम बंगाल और महराश्च हमारे इस पूरे आकलन में यही दो एक ऐसे राज्य हैं रोहित, जहां पर हार जीत का अंतर पांच फीजदी से कम है दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी राज्य भारत के हैं, जीतने व अगर पूरे भारत में सबसे ज़्यादा कांटे का मुकाबला कहीं हो रहा है, तो वो पश्चिम बंगाल और महराश्च इन दो राज्य महरा, पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया, तीन फीजदी से कम के स्विंग के उपर यह फिल तीमसे भी हो सकती है, भीजेपी भी हो सकती है। जो आप यहां पर हरी दिख रही हैं अभी TMC के पक्ष में वो फिलिप करके बगवा भी हो सकती है। प्रभु जाबला जी, आपका रेक्ष रही है। वेस्ट पंगाल को पिछले दस सालों से बीजेपी ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था। प्रभु जाबला जी, आपका रेक्ष रही है। और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी, आलागे बागी स्टेट को उनके पास हैं। वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी, बोधी की वजए से, अग्रेशन की वजए से, और टी-एमसी की अपनी एक पॉलिटिक्स है जो नेरो हो गई है। तो इशू क्या बनाया, उन्हें ने वहाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा वहाँ पर करॉप्शन का जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टी-एमसी की निताओं को अरेस्ट किया, उनको टार्गेट करके वहाँ पर एक करॉप्शन, कम्मिनलिज और नैशनलिजम का कमिनिशन मना कर के बीजेप इन्या अल्टरेनिटिव बनाया है, मेरे को अभी भी लगता है कि वोट परसंटेज जो है चार परसंट का फरक है लगबाग इतके अंदर, टी-एमसी अभी भी सबसे जाए पापुलर पार्टी है, पंदरा साल की पावर में ये बीजेपी है, ये इस पश्ट हो जाता, जी, जी अश्वन जी के गड़ बंदन में वो टी-एमसी को अपना पार्टर माती है, या बीजेपी के खिलाफ चुनाओर रही है, ये जो कंट्राडिक्शन है इंडिया के अलायंस के अंदर, सेम यही सवाल आप लेफ फ्रेंट के लोगों से भी पूछ सकते हैं, और टी-एमसी से भी पूछ सकत के आप कांटे की टक्कर, यानि 20-20 है, ये 25 हो सकता है मामला, 20 भी आसकता है, जो इभी आंकडा दिखा रहा है, देखे वहां पे तीन तरह का बोटर है, एक मुस्लिम, एक हिंदू, एक बंगाली, बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा, अब जो आपका आकडा बोट आप परसंटेज का रहा है, वो आप 14, 19 और 24 में देखे, तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं आ रहा, उन्नीस का पैटर नहीं है, फिर जो आप सीट का बता रहे कि ये 5 सीटे उलट पलट ये 10 सीटे उलट पलट हो सक कैसे हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट वो ये शिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ, तो जो आप 25 सीटों का और S1 जी भी बोल रहे है, प्रभू जी भी ने जो कहा है, तो 5 परसंट बोट जो है, वो यह दी कहना चेहित करंबूल से नीचे आया, यानि 40 के आसपास यह दी पहुचा परसंटेक, जो आप मान के से लिए भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है, कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे है, मेरा अपना आकलन यह है, जो मेरी वहाँ बाचीत हुई है, मुझे तीन प्रसंट के स्विंग के सित्य दिखाई, एक और दिल्चस पांकडा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है, और देखिए, अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूँ, पश्चिम बंगाल में हमने 11 सीटे दिखाई, आपको जहां पर 3 फीसद के स्विंग होने तो भी तस्वीर बदल सकती है, ये बड़ा दिल्चस हो जाता है, एक और फिर से मैं यश्वन देश्मुख जी को बिलाओंगा, यश्वन जी बताइए, मैं चाहूँगा एक और यहां पर आईए आप दर्शुकों के सामने, और बताइए क्योंकि 3 फिसद में 11 सीटे और 1 एक परसेंट के स्वींग में 11 सीटे यानि तस्वीर तो किस तरह से बड़ा बहुत ही कांटे का मुकाबला लग रहा है, और ये 3 परसेंट और 1 परसेंट का जो ये उल्जन है, इस उल्जन को भी दूर करिए, रोहित इसमें कोई उल्जन नहीं है, मैं बहुत सिंपल पोल्स जो 11 सीटें हैं इनके उपर अपनी निगाह रखिए, क्योंकि ये 11 सीटें ऐसी हैं जिसके उपर हार जीत का आकलन, जिस दिन कांटिंग हो रही होगी चार जून को, उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी, एक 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 बड़ा एहम सवाल, ये श्वन जी एक प्रसेंट का स्विंग, 11 सीटें, तो तो ये अगरा 20 में किसी में, अगर 11 एड होगे तो 31-32 भी पहुन सकता है, मैंने आपको इसलिए बोला, कि पश्चिम मंगाल इस समय इस देश का एक मात्र ऐसा राज्य है, जहां पे इतनी का माहराष्ट को मैंने गिना था, लेकिन महाराष्ट की कहानी दूसरी है, महाराष्ट की कहानी काटे की टक्कर की नहीं है, महाराष्ट की कहानी कन्फ्यूजन की है, असमंजस की है, इसलिए विचितरिस्थिती है, पश्चिम मंगाल में कोई कन्फ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है पश्चिम बंगाल में काटे की रड़ाई के वल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लॉगर हेट्स में है नमबर एक चीज ममता बेनरजी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लड़ने का फैसला किया मैं उनकी क्योंकि मैं जब आ का रखने की बात है कि एंटी ममता प्लैंक पे क्या कॉंग्रेस और लिफ्ट का ये बचा कुछा वो बीजेपी की और फर्दर पोलराइजेशन में शिफ्ट होता है या जी बैशुन्दा आपको रोखूंगा प्रभू जी क्या कहेंगे आप ये जो तस्वीर बनके सामने आ विजेखने की और ये वाइस सीटे होगे इस साफने अगर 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 एक तरफ कर दे नोन तरफ तो काफी बीजेबी दस पर आसकती है और उस दिरों पर आप यह आ सकते ये भी पॉसिबिल्टी हो सकती है कि अगर आप बीज की बीजेशने एक सरफ जैसे ग्यारा ये और बाइस अगर एक तरफ चली गई तो बीजेपी का आकड़ा 20 है ना बाइस इसको जोड़ दिया जाया है अलाकि उसके जुड़ी होंगी है अधी सीट है आधी सीट है तो हाँ आपका कहना सही कि 10 सीट भी हो सकता है बिल्कुल सही कह रहे है तो बड़ा इंट्रेस्टिंग इनर बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 बीजेपी के हो सकती है या 30 बीजेपी के हो सकती है यह सीटे बता देता हूं जिन सीटों पर आप सब लोग नजर रखेगा जो भी लोग राजनीती में दिल्चस्पी रखते हैं देखे दम दम कृष्णा नगर बारा साथ यह टीमसी के यहां टीमसी को बढ़त है लेकिन एक फिसद की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारतिये जरता पार्टी लेकिन एक फिसद से आ जारकपूर और बशीर हाट यह वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल यह जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही है और अभी प्रभु जी ने भी का यानि देखे भारतिये जनता पार्टी कर यह 35 का लक्षे हावारा जो बीजेपी के रणनीतिकार कह रहे हैं ऑफ सर्वे के मताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के आसपास ही पहुंचेगा देखे दोनों ही पार्टियों का जो आकलन है या दोनों ही पार्टी के प्रवक्ता जो दम ठोक के बोलते हैं मैं उनको दोश कता ही नहीं देता क्योंकि जब आप इतने क्लोज मुकाबले में आप लड़ रहे होते हैं तो हमेशा आप अपने लिए अच्छा ही सोचते हैं नमबर एक बात लेकिन एक बात मैं जिकरे ज़रूर करूंगा जिस और सबका ध्यान जाना बहुत ज़रूरी है पश्ची मंगाल में पॉलिटिकल वॉयलेंस की बड़ी पुरानी हिस्टरी रही है न ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही नमबर एक दूसरी चीज़ टर्न आउट फेक्टर रोहित बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि law and order अगर मजबूत होगा और तर्न आउट सही होगा तो नतीजे क्या हैंगे वो अलग तरीके से डिफाइन होगे इस हरे रंग में जो सीटर और ये घेर हुए रंग की सीटें में कभी भी कुछ भी बदलाव हो सकता है एक फीसद की बात है एक फीसद की आलंगे आज ये श्वन जी नी लगबग हरे रंग का ही कुड़ता पैना लेकिन इनके कुर्ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है पहले वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामी दे रहा हूं कि ये सीटें वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखलने के साथ में इनका पैंडूलम इधर से उधर उधर से इधर होता ही रहेगा और शाब तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे पश्चिम बंगाल की गिंती चलती रही और ये 11 सीटें आप नोट कर लीजिए बड़ी महत्वपूर्ण बहुत दिल्चस्प आंकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो अपिनियन पॉल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारतिये जनरता लेकिन ये 10 सीटें अगर किसी तरब भी जाती है यानि 11 सीटें 10 से 11 सीट तो 30 से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है थे कि 543 में से 129 सीटों का उपिनियन पॉल सामने आ चुका है जिसमें NDA 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठ गठ बन्धन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिया गठ बन्धन को मिलती हुई दिख रही है अब तक यानि 129 सीटों के हम बात कर रहे हैं 543 में से और इस हिस्से में हम चर्चा कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और दो सीट कॉंग्रेस को मिलती हुई दिख रही है तमाम हहमान हमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है ये पू तिशत वोट इधर से उधर हुआ तो ये सीटें कहीं भी जा सकती हैं ये वो तमाम सीटें हैं पांकुरा, बीरभूम, घाटल, बर्दमानपुर्व और हुगली, मालदा दक्षिन, रायगंज, कूच बिहार, मतुरापुर्ण, जादपुर्व और बलूर घाट ये वो 11 तीन फिसद का स्विंग अगर होता है, तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती है, अब और आगे दिखाता हूं आपको, और 11 सीटें ऐसे जहां एक फिसद का स्विंग कुछ भी कर सकता है, एक फिसद आप समझ सकते हैं कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है, तीन फिसद का स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है, और 11 सीट हैं जहां एक फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है, यही स्थिती है, यानि 20 सीटों की अभी कुछ यानि कुल मिलाके 20 सीटों की तस्विर साफ है, देखे, मैं बहुत इमांदारी से अपने दर्शकों को, मैंने वहां पे खड़े होके बुला, और मैं यहां बैठ करके दुबारा बोल ला हूँ, यह 20 सीटें ऐसी हैं, जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये, परम ग्यानी छोड़िये, ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे, तो वो भी आपसे यही कहेंगे, रोहित, बच्चा कुछ और वरदान मांग लो, इन वाई सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो, इसलिए, जो मुझसे नहीं हो सकता, मैं व 2019 में पहली बार 18 सीट बीजेपी के लिए प्रोजेक्ट की थी, कोई यकीन करने वाला उस समय नहीं था, हमारा ही ट्रेकर यहाँ पर ABP पे अकेले हम लोग थे, ABP News और सी वोटर, जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रेकर चला के बोला, कि ममदा दीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है, बीजेपी नंबर दो पहुच रही है, लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुच रही है जीत का इस बार बतारे एक फीजदी में उनकी सीर जा सकती है, बसीर हाट, इसी सीर पे संदेश खाली आता है, पूरा कांड हुआ है, बसीर हाट सीर से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी, इस बार एक फीजदी कांतर आ गया है, यह जो है यह बड़ा बहुत महत्पूर्ण है यह सीटे, जार ग्राम, आपके पस्चिम मंगाल म जनक मानी जाती है, भार ग्राम और नंदी ग्राम, भार ग्राम में आप देखिए, भारती जनता पार्टी है, लेकिन वो भी एक फीजदी बोट में कहीं न कहीं फसी हुई दिख रही है, तो यह जो एक फीजदी बोट है, वो कहीं न कहीं तर्मूल कांगरेस का ब्लड प्र प्लड प्रेशर बढ़ाएगा बलकि मैं तो ये कह रहा हूं कि जो ये इस वक्त ये डेटा देख रहे हैं दर्शक उनको भी उनकी दिलचस्पी बढ़ी उनका भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है क्योंकि ये बहुत क्लोस फाइट यहां पर देखने को मिल रही है यानि 22 सिट प्रभु चावला जी आपके पास आऊंगा उसके बाद जो हमारे राजनितिक में हमाने उनके पास जाऊंगा उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ सर बताइए यानि 10-10 सीटे क्लियर है और 22 सीट कभी भी कु इसनी ऊपर जाती है अभी तो फारी नेकर में पता नहीं इनकी जिम में क्या रखा है वाद जब निकलेगा तो आएगा कि अगर 22 यहां बीस्वी अटक जाती है या उससे आगे जाती है वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है बीजे पी के लिए 300 का अकड़ प्रास का पार करना कि सौस में आपने दिखा दिया महां पर अभी दो स्टेट रहे गें दिखाएंगे तब देखेंगे कि यादा गें महां पर दिखाए नहीं रहा पर कि लॉस ही होता दिखाए देगरा है इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर और मारास्टा के जब तब है एक तो थर्ड रिकॉर्ड विक्षी होगी तीन सो छे से उपर आना उनके लिए उनकी प्रेशिज का सवाल है वेस्ट बंगाल डिसाइड करेगा कि वो तीन सो छे से उपर जाते है के नहीं जाते है ये सीटे करने करेगा प्रभू चाबला जी का ये तेक है बसीदे क के के शर्मा जी के पास आऊँगा के के शर्मा जी क्या कहेंगे सर ब्लड प्रेशर का क्या हाल है ये जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है यानि दस दस सीटे क्लियर है लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी है जिन में से 11 सीट तीन फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा स सकते हैं सर आपका रियक्शन अब जो ये पूरा आंकरा सामने आया के कि शर्मा जी रोहिज जी तीन जो है विद्वान विशलेशक के हां पर बहुत वन्भवी विशलेशक बैठे हैं मैं उनके समझ दो-तीन बातें रखवा हूं और उनसे अपक्छा भी करूँगा कि इस पर जदू विचार रखें देखिए हम पिछली बार 18 सीट में थे इस बार आप मैं आ अथारा सीट हमारे पास थीए आफ हमें 20 सीट दिखा रहा हैं इसका मतलब यह वा कि दो शीट हम बढ़ आ है तो दो शीट क्यों बढ़ रहा है इसका मतलब यह हैं कि म्रोंता सरकार के परति एंटी-wendूम फैक्टर है तब ही तो हमको दो सीट की वढ़त मिल रही है इसका मतलब की ममता सरकार के पुषी वहाँ पर जब क्योंकि यह देखिए विधान सभा और लोग सभा के चुनावाला लोग पैक्टर पर होते हैं यह सब लोग मानते हैं तो पिछली बार 18 से लेके 20 के तो मतलब ममता के अगेंस लोग मामला चल रहा है और यह कहां तक बढ़ता है जहां 1% और 3% कि आप बात कर रहे हैं तो सभाविक रूप से कि यह एंटी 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 इंकम्पेंसी पैक्टर है यह अन्य जगहां भी लागू होंगे को प्रदेश में अधी कोई एंटी इंकम्पेंसी फैक्टर क्रि सब्सक्र भाँ लेका वाहिब से लोग नहीं बताना चाहते हैं कि लोगम कुछ नहीं बताना चाहते हैं क्योंकि उनको डर है किиваем हम अपनी बात रख देंगे तो हमारे उपर हमला होगा हमारे घर जला दिये जाएंगे हमारे बहनों महिलाओं के साथ अत्य अभिए चाहर करे तो भारती जनता पार्टी के उपच्छ के होगे ला इसके अलावा एक बहुत इंट्रेस्टिक बात एक चीज़ कहता हूं अभी माने प्रभुरु जी ने कि पश्चिम बंगाल का रिजेल्ट ये लिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान्य सतिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रदान मंत्री बोधी जी के नेत्युत में दोजार चौविस में भाजपात्तों सरकार बना ही रही है अपने सायोगी दलों के साथ अब बीसर यह कि इसमें जो हमारा लक्ष है 370 वो हम कहुंचने के लिए ये सारी जो प्रस्ते जी बोल दीजेए बोल दीजेए संक्षेप में बोलीगा सर मुझे बाकी ने उसको उसको डर तो TMC से ही है ना वहां पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पल निर्वाचित लोग तूसरी बात जो अभी एक बात राकेश जी ने कहीं बड़ी इंटेस्टिट विशे हो अभी आसन सोल का मैं एक ही उधारण देता हूं मैं विश्तार पे नहीं जाओंगा आसन सोल में शत्रुगन सीना मैं समझता हूं कि तिमूल कांग्रेस के टाप चा समस और वो वेक्ति एक परसेंट वोट से फसे हुए जबकि अहलवालिया साहब की घोष्टना अभी विदी ने चार दिन पहले हुई चार पात दिन पहले और वहां तो सत्रुगन सीना जी एंपी बने बैठे हुए और वो यदि एक परसेंट के में फसे हुए है इसका यह तीन फिसद में का जाए पांट फिसद में कौन चला जाये इसके वारे में कोई कुछ नहीं कह सकता वराल मैं आपके पास आऊंगा तो सीफ खान साब क्या कहींगे देखिए सर्व कि अपने दिखाया है एक पर पतिश्द में स्विंग कर सकती है कहीं पर तीन पर शिय औ देगे, 2019 को बार-बार जिकर किया जा रहा है, लेकिन 2019 के बाद 2021 में स्टेट इलेक्शन हुए, फिर उसके बाद हाल में 2023 में पंचायत इलेक्शन भी हुए, और इन इलेक्शन में इन इलेक्शन में देखा ये गया कि वोट शेर जो है, वो पीजेपी का घटा है और का 51% तक आ गया था, तो ये ट्रेंड जो है, ये दिखा रहा है कि बीजेपी का डाउनफॉल हुआ है, और तिन्नमुल को बढ़ोती मिली, दूसरी तफ आप देगे कि जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी, तो वो उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे, उत हाटलाइन पार्टी कि दफ से देखी जाती है, वो जो वोट जो है, वो अल्टीमेटली तिन्नमुल को ही पड़ेगा, और जिसमें अगर कोई ममता बैना जी से डिस्ग्रंटल वोटास है, उनके लिए थर्ड ऑप्शन अवेलेवेल है, CPM और Congress को जाकर के वोट देंगे, ल आपर तो कोई दावा नहीं कर सकता, अगर हम आंकडों की बात करें, कि वो तो तस्वीर किसी की तरफ भी जा सकते है, ठीक है, या आप दावा कर सकते हैं कि ममता जी को मिलेगी, BJP वाले ये दावा कर सकते हैं, लेकिन ये बात तो आप मानते हैं, नसर, कि तीन फिसद का कुछ भी तस्वीर सामने ला सकता है। वोटिंग आकड़े की अगर हम बात प्रेट को सामने लोगों ने वोट किया है जो वोटिंग पैटन है। उस हिसाब से तो बीजेपी के सीट घट रही है। डवल डीजेट भी क्रॉस करेंगी या नहीं करेंगी उस पर प्रिसंटी खड़ा होता है। 18 तो जो है वो तो 19 का अकड़ा है। लेकिन अगर आप 21 के आकड़े को पकड़े मेले की आप पकड़ के चलें। जो के लेटेस्ट है या फिर आप पंचायत को लेकर के चलें। जो के और भी लेटेस्ट है। तो उससे तो बीजेपी कहीं पर भी डवल डिजिट आकड़ा पाथ गर्ती भी नहीं दिख रही। मैं मानता हूँ कि आपके पास में यह ओपिनियन पोल है लेकिन उससे मैं सहमती नहीं रखता। ठीक है ठीक है तो जिफखान साब मैं एक बार पर मीता चकरवर्ती जी के पास चलूँगा मीता चकरवर्ती जी अब जो तस्वीर पूरी फाइनल तस्वीर पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे हैं यह कॉंग्रेस के लिए देखिए उसमें क्या कहानी है कहानी यह है कि एक सीट आपकी मालदा दक्षिन वो तीन फिसद के स्विंग वाली स्थिती में है यानि अगर तीन फिसद का स्विंग होता है तो मालदा दक्षिन का परिणाम किसी भी तरफ जा सकता है यानि अपोजिशन की तरफ भी जा सकता है आपकी तरफ भी जा सकता है क्या कहेंग MP दालुदा के बेते है और जैसे मैंने कहा राय गंज बोलिये माल्दा उत्तर बोलिये काफी सारे दूस्ते सीट्स भी है जहां पर हम लोग काफी उमीद रखते हैं तोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पिंगॉल में विस पिंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए हम लोग यहां पर मिजॉरिटी अपिस्मेंट की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोजगार की बात कर रहे हम लोग प्राइस के बात कर रहे हम लोग जो डेली इसुज है जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में उनका डेली इसुज के और मेरे हिसाब से जो लोग के खिलाब बोट देना चाहते हैं वो लोग as an alternative left और Congress Alliance को चूज करेंगे और जो आप दिखा रहे हैं उसे काफी जादा वोट शेर्थ हमें मिलने वाला है ठीक है अब वक्त कमेंबरे इस फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे है एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा प्रभू जावला जी सबसे पहले आपके पास आँगा संशेब में जवाब चाहूँगा सर क्या कहें अगर बन जाती है तो यह अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है राके शुक्रा साब क्या कहेंगा आप ममता की लोगप्रेता मजबूत संगठन विपक्षी वोटों का विखराओ यह तमाम बाते और यह जो पीनिन पोल आ रहा है क्या कहना आपका फाइनल कमेंट संक्षेब में सर्थ वहाँ पस्षि मंगाल में दो चेहरे चुना व लड़न है लिया ममता बनर जी और नरेंड मोदी जी जहां तक बिकल्प की बात की जा रही है तो जिस तरह केरल में भारती जनता बाती विकल्प नहीं बढ़ी उसी तरफ पस्चिम मंगाल में लेफ्ट और कॉंग्रेस भी बिकल्ब बनता हुआ नहीं दिख रहा जी यश्वन देश्मुक साब पाइनल कमेंट के लिए आपके पास आऊंगा यह जो बाई सीटे हैं और यह जो बिल्कुल सबकी दिल्चस्पी अब इसमें हो गई है तो यह जो बाई सीटों का अगर यह कहा जाए कि सामने तस्विर कब तक साफ होगी सर चार तारिक तक इंतजार करना हुगा है उससे पहले रोहित बत्स पास सो तिरालिस में कुछ और मांग लो लेकिन यह बाई सीटे ना मांगो बाकी सब अपनी जगा ठीक है आनन्द आएगा देखे लोकतंतर में अच्छी काटे की टक्कर हो यह पोल्स्टर या सर्वे करने वाले के लिए कठनाई का सबब ज़ूर है लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है अगर मुकाबरे सब एक्तरफाही होने लगे किसी भी राज्य में गाम भले ही आसान हो लेकिन लोकतंतर का वो मजा नहीं आता अच्छी काटे की लडाई यह लोकतंतर के अच्छे लोकतंतर के स्वास्ट की दिशानी है उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभी नंदर करता हूँ तो आईए सबसे पहले चलते हैं जटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड अब ज़रा बात कर लेते हैं पश्चिम बंगाल की चुनाव के लियाद से बहुत सरगर्मी बहां देखी जाती है तो पश्चिम बंगाल का आकड़ा किया है वहां का सबसे पहले आपको वोट शेर हम बताते हैं कि क्या किसके खाते में कितना प्रतीश जाता हुआ देख रहा ह चबालीज पीसिदी टी-मसी को यहाँ पर मिल सकता है सरवे के मताब एक शे पीसिदी वोट शेर कॉंब्योस की खाते में जा सकता है अन्या के खाते में 6 पीसिदी जा सकता और इसे के साथ DPM के खाते सिदी वोट शेर जाता दिखता है तो 42 सीटों का वोट शेर के लिहाद से ये पूरा लेखा जोखा पश्चिम बंगाल का अब जरा ये कनवर्ट कैसे होता है सीटों में किस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनामों से चीक पहले ये ताजा सर्वे है जिसमें ये निकल कर सामने आ रहा है तो 40 सीटों में से 20 सीटे BJP को जा सकती है 20 सीटों पर TMC भी कबजा कर सकती है दो सीटे कॉंगरस CPM का खाता खुलता नहीं दिख रहा है और नहीं अन्ने के खाते में कुछ जाएगा लेकिन याँ 2020 देखिए बराबरी का मामला BJP और TMC में दिखाई दे रहा है कॉंगरस को 2 सीटों से ही संतोष करना पड़ेगा और 20 सीटों के साथ यहाँ पर BJP जीत्ती दिखाई दे रही है और 20 ही TMC यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से पिलाल ये इतनी सीटे BJP और TMC 20-20 सीटे आपस में यहाँ पर जाती हुई दिखाई दे रही है बलकुल शुरेन दोस्वक्त की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो EVP News सी वोटर का फाइनल ओपिनियन पोल पश्चिम बंगाल के आपके सामने है पश्चिम बंगाल में TMC BJP में कड़ी टककर इस पोल के मताबिक देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में TMC BJP को 20-20 सीट मिलने का अनुमान है 2019 के अगर बात करें तो भारतीय जनलता पार्टी को 18 सीट मिली थी यानि BJP को दो सीट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है इस फाइनल ओपिनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम मेहमान मौझूद हैं भारतीय जनलता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद है और कॉंग्रेस से मीता चक्रवर्ती हमारे साथ मौझूद है तौसीफ खान भी हमारे साथ मौझूद है प्रभू जामला जी हमारे साथ मौझूद है वरिश पत्रकार राकेश शुकला जी भी हमारे साथ मौझूद रहेंगे और सी वोटर के फाउंडर यश्वन देशमुक भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे आप सबका स्वागत है सबसे पहली प्रतिक्रिया केके शर्मा जी क्या कहेंगे दो सीट का फाइदा आपको होता हुआ दिख रहा है जो भी दिखा रहें अच्छा दिखा रहें जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पोल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिखाती है कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पोल के नुसाद से जदी मैं समझू तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे है इसका मतलब ये हुआ जो मैं समझ पाता हूँ राजनितिक विद्यार्थी के रूप में कि वहां पर भारती जनता पार्टी का जनाधार बढ़ रहा है वो उस दिसा को इंगित कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा वहां बढ़ रही है अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारेकर सार नेता और जिस धरंका हम अपना आरू विशे लेते हैं उस फिडबैक से मैं आसनवित हूँ कि इस पार इससे भी कहीं जादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी आपका कहना 20 से उपर भारती जनता पार्टी जाएगी हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौझूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब कार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर जी का जो पब्लिक में बंगाल की जनता में जो उनकी पॉपिलारिटी है वो आज भी कायम है तो किस तरीके से यह आगडा आपने बिलकुल अपना एक सर्वे कि से यह आकड़ा आ रहा लेकिन मैं इस से सहमती नहीं रखता मेरे हिसाब से जो दोजार उनीस के जो आकड़े है उससे काफी नीचे किरने वाला है आप कंपैर करें के दोजार उनीस में यह देखा गया था कि तिर्दमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को जॉ बढ़ा करेंगे अभी तक डामट आप पर सीट में कैंड़ेट दिया गया है बीजेपी कि आपका कहना है कि भारतिये जुनिता पार्टिया भी प्रत्याश्री भी नहीं दे पाई और उसके बावजू तो किस आधार पर बढ़त का दावा करें के के शर्मज आपके पास आत रही है पहली बात तो शुभो नौबो बॉर्शो हापी बिंगॉली निव येर और पश्टीम बंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी जो है वो हम लोग सीट अजास्मन करके एक अलाइंस करके हम लोग की चुनाव लर रहे हैं ये बात तै है कि पश्टीम मंगाल में टीमसी के खिलाफ एंटी इंकंबंसी तो है पर पश्टीम मंगाल के लोग है वो काफी लिबरल और सेकूलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्फ की तरह वो बीजेपी के और जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिलकुली समयत न कर रहे है यह फुल पाशने अपी पर शाती साथ हमारी इंटर्ण सरवें बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तररमाल्दा में पार जो पड़ा कालाउं है वो हमारी कांडिक एंट है और काफी सारे जगा में हमारी कंडिक और लेक्त के ऐस्जेंड़ करके पूरे बंगाल की तस्वीर क्या बनती है क्योंकि एक-एक सीट का हम सर्वे दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने अब आपको दिखाते हैं क्या तस्वीर बड़ी तस्वीर निकल कर सामने आ रही है पश्चिम बंगाल की 42 सीट की क्या स्थितिय है यह दिखे यह पश्चिम बंगाल के तमाम 42 सीट है और इन सीटों पर 2024 के चुना में क्या कुछ होने वाला है वो तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे है तो आप यह देख सकते हैं टीमसी 20, बीजे पी 20 और कॉंग्र नगर जैनगर घाटल बारा साथ आसन सोल बर्दमान पूर्व बोलपूर हावडा मतुरापूर श्रीरामपूर कोलकता दक्षिन जावतपूर बशीरहाड डायमंड हारबर कोलकता उत्तर मुर्शिदाबाद और उलुबेरिया ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनियन पूल के मुताबिक और भारतिये जनिता पार्टी के अगर बात करें वो 20 सीटे कौन है आए मैं वो भी आपको दिखा दूँ देखिए अलीपूर बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपूर, हुगली, ज हारगरा, मालदा उत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या, इसके अलावा बर्दमान, दुर्गापूर, कूच, बिहार और बलूर घाट, बैरकपूर, दारजलिंग, मिदनापूर, तामलोक और जलपाई गुडी और बनगाओं ये वो सीटे हैं जहाँ पर भारतिये जनरिता पार्टी बढ़त बनाती हुई, देख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, कांटे की टकर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में, और वो तस्वीर सकती है, वो 11 सीटे कौन कोर है, बांकुरा, यानि यहाँ पर भारती जनरिता पार्टी आगे दिख रही है, लेकिन 3 फिसद का अगर स्वींग होता तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, बीरभूम इसी तरह की सीट है, टीमसी आगे है, लेकिन यहाँ भी 3 फिसद कुछ और कर सकता है, घाटल, और यह सीट है, इसके रावा मालदा दक्षिन, एक एक करके आपको बताऊंगा, लेकिन यश्वन देश्मुक जी से मेरा आगरा है, यश्वन जी मैं चाहूंगा अगर आप आजाए यहाँ यहाँ लीडी पर, यहाँ आकर दर्शकों से हम लोग बात करते ह हैं क्योंकि यह अंकरा बड़ा दिल्चस्म है, 20-20 सीट अभी आप दिखा रहे हैं, 20 सीट टीमसी, 20 सीट बीजेपी और 2 सीट कॉंग्रिस, लेकिन यह 11 सीट ऐसी हैं जहाँ तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहाँ से शुरुआत करते हैं, बांकुरा स के बीच में, बाकी सभी राज्य भारत के हैं, जीतने वाला जो भी है वो एक तरफा जीत रहा है, चाहिए इधर जीते या उदर जीते, क्योंकि उनके बीच का फासला 5 फीजदी ही नहीं, डबल डीट में 10-10 फीजदी है, उससे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम बंग पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया, तीन फीजदी से कम के स्विंग के उपर ये फिलिप कर सकती है, यानि अभी हम 20-20 दिखा रहे हैं, यह जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर लेकिन तीन फिसद का अंतर है, यानि 25 टीमसी भी हो सकती है, बीजेपी भी हो सकती है, बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही पकड़ा, यारि यहां से अगर तीन फीजदी का ग्राफ स्विंग, बीजेपी से टीमसी की होर हो जाता है, इन सीटों पे फिलिप हो जाएंगी, ती तो इसका मतलब ये साफ होगा कि वो पांस सीटें जो आप यहां पर हरी दिख रही है अभी TMC के पक्ष में वो फ्लिप करके भगवा भी हो सकती है बल्कुल यश्वन जी आपको मैं यहीं रोकूंगा वारिश पत्रकार प्रभू चावला जी वहारे साथ मौचूद है उनको चर्चा में लेकर आना चाहूंगा से देखना चाहते है यह बड़ा सपच्छ दिखाई दे रहा कि रख बंगाल के अंदर लगबख 47 साल के बाद एक नैशनल पार्टी आल्टरनेटिव बढ़के सामने आ रही है पिछले 15 सालों से की TMC पर आई है उससे पहले 25 साल से उपर CPM निराज किया था तो कॉंग्रेस जैसे जैसे मार्जिलाइज होती चलिया रही हो ही दिखाई दे रहा है सारे प्रदेशों के अंदर जहां-जहां कॉंग्रेस खतम होटी जाती है उसका रेप्लेस्मेंट ज्यादातर BJP बन रही है और वेस्ट पंगाल को पिछले 10 सालों से BJP ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था कि वह तो फटलेटिक ग्राउंड है महाँ पर एक पोलेरेजिशी भी हो सकता है दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है और दूसरा वहाँ पर बट रहा है CPM और कॉंग्रेस तरफ हो हो सकता है और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी आला कि बागी स्टेट के पास हैं वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी मुदी की वजए से अग्रेशन की वजए से और टीम सी की अपनी एक पॉलिटिक्स है जो नेरो हो गई है तो इस्यू क्य सिमरा करके बीजेपी ने अल्टरिनिट बनाया है ने को अभी भी लगता है कि वोट प्रसंटेज सब से ज़ाइप से जाए पॉल्टी है पंदरा साल की पावर में रहने के बाद भी उनकी चौथी चांट चलन चलने है वहाँ पर तो मेरेकों लगता है कि बीजेपी के ये बीजेपी है, ये इससे पश्ट हो जाता है, जी, जी आश्वंजी. इससे बंदन में वो टी-मसी को अपना पार्टर माती है, या बीजेपी के खिलाफ चुनाओ रही है, ये जो कंट्राडिक्शन है, इंडिया के अलाइंस के अंदर, सेम यही सवाल आप लेफ्ट फ्रेंट के लोगों से भी पूछ सकते हैं, और टी-मसी से भी पूछ सकते हैं, ये इस वाइट नहीं बन पारी है, प्रभू चावला जी कहना है, राके शुकला साब क्या कहेंगे आप, कांटे की टककर, यानि 20 मी से, ये 25 मी हो सकता है मामला, 20 मी आसकता है, जो भी आंकडा दिखा रहा है, तीन तरह का बोटर है, एक मुस्लिम, एक हिंदू, एक बंगाल मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा, अब जो आपका आकडा बोट आप परसंटेज का रहा है, वो आप 14, 19 और 24 में देखिए, तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं आ रहा, उनिस का पैटर नहीं है, फिर जो आप सीट का बता और इसी तरह से हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला आ रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट, वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ, तो जो आप 25 सीटों का और S1 जी भी बोल रहे, प्रभू जी भी ने जो कहा है, तो 5 परस में जा सकती है, कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे, मेरा अपना आकलन ये है, जो मेरी वहाँ बाचीत हुई है, मुझे लगता है अधीर रंजन के अलाबा, वहाँ कॉंग्रेस के लिए दूसरी सीट हासिल करना थोड़ा कठीन है, तो उसका बोटा परसेंटेज कहीं नहीं आपको जहाँ पर तीन फीसद के स्विंग होने से तस्वीर बदल सकती है, लेकिन इसके इतर भी एक तस्वीर और निकल कर सामने आ रही है, देखिए, ये वो तमाम सीटे हैं, ग्यारा सीटे हैं, लेकिन अब ये देखिए, ग्यारा सीटे ऐसी है, पस्चिम बंगाल में, ए तीन फिसद में 11 सीटे और एक परसेंट के स्विंग में 11 सीटे यानि तस्वीर तो किस तरह से बड़ा बहुत ही कांटे का मुकाबला लग रहा है, और ये तीन परसेंट और एक परसेंट का जो ये उल्जन है, इस उल्जन को भी दूर करिए, रोहित इसमें कोई उल्जन न तो नहीं बता पाएंगे, इसलिए आप इन जो 11 सीटें हैं इनके उपर अपनी निगाह रखिए, क्योंकि ये 11 सीटें ऐसी हैं जिसके उपर हार जीत का आकलन, जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जून को, उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी, एक एक वोटिंग में इसलिए जहां पे इतनी काटे की टकर है, एक एक सीट, एक एक पोलिंग बूथ पे उस तरीके की काटे की काटे की टकर होगी कनफ्यूजन की है, असमंजस की है, इसलिए विचित रिस्तिती है, पश्चिम बंगाल में कोई कनफ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है, पश्चिम बंगाल में काटे की रडाई केवल, इसलिए है, क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लॉगर हेट्स म है नमबर एक चीज ममता बेनरजी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लड़ने का फैसला किया मैं उनकी क्योंकि मैं जब आकड़े देखता हूं रोई तो इसने एक बात बहुत समझ में आती है कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में पांच-पांच परसंट के क पचा-कुचा वोट बीजेपी की और फर्दर बोलराइजेशन में शिफ्ट होता है जी बैशुन्द आपको रोकूंगा प्रभु जी क्या कहेंगे आप ये जो तस्वीर बनके सामने आरे पस्ट्रिम बंगाल की ये तो एक परसंट के स्विंग का मामला तो कोई भी 30 तक भ सकती है और उस दीनों पर भी आ सकते हैं ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अगर आप बीस की बीस देदे एक तरफ जैसे ग्यारा ये और ग्यारा ये बाइस अगर एक तरफ चली गई तो बीजेपी का आकड़ा बीस है ना बाइस इसको जोड़ दिया जा है अलाकि उसके ज़िड़े होगी है अगर एक स्पेस जो बन रहा है कि अगर एंट्टी कममसी वोट देना तो किसको देना है या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनको ती एमसी को चुनेंगे कॉंग्रेस पार्टी मार्जिलाई होती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता है फिर मार्जिलाई है जिन सीटों पर आप सब लोग नजर रखेगा जो भी लोग राजनीती में दिल्चस्पी रखते हैं देखें दम दम कृष्णा नगर बारा साथ ये टीमसी के यहां टीमसी को बढ़ता है लेकिन एक फिसद की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश् के लिए अच्छी ख़बर भी आ सकती है वैसे उल्टा भी है इसके लावा बैरकपूर और बशीर हाट ये वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल ये जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही और अभी प्रभु जी ने भी कहा यानि देखे भारतिये जनता पार्टी कर ये 35 का लक्षे हावारा जो बीजेपी के रणनीतिकार कह रहे है ओफ दे रिकॉर्ड विकेदा ओफ दे कैमरा ओफ दे रिकॉर्ड तो नहीं कहूंगा तो तो बात ही नहीं मैं यहां कह सकता था वो लेकिन बड़ी बात ये है टीमसी के लोग भी यही कह रहे है किने साब ह हम लोग तो 35 पार कर जाएंगे तो ये जो स्थिती बन रही है और ये जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो ये तो ऐसा लग रहा है जो सर्वेक के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो तीस के आसपास ही पहुंचेगा देखे, दोनों ही पार्टियों का जो आकलन है या दोनों ही पार्टी के प्रवक्ता जो दम ठोख के बोलते हैं, मैं उनको दोश कताई नहीं रेता क्योंकि जब आप इतने क्लोज मुकाबले में आप लड़ रहे होते हैं तो हमेशा आप अपने लिए अच्छा ही सोचते हैं नमबर एक बात लेकिन एक बात मैं जिकर ज़रूर करूंगा जिस और सबका ध्यान जाना बहुत ज़रूरी है पश्ची मंगाल में पॉलिटिकल वॉयलेंस की बड़ी पुरानी हिस्ट्री रही है नमबर एक बार उस वॉयलेंस के चक्कर में वहाँ पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी ज़्यादा सबसे ज़्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो यह नहीं बोलते कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही नबर एक दूसरी चीज़ टर्न आउट फेक्टर हो ही बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि लॉइन और अगर मजबूत होगा और टर्न आउट सही होगा तो नतीजे क्या आएंगे वो अलग तरीके से डिफाइन होगे इसलिए साथ फेजेज में पश्चिम बंगाल का ये जो तीन तीन चार चार सीट वाला मसला है न ये अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उस पे टर्न आउट इंपक्ट होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और बड़ा दिल्चस्प आंकडा येश्वन देश्मुक जी बता रहे हैं देखिए जो हरे रंग में जो सीट रोयों ये गेर हुए रंग कि सीटें में कभी भी कुछ भी बदलाव हो सकता है एक फीसद की बात है एक फीसद की आलंगे आज ये श्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुर्टा पहना लेकिन इनके कुर्ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है और काउंटिंग वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामी दे रहा हूं कि ये सीटे वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इधर से उधर उधर से इधर होता ही रहेगा और शाम तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे बंगाल की गिंती चलती रही और ये 11 सीटे आप नोट कर लिजिए बड़ी महत्वपूर्ण बहुत दिल्चस्प आंकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो अपिनियन पोल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारतिये जरु 1000 सामने शुकर 7 से 129 सीटों का उपिनियन पोल सामने आ चुका है जिसमें एंडिये 43 मिलती हूँ दिख रही है ॉड इंडिया गठवंधन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिया गठवंधन को मिलती हूँ दिख रही है अब तक यानि 119 सीटों के हम बात कर रहे हैं पा दो सीट कॉंग्रेस को मिलती हो दिख रही है, तमाम महवान हमारे साथ मौझूद है, क्योंकि आंकड़ा बहुत दिल्चस्प है, इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा, आप ये देखिए, ये LED आपके सामने है, ये पूरी स्थिती है, TMC 20, BJP 20, कॉंग्रेस 2 एक और दिल्चसप पांकड़ा, 3 फिसद स्विंग वाली सीटें कॉंसी उस पर जरा नजर डाल लीजिए, फिर उसके बाद बड़ी दिल्चसप चरचाम करने वाले हैं, देखिए, 3 फिसद का स्विंग 11 सीटें ऐसी हैं, जहां पर 3 प्रतिशत वोट इधर से उधर हुआ, तो ये सीटें कहीं भी जा सकती हैं, ये वो तमाम सीटें हैं, पांकुरा, बीरभूम, घाटल, बर्दमानपूर्व, और हुगली, मालदा दक्षिन, रायगंज, कूच बिहार, मतुरापूर्व, जादपूर्व, और बलूर घाट, ये वो 11 सीटें हैं, जहां 3 फिसद का स् कुछ भी कर सकता है, एक फिसद आप समझ सकते हैं, कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है, दम दम, कृष्णा नगर, जय नगर, बारा साथ, आसन सोल, और बशीर हाट, ये यहां पर टीमसी एक फिसद के मार्जन से आगे हैं, और इसके लाबाबा पुरूल कित ऐसी हैं, जहां एक फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है, इश्वन जी, यही स्थिती है, यानि 20 सीटों की अभी कुछ, यानि 20 सीटों की तस्वीर साफ है, देखे, मैं बहुत इमांदारी से अपने दर्शकों को, मैंने वहां पर खड़े होके बुला, और मैं 20 सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो, इसलिए, इसलिए, जो मुझसे नहीं हो सकता, मैं वहां पर हाथ, जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे में, जिन आकड़ों में जहां पर जो दिख रहा है, हमने वो एबीपी पे परोसा, और एक बात और हम कहना चाहिंग रो जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रैकर चला के बोला कि ममदादीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है, बीजेपी नंबर दो पहुच रही है, लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुचा है, केके शर्मा जी आपके पास आओगा एक कहीं भी जा सकती है, तो ये तो बड़ी अजीब सिती है, नि दस दस सीटे बीजेपी और टीमसी की क्लियर है, और बाई सीट ऐसे हो कहीं भी जा सकती है रोहिक जी ये जो एक फीजदी बोर्ट से ग्यारा सीटों का जो आकड़ा है, उसमें आप चार सीटे देखी, वो बड़ी महत्तपूर्ण है, किष्णनगर सीट, महुआ मोहित्तर जी की है, सदस्ता खतम हुई उनकी, पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वो बसीर हाट इसी सीट पर संदेश खाली आता है, वो पूरा कांड हुआ है, बसीर हाट सीट से भी नुसरत जहां पिछली बार 2-5 लाग बोटों से जीती थी, इस बार एक फीजदी कांतर आ गया है, ये जो है ये बड़ा बहुत महत्तपूर्ण है ये सीटे, जार ग्राम, आ ये जो एक फीजदी बोट है, वो कहीं न कहीं तरमूल कांगरेस का ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, बलकुल ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, बलकि मैं तो ये कह रहा हूं कि जो ये इस वक्त ये डेटा देख रहे हैं, दर्शक उनको भी, उनकी दिलचस्पी भी बढ़ी, उनका भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, क्योंकि ये बहुत क्लोस फाइट यहां पर देखने को मिल रही है, यानि 22 सिटे ऐसी हैं, जो 11 सिटे 3 फिसद और 11 सिटे 1 फिसद, यानि 1 फिसद और 3 फिसद से मेरा मतलब ये है, कि 3 परसेंट का स्विंग 11 सिटों पर किसी की भी कोशिश करेंगे, कि ये तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ है, सर बताइए, यानि 10-10 सिटे क्लियर हैं, और 22 सिट कभी भी कुछ भी हो सकता है, 22 में से 22 कहीं भी जा सकती है, 22 में से 10 कहीं भी जा सकती है, जी प्रभु जाबला जी बहुत बड़ी है, कि इन सीटों की वेज़ा से डिसाइड हुआ कि भारती जन्ता पार्टी 300 से कितनी ऊपर जाती है, अभी तो फारी नकर में पता नहीं, इनकी जिम में क्या रखा है, जब निकलेगा तो आएगा, कि अगर 22 यहां 20 पे अठक जाती है, या उससे आगे जात और महराष्टा के जब दिखाएगा, पिटारा खुलेगा, पर वेस्ट बंगाल के अंदर जब तक बड़त नहीं होती, मेजोटी के उपने कोई क्वेश्ची नहीं उठा रहा, मेरे को लगता है कि 370 का अकड़ा तो ठीक है, एक नेता की तरफ से नावाद दी गई है, उसक पश्चिम बंगाल तैक करेगा, प्रभू चाबला जी का ये टेक है, बसीदे केके शर्मा जी के पास आऊंगा, केके शर्मा जी क्या कहेंगे सर, ब्लड प्रेशर का क्या हाल है, ये जो आंकड़ा निकल कर सामने आ रहा है, यानि 10-10 सीटे क्लियर है, लेकिन पश्चिम बं सामने आया, केके शर्मा जी? तो दो सीट क्यों बढ़ रहा है? इसका मतलब ये है कि ममता सरकार के परती एंटी इंकम्बन्सी फेक्टर है, तब ही तो हमको दो सीट की बढ़त मिल रही है, इसका मतलब कि ममता सरकार के परती वहां पर, जब क्योंकि ये देखिए, विधान सभा और लोग सभा के तो पिछली बार 18 मॉम्ता के अगेंस मामला चल रहा और यह कहां तक बढ़ता है जहां एक पर्सेंट और तीम पर्सेंट की आप बात कर रहे हैं तो सभाविक रूप से कि यह एंटी एंटी इंटी इंडी फैक्तर है यह अन जगहां भी लागू होंगे को कि प्रदेश में अब दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी अस्वन जी ने बहुत इंटेस्टिंग बात बताई कि पस्चिम मंगाल के अंदर ऐसा राज्य है जहां पर हम जब सर्वे करते हैं तो बहुत से लोग नहीं बताना चाहते हैं कि साब हम कुछ नहीं बताना चाहते हैं क्यो भी करेगा टी में सब्सक्राइब करे और त多 या वह नहीं बताना शाते कुट हूँ आपकानी इसके अलावा एक बहुत बात एक तिज प्रभरुजी ने क्खची बात कही कि पस्ची में कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान इस तिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रदान मंत्री बोधी जी के नेत्यूत में 2024 में भाजपा तो सरकार बना ही रही है अपने सायोगी दलों के साथ अब भी से यह कि इसमें जो हमारा लक्ष ह 370 वह हम कहुंचने के लिए यह सारी जिए शर्मा जी आनि आपका कहने कि इसलिए वोटर नहीं बोलता आपका कहने कि वह आपके समर्थक है अंतीम एक प्रस्टे जी बोल दीजें संक्षेव में बोलीगा सर उसको डर तो टीम सी से ही है ना वहां पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आसे जो है आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लिए हुए और निर्वाचित आसन सोल में शत्रुगन सीना मैं समझता हूं कि टिमूल कांग्रेस के टाप चार फंच जो विद्वार है उसमें प्रमुख है सबसे फेमस और वो वेक्ति जदी एक परसेंट पोट से फसे हुए जबकि अहलवालिया साहब की गोश्टना अभी विदी ने चार दिन पहले जैसे कहते हैं चावल कितना पका है एक दाने से समझ जाता है इस वात का ध्यान रखेगा शत्रुगन जिना जी ने ट्रेनिंग आपी की पार्टी में लिए तो एक फिसद से यह तीन फिसद में कब आ जा है पान फिसद में कौन चला जा है इसके बारे में कोई कुछ नहीं क स्वीर कहीं भी जा सकती है सुई का कांटा कहीं भी घूम सकता है जी हमें ने देखा कि आपने दिखाया है कुछ सीटे एक प्रतिशत में स्विंग कर सकती है कहीं पर तीन प्रतिशत में स्विंग कर सकती है देगे 2019 को बार बार जिकर किया जा रहा है लेकिन 2019 के बाद 2021 में स हटा है और तिर्णमुल का बढ़ाया तो यह दिखा रहा है कि डीजेपी का डाउन फॉल हॉआ है और तिर्णमुल को बढ़ोती मिली दूसरी तब आप देगे कि जब 2019 में जब हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेक स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादाई लोकल सबीबी 224 प्रखनेपुंट पारिय के necesita कि दन्मीज फीबट कर रहरी कि toy और जिसमें अगर कोई मतब्स उन्हों बोरा शेकि प्रभालावशत्री से अधिर वालतिय उन्हों और कि जलिए टैक्टी इस सांदर शेलगर प्रफियी आधी साव्टार कोब्सन करो दर्क निकीन लेकिन तो अशिव खान साब बड़े संक्षे में माफी चाहूंगा आपको रोक रहा हूं लेकिन सर ये तीन फिसद और एक फिसद का जो आंकड़ा है ग्यारा-ग्यारा सीटों का बाइस सी बनती है वहां पर तो कोई दावा नहीं कर सकता अगर हम आंकड़ों की बात करें कि हो तो तसवीर किसी की तरफ पर जा सकते हैं ठीक है याप दावा कर सकते हैं कि ममता जी को मिलेंगी बीजेपी वाले ये दावा कर सकतेगे उन्हें मिलेगे लेकिन ये बात तो आप मानते हैं न सर कि तीन फिसद का परसनेजे में उसकी बात कर रहा हूं। लेकिन अगर आप 21 के आखड़े को पकड़े, MLA की आप पकड़ के चले, MLA के इतने BJP के है, जो के लेटेस्ट है, या फिर आप पंचायत को लेकर के चले, जो के और भी लेटेस्ट है, तो उससे तो BJP कहीं पर भी डबल डिजिट आखड़ा पाथ करती भी नहीं दिख रही, मैं मानता हूँ कि आपके पास में ये उपिनियन पोल है, लेकिन उससे मैं सहमती नहीं रखता, ठीक है, ठीक है तो जिफखान साब, मैं एक बार पर, अब मीता चकरवर्ती जी के पास चलूँगा, मीता चकरवर्ती जी अब जो तस्वीर, पूरी फाइनल तस्वीर, जी नाम, किसी भी तरफ जा सकता है, यानि अपोजिशन की तरफ बें जा सकता है, आपकी तरफ बें जा सकता है, क्या कहेंगे आप? हम लोग काफी उमीद रखते हैं, तोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस बिंगॉल में, विस बिंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए, हम लोग यहां पर, मिजॉरिटी एपीस्मेंट की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोजगार की बात कर रहे हम लोग प्राइस राइस के बात कर रहे हम लोग जो रोज का जो डेली इशूज है, जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में, उनका डेली इशूज के बारे में बात कर रहे हैं, लेफ्ट और कॉंग्रेस के ऐलाइंस, और मेरे हिसाब से जो लोग टी-म मैं बड़े फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा प्रभू जावला जी सबसे पहले आपके पास आँगा संशेब में जवाब चाओंगा सर क्या कहेंगे आप यह सी ए संदेश खाली और मोधी फेक्टर क्या द जो आखड़ा उन्हें दिया कि हम इस बार 35 पार करेंगे यह उनके लिए प्रश्ची का सवाल है कि वेस्ट बंगाल उनके साथ खड़ा है कि नहीं कड़ा है कि बाकी स्टेट के अंदर उनका जो मेंजिट जी डॉमिनिन्स है प्रंतु वेस्ट बंगाल के अंदर उनकी हीट अगर कम होती है तो एक बड़ा धका बीजेपी की हो सकता है अगर बन जाती है तो यह अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है जी राकेश शुकला साब क्या कहेंगा ममता की लोगप्रेता मजबूत संगठन विपक्षी वोटों का विखराओ यह तमाम बाते और यह जो पीनिन पोल आ रहा है क्या कहना आपका फाइनल कमेंट संक्षेप में सर् वहां पस्षिम मंगाल में दो चेहरे चुनाओ लग रह जी यश्वन देश्मुक साब पाइनल कमेंट के लिए आपके पास आऊंगा यह जो बाई सीटे हैं और यह जो बिलकुल सबकी दिल्चस्पी अब इसमें हो गई है तो यह जो बाई सीटों का अगर यह कहा जाए कि सामने तस्वीर कब तक साफ होगी सर चार तारिक तक इंत करने वाले के लिए कठनाई का सबब जरूर है लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है अगर मुकाबरे सब इकतरफाही होने लगे किसी भी राज्य में गाम भले ही आसान हो लेकिन लोकतंत्र का वो मजा नहीं आता अच्छी काटे की लड़ाई यह लोकतंत्र के किया सी धार बना रही है क्या यह मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुंचाने वाले है या फिर ममता बैनर जी की लोकत्रियता के आगे बीजेपी का हरदा उधराशाई हो जाएगा या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है और हमाने साथ डेटा से किया से शिरीन है यहां राज जुनेतिक मेहमानों के साथ प्लिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ मौजूद हैं तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड तो 24 के चुनाफ से पहले यह सर्वे आपको यह बता रहा है लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं कि मूड क्या है जनता का आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसके बारे में जनता क्या कह रही है एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख र है कि क्या किसके खाते में कितना प्रतीशत जाता हुआ देख रहा है तो यह देखिए आपके सामने तस्वीर अफुल कर आ गई है 42 सीटे है पश्चिम बंगाल में लोग सभाकी और 42 फीसदी वोट शेयर इनमें से बीज़ेपी के खाते में जाती दिखाई दे रहा है तो 42 सीटो का वोट शेयर के लिहाद से यह पूरा लेखा जोखा पश्चिम बंगाल का अब जरा यह कंवर्ट कैसे होता है सीटो में किस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनामू से ठीक पहले ही ताजा सर्वे है जिसमें यह निकल कर सामने आ रहा है तो 40 सीटो में से 20 सीटे BJP को जा सकती है 20 सीटो पर TMC भी कबजा कर सकती है दो सीटे कॉंगरस CPM का खाता खुलता नहीं दिख रहा है और नहीं अन्ने के खाते में कुछ जाएगा लेकिन यहां 2020 देखिए बराबरी का मामला BJP और TMC में दिखाई दे रहा है कॉंगरस को 2 सीटो से ही संतोष करना पड़ेगा और 20 सीटो के साथ यहां पर BJP जीत्ती दिखाई दे रही है और 20 ही TMC यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मुताबिक 42 सीटो में से फिलाल ये इतनी सीटे BJP और TMC 20-20 सीटे आपस में यहां पर जाती हुई दिखाई दे रही है भलकुल शुरें तो इस वक्त की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो वीपी न्यूज सी वोटर का फाइनल ओपिनियन पोल पश्चिम बंगाल का आपके सामने है पश्चिम बंगाल में TMC BJP में कड़ी तककर इस पोल के मुताबिक देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में TMC BJP को 20-20 सीट मिलने का अनुमान है 2019 के अगर बात करें तो भारतीय जनलता पार्टी को 18 सीट मिली थी यानि BJP को 2 सीट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है इस फाइनल ओपिनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम एवान मौझूदैं भारतीय जन्यता पार्टी से केखे शर्मा हमारे साथ मौझूदैं और कॉंग्रेस दोसीट का फाइदा आपको होता हुआ दिख रहा है 2024 में पिछली बार 18 इस बार 20 सीट क्या कहना आपकी प्रतिक्रिया देखिए ऐसा है ओपेनियन पॉल जो आप दिखा रहे हैं मैं उस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहे हैं अच्छा दिखा रहे हैं जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पॉल मैं मानता हूँ कि ये एक दिखा दिखाती है कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पॉल के दिखाती मैं समझो तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे है इसका मतलब ये हुआ जो मैं समझ पाता हूँ राजनितिक विद्यार्थी के रूप में कि वहां पर भारती जनता पार्टी का जनाधार बढ़ रहा है वो उस दिसा को इंगित कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा उहां बढ़ रही है अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारकर सा नेता और जिस धनका हम अपना विशे लेते हैं उस फिड़बेक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं जादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी और निश्चित तोर से हमारे आकड़े को जो हम सूचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी और 400 सीट हम उस आकड़े तक पहुँच जाएंगे किके शर्मजी आपका कहना है कि ये तस्वीर और बदलेगी आपका कहना है बीस से उपर भारती जनता पार्टी जाएगी हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौझूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब टीमसी को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिख रहा है क्या कहेंगे आप और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बलकि इससे कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें 2021 की राज्यसुबा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़हत दिखाया जा रहा था बीजेपी को कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर ज किया है आप के सर्वे के हिसाब से यह आकड़ा रहा लेकिन मैं इससे सहमती नहीं रखता मेरे हिसाब से जो 2019 के जो आकड़े है उससे काफी नीचे गिरने वाला है आप कंपेर करें के 2019 में यह देखा गया था कि तिर्नमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को ज जाली सीट में कैंडिडेट भी नहीं दिये तो यह बढ़ों कहां से यह लेकर के आएंगे अभी तक डामना आप सीट में कैंडिडेट दिया गया बीजेपी कि आपका कहना है कि भारतिये जुरिता पार्टिया भी प्रत्याश्ची भी नहीं दे पाई और उसके पर ही सिमर्टी हुई देख रही है वह हम लोग सीट एड्जास्मन करके एक अलाइंस करके हम लोग की चुनाव लग रहे हैं यह बात तै है कि पश्टी मंगाल में टीमसी के खिलाफ एंटी इंकंबंसी तो है पर पश्टी मंगाल के लोग है वह काफी लिबरल और सेकूलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं राउत माल्दा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाये हो आप लोग और बहरंपूर में अधिरंजन चोधरी जो हमारी लीडर अप लुक्षा भाभी थे वो लीड कर रहे है यह यह इस फाइफ टांस MP फॉम देर पर साथी साथ हमारी इंटर्नल सर्वे बता रहा है कि विक्टर राइ गंच में और उत्तरमावदा में जो अलम है वो हमारी कैंडिट है और काफी सारे जगा में हमारी एंट्प करके लगा रहे हैं वो काफी जगा लेट के लिए जादोपूर में और चलीम साब जो की मुश्रिताबाद से लग रहे हैं मिता चटमर्तिजी मैं आपको रोकूँगा आपके पास दोबारा लोटते हैं एक बार देख लेते हैं पूरे बंगाल की तस्वीर क्या बंती है क्योंकि एक-एक सीट का examples दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने अब आपको दिखाते हैं क्या बढ़ी तस्वीर निकल कर सामने आ रही है पश्चिम बंगाल की 42 सीट 42 सीट की क्या स्थिती है ये दिखे ये पश्चिम बंगाल के तमाम 42 सीट है और इन सीटों पर 2024 के चुना में क्या कुछ होने वाला है वो तसमेर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे है तो आप ये देख सकते हैं TMC 20, BJP 20 और कॉंग्रेस 2 यानि पहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटोबर TMC यानि आप ये देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखा है बीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष् और उलुबेरिया ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहाँ पर TMC बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनियन पोल के मुताबिक और भारतिये जरिता पार्टी के अगर बात करें वो 20 सीटे कौन है आए मैं वो भी आपको दिखा दूँ देखिए और जलपाई गुडी और बंगाओं ये वो सीटे हैं जहाँ पर भारतिये जरिता पार्टी बढ़त बनाती हुई देख रही है अब हम ये तस्वीर ये तो एक तस्वीर हो गई अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से कांटे की टकर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में और वो तस्वीर क्या बनती है देखिए मैं आपको बता दूँ बड़ा रोचक के आंकड़ा है यश्वन देश्मुक जी हमारे साथ मौजूद है सी वोटर के फाउंडर उनसे इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंग लेकिन 3 फिसद का अगर स्विंग होता तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है बीर भूम इसी तरह की सीट है टीमसी आगे है लेकिन यहाँ भी 3 फिसद कुछ और कर सकता है घाटल और यह सीट है इसके लाबा मालदा दक्षिन एक एक करके आपको बताऊंगा लेकिन यश्वन द लेकिन यह 11 सीट ऐसी हैं जहाँ तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है यहां से शुरुआत करते हैं बांकुरा से देखिए पहली बात तो यह कि जब अपने दरश्य को बताना बहुत जबूरी है कि पश्चिम बंगाल और महराश्य हमारे इस पूरे आकलन मे यही दो एक ऐसे राजज हैं रोहित जहां पर हार जीत का अंतर पाँच फीजिदी से कम है दो पार्टियों के बीच में बाकी सभी राज्य भारत के हैं जीतने वाला जो भी है वो एक तरफा जीत रहे चाहे इदर जीते या उधर जीते क्योंकि उनके बीच का फासला पाँ तो वह पश्चिम बंगाल और महराश इन दो राजिमारा पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया तीन फीज़ती से कम के स्विंग के उपर यह फ्लिप कर सकती है यानि यह शुन जी मैं आपको रोक रहा हूं यानि अभी हम 20-20 दिखा र रहा हो छाता है उ पर ता लब्याणि कर से कुछ सार अगे बढ़ता है तो ॅर मतलब यह साफ होगा कि वो पास सीटें जो आप यहां पर हरवी दिख रही हैं अभी टीमसी के पक्ष में वो फ्लिप करके भगवा भी हो सकती है। इससे पेरा कि मैं डेटा के ऊपर जाओं मैं यह बात से देखना चाता है। स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था। कि वो फर्टलिटी ग्राउंड है महाँ पर एक तो पोलेरेशी भी हो सकता है। दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है। और दूसरा वहाँ पर बट रहा है सीपी आपर कॉंगरेश एक तरफ हो गई है। तो जो दिखाई दे रहा हुए इस पास्ट है कि जो स्पेस विकेट कर रहा है अभी कॉंगरेशी पर हो सकता है। मेरे को लगता है कि alternative वहाँ पर कॉंगरेश का जो आप करें सिब लिबरर और सेकुलर महाँ पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो है पाकिस्ट वहाँ पर डेवलप ज्यादा हो रहा है। मोदी जी की वज़ए भी हो सकता है। तो इशू क्या बनाया। उन्हें ने वहाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा वहाँ पर corruption का जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टीमसी की निताओं को अरेस्ट किया। उनको टार्गेट करके वहाँ पर एक corruption, communism और नैशनलिजम का competition बनाकर के बीजेपी निया और बनाया है। मेरे को अभी भी लगता है कि वोट परसंटेज जो है चार परसंट का फरक है लगबाग इतके अंदर। परण तो वेस्ट पंगाल के अंदर future क्या देखते हैं, alternative to TMC, ये बीजेपी है, ये इससे पश्ट हो जाए है। जे, जे आश्वंजी एक बात के वाली आयट करना चाहूंगा जो प्रभु जी ने बोली, इनकी ही बात को मैं आगे और बढ़ाते हुए कि दरहसल इसके लिए पश्टिम मंगाल के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है, जो विपक्ष के वोटर की जहां बात हो रही है। जैसे कॉंग्रेस के प्रवक्ता से कर आप पूछें कि आखिर पश्टिम मंगाल में वो चुनाव किसके खिलाफ लड़ रही है। वो भाजपा के खिलाफ लड़ रही है या त्रिनमूल कॉंग्रेस के खिलाफ लड़ रही है। आखिर महाँ पर मैंडेट क्या है। किसका मैंडेट मांग रही है। और अगर TMC के खिलाफ चुनाव रही है तो राश्ट्री इस्तर पर चुनाव में या इंडिया के गड़बंदन में वो TMC को अपना पार्टर मारती है या BJP के खिलाफ चुनाव रही है यह जो कंट्राडिक्शन है इंडिया के अलाइनस के अंदर सेम यही सवाल आप लेफट्रेंट के लोगों से भी पूछ सकते है और TMC से भी पूछ सकते है कि यह कंट्राडिक्शन जो है यह उनको फाइदा पहुचा रहे है या उनको रुक्सान करने है देखे वहां पे तीन तरह का बोटर है, एक मुस्लिम, एक हिंदू, एक बंगाली, बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा है, अब जो आपका आकड़ा बोटा परसंटेज का आ रहा है, वो आप 14, 19 और 24 में देखिए, तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं आ रहा है, उन्हीं इसका पैटर नहीं है, फिर जो आप सीट का बता रहे हैं कि ये पांच सीटे उलट पलट ये दस सीटे उलट पलट हो सकती है, तो तरमूल के साथ 15 परसंट बोट ऐसा है, जिसको या तो आप हिंदू कहेंगे या बंगाली कहेंगे, क्योंकि 30 परसंट मुस्लिम बोट तरमूल के साथ है, और इसी तरह से हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला आ रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट, वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ, तो जो आप 25 सीटों का और एस्वन जी भी बोल रहे है, प्रभू जी भी ने जो कहा है, तो पांच परसंट बोट जो है, वो यदि कहना चाहिए करमूल से नीचे आया, यानि 40 के आसपास यदि पहुंचा परसंट एक, आप मान के सालिए भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है, कॉ मुझे लगता है अधीर रंजन के अलाबा, वहां कॉंग्रेस के लिए दूसरी सीट हासिल करना थोड़ा कठीन है, कॉंग्रेस के लिए का बोटा परसंटेज कहीं नहीं बढ़ता, ये राकेश जी का कहना है, एक और फिर आगे बढ़ते हैं, ये तो हमने 3 परसंट के स्वि बदल सकती है, लेकिन इसके इतर भी एक तस्वीर और निकल कर सामने आ रही है, देखिए, ये वो तमाम सीटे है, 11 सीटे हैं, लेकिन अब ये देखिए, 11 सीटे हैं पस्चिम बंगाल में, एक फिसद का अगर स्विंग होता है, तो भी तस्वीर बदल सकती है, ये बड़ा पिर से मैं ये श्वन देश मुख जी को बिलाओंगा, ये श्वन जी बताइए, मैं चाहूंगा यहां पर आईए आप दर्शकों के सामने, और बताइए, क्योंकि तीन विसद में 11 सीटे हैं, और एक परसेंट के स्विंग में 11 सीटे हैं, यानि तस्वीर तो किस तरह से दर्शकों को अपनी बार बताता हूं, ये एक फीजदी के आकड़े वाली जो सीटे हैं, दर्शकों, इस पर इस समय ब्रह्मा जी भी अवतरित हो करके बताएं, तो नहीं बता पाएंगा, इसलिए आप इन जो 11 सीटे हैं, इनके उपर अपनी निगाह रखिए, क्योंकि ये 11 सीटें ऐसी हैं, जिसके उपर हार जीट का आकलन, जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जून को, उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी, एक एक वोटिंग बारिटिंग बारिटिंग इक बड़ा हैं सवाल, जहां पर इतनी काटे की टक्कर है, एक-एक सीट, एक-एक पोलिंग बूथ पे उस तरीके के काटे की टकर होगी, महाराश्ट को मैंने गिना था, लेकिन महाराश्ट tiene काहानी काटे की टक्कर की नहीं है, महाराश्टी काहानी confusion की है, इसलिए विचит रस्तिती है पश्चिमगाल में कोई confusion या कोई असमंजस नहीं है फश्चिमगाल में काटे की रडाई के वल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से logger heads में हैं ममता बेनरजी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लडने का फैसला किया क्योंकि मैं जब आखड़े देखता हूं रोई तो उसने एक बात बहुत समझ में आती है कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में 55% के करीब 10-11% जो वोट बचा है वो दरसल एंटी मम्ता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो ये एंटी मम्ता वोट बीजेपी की और शिफ्ट होता और वोही निगाह रखने की बात है कि एंटी मम्ता प्लैंक पे क्या कॉंग्रेस और लेफ्ट का ये बचा-कुचा वोट बीजेपी की और फर्दर बोलराइजेशन में शिफ्ट होता है का ये बाइस अगर एक तरफ चली गई तो बीजेपी का आकड़ा 20 है ना वाइस इसको जोड़ दिया जा है हलाकि उसके जुड़ी होंगी ये उसमें से आदी सीट है आदी सीट है तो हाँ आपका कहना सही कि 10 सीट भी हो सकता है तो बड़ा इंट्रेस्टिंग इनर्जय का आए कि काटेमान जी पहले का थी रेप्लेस्मेंट जो हो रहा है एकदम स्पेस जो बन रहा है कि अगर एंटी इंकमनसी वोट देना है तो किसको देना है यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 बीजेपी की हो सकती है या 30 बीजेपी की हो सकती है ताओं जिन सीटों पर आप सब लोग नज़र रखेगा जो भी लोग राज नीती में दिलचस्पी रखते है देखे दम दम कृश्णा नगर बारा साथ ये TMC के यहां TMC को बढ़त है लेकिन एक फिस्द की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारती जरता पार्टी लेकिन एक फिस्द से आगे इसमें भी कभी भी कुछ भी हो सकता है आसन सोल देखे आसन सोल इसके लाबा जारग्राम बर्दमान दुर्गापूर ये बीजेपी के लिए एक फिस्द का आंकड़ा यानि खत्रे की घंटी यहां पर बीजेपी के लिए भी हो सकती है और टीमसी के लिए अच्छी ख़बर भी आ सकती है वैसे ही उल्टा भी है इसके लाबा बैरकपूर और बशीर हाट ये वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल ये जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही और अभी प्रभु जी ने भी कहा यानि देखे भारतिये ज लोग तो 35 पार कर जाएंगे तो ये जो स्थिती बन रही है और ये जो 10 सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो ये तो ऐसा लग रहा है जो सर्वेक के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के आसपास ही पहुंचेगा देखे दोनों ही पार्टियों का जो आकलन है या दोनों ही पार्टी के प्रवक्ता जो दम ठोक के बोलते हैं मैं उनको दोशकता ही नहीं देता क्योंकि जब आप इतने क्लोज मुकाबले में आप लड़ रहे होते हैं तो हमेशा आप अपने लिए अच्छा ही सोचते हैं न नमबर एक बार उस वाइलेंस के चक्कर में वहाँ पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी ज्यादा सबसे ज्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो यह नहीं बोलते कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही न बर एक दूसरी चीज़ टर्न आउट फेक्टर हो ही बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि लॉइन और अगर मजबूत होगा और टर्न आउट सही होगा तो नतीजे क्या हैंगे वो अलग तरीके से डिफाइन होग इसलिए साथ फेजेज में पश्चिम बंगाल का यह जो तीन तीन चार चार सीट वाला मसला है न यह अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उस पर टर्न आउट इंपक्ट होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और बड़ा दिल्चस्प यश्वन देशमुक जी बता रहे हैं देखिए जो हरे रंग में जो सीटरों ये गेर हुए रंग की सीटें में कभी भी कुछ भी बदलाब हो सकता है एक फीसद की बात है एक फीसद की आलंगे आज यश्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुड़ता पैना लेकिन इन सीटों के उपर ना केवल अभी से निगाह रखिए अगबार पढ़ते हैं तो निगाह रखिए और काउंटिंग वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामी दे रहा हूं कि ये सीटें वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इधर से उ अंकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो अपिनियन पॉल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारतिये जरुदा पार्टी बीसीट टीमसी दो सीट कॉंग्रेस लेकिन ये 10 सीटें अगर किसी तरह भी जाती हैं यानि 11 सीटे 10 से 11 सीट तो 30 से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है देखिए 543 में से 129 सीटों का उपिनियन पॉल सामने आ चुका है जिसमें एंडिये 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठबंधन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिया गठ कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और दो सीट कॉंग्रेस को मिलती हुई दिख रही है तमाम महमान हमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है ये पूरी स्थिती है TMC 20 BJP 20 कॉंग्रेस दो एक और दिल्चस्प पांगडा तीन फिसद स्विंग वाली सीटें कौन सी है उस पर जड़ा नसर डाल लीजिए फिर उसके बाद बड़ी दिल् भूम, घाटल, बर्दमानपुर्व, और हुगली, मालदा दक्षिन, रायगंज, कूच बिहार, मतुरापुर्ण, जादपुर्व और बलूर घाट ये वो 11 सीटे हैं जहां 3 फिसद का स्विंग अगर होता है तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती है अब और आगे दिखाता हो आपको और 11 सीटे ऐसे जहां एक फिसद का स्विंग कुछ भी कर सकता है एक फिसद आप समझ सकते हैं कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है दम दम, कृष्णा नगर, जय नगर, बारा साथ, आसन सोल और बशीर हाट ये यहां पर टीम सी एक फिसद के मार है लेकिन 22 सीट ऐसी है यानि 11 सीट ऐसी है जहां 3 फिसद का स्विंग पे कुछ भी हो सकता है और 11 सीट ऐसी है जहां एक फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है इश्वन जी यही स्थिती है यानि 22 सीटों की अभी कुछ यानि कुन मिलाकर 20 सीटों की तस्वीर साफ ह मैं बहुत इमांदारी से अपने दर्शकों को मैंने वहां पे खड़े होके बुला और मैं यहां बैट करके दुबारा बोल ला हूँ यह बाइस सीटें ऐसी हैं जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये परम ग्यानी छोड़िये ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे तो वह भी आपसे यही कहेंगे रुएत बच्चा कुछ और वरदान मांग लो इन बाइस सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांग इसलिए जो मुझसे नहीं हो सकता मैं वहाँ पे हाथ जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे में जिन आकड़ों में जहां पर जो दिख रहा है हमने वो एबीपी पे परोसा और एक बात और हम कहना चाहिंग रोई हमारा ही यह चैनल था हमारा ही सर्वेक्शन था जिसने दो ह जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रैकर चला के बोला कि ममदादीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है बीजेपी नंबर दो पहुंच रही है लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुंच है केके शर्मा जी आपके पास आओगा एक छूटी सिति यारी दस-दस सीटे बीजेपी और टीमसी की क्लियर है और बाई सीट ऐसे हो कहीं भी जा सकती है रोहिक जी जो एक फीजदी बोर्ट से ग्यारा सीटों का जो आकड़ा है उसमें आप चार सीटे देखी वो बड़ी महत्तपूर्ण है किष्णनगर सीट महुआ मोहित्तर जी की है सदस्ता खतम हुई उनकी पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वो जीती थी इस बार भी कंडिडेट हैं एक फीजदी का अंतर बताया जा रहा है आसन सोल सीट सद्धन सिनाजी की है पिछली बार जब उपचुना हुआ मार्जिन अच्छा था उनका जीत का इस बार आप बतारे एक फीजदी में उनकी सीट जा सकती है बसीर हाट इसी सीट पे संदेश से खाली आता है पूरा कांड हुआ है बसीर हार सीर से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी इस बार एक फीजदी का अंतर आ गया है यह जो है यह बड़ा बहुत महत्पूर्ण है यह सीटे जार ग्राम आपके पस्चिन मंगाल में दो ऐसी स बड़ा बलकुल बलड प्रेशर बढ़ाएगा बलकि मैं तो यह कह रहा हूं कि जो यह इस वक्त यह डेटा देख रहे हैं दर्शक उनको भी उनकी दिलचस्पी बढ़ी उनका भी बलड प्रेशर बढ़ सकता है क्योंकि यह बहुत क्लोज त्यार पर देखने को मिल रही है यानि 22 सित्टें ऐसी है जो 11 सित्टें 3 फिसद और 11 सित्टें 1 फिसद यानि 1 फिसद और 3 फिसद से मेरा मतलब यह है कि 3प्रसेंट का स्विंग 11 सिटों पर किसी के भी तरफ जा सकते हैं प्रभु चावला जी आपके पास आउंगा उसके बाद जो हमारे राजनितिक में हमाने उनके पास जाओंगा उनसे यह जानने की कोशिश करेंगे कि यह तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ सर बताइए यानि 10-10 सीटे क्लियर हैं और 22 सीट कभी भी कुछ भी हो सकता है 22 में से 22 कहीं भी जा सकती है 22 में से 10 कहीं भी जा सकती है जी प्रभु चाबला जी इस बहुत बड़ी है कि इन सीटों की वेज़ा से डिसाइड हुआ कि भारती जन्ता पार्टी 300 से कितनी ऊपर जाती है अभी तो फारी नकर मैंने पता नहीं इनकी जिम में क्या रखा है बाद जब निकले गा तो आएगा कि अगर बाइस यहां 20 पे अटक जाती है या उससे आगे जाती है वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है बिजेपी के लिए 300 का अकड़ा प्रास का पार करना कि सौस में आपने दिखा दिया महां पर अभी दो स्टेट रहेंगे दिखाएंगे तब देखेंगे कि यादा गेन महां पर दिखाई नहीं रहा पर क को बनोबल बढ़ाने के लिए परंतु 300 से उपर करना जो पिछले साल के मुदी जी की विक्ट्री तब है एक तो थर्ड रिकॉर्ड विक्ट्री होगी 306 से उपर आना उनके लिए उनकी प्रेशिज का सवाल है वेस्ट बंगाल डिसाइड करेगा कि वो 306 से उपर जाते है क प्रभू चावला जी का ये टेक है बसीदे केके शर्मा जी के पास आउंगा केके शर्मा जी क्या कहेंगे सर ब्लड प्रेशर का क्या हाल है यह जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है यानि 10-10 सीटे क्लियर है लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी है जिन में से 11 सीट तीन फिसद के सुइंग के साथ कहीं भी जा सकती है और 11 सीट ऐसी है जो एक फिसद के सुइंग के साथ कहीं भी जा सकती है सर आपका रियक्शन अब जो ये पूरा आंकरा सामने आया के किश्वर्मा जी रोहिज जी तीन जो है बिद्वान विश्लेशक के हां पर बहुत वन्भवी विश्लेशक बैठे हैं मैं उनके समझ दो तीन बातें रख रहा हूं और उनसे पिक्षा भी करूगा कि इस पर जदू बिचार रखें देखिए हम पिछली बार 18 सीट में इस बार आप मैं आपक दिखा रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि दो सीट हम बढ़ रहे हैं तो दो सीट क्यों बढ़ रहे हैं इसका मतलब यह है कि ममता सरकार के परती एंटी एंकमबेंसी फेक्टर है तब ही तो हमको दो सीट की बढ़त मिल रही है इसका मतलब कि ममता सरकार के परती वहां पर जब सभाविक रूप से कि यह अंज जगहां भी लागू होंगे कोई प्रदेश मियादी कोई एंटी इनकॉम्पंची फेक्टर क्रीट होता है तो कि एक सीट में नहीं होता है कई सीटों पर अब दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हूं कि अभी अस्वन जीन एक बहुत इंटेस्टिन बात बताई कि पाश्चिम मंगाल के अंदर ऐसा राज्य है जहां पर हम जब सर्वे करते हैं तो बहुत से लोग नहीं बताना चाहते हैं जब बताना चाहते हैं क्योंकि उनको डर है कि यदी अपनी बात रख देंगे तो हमारे उपर हमला होगा हमारे घर जला दिये जाएंगे हमारी महिरों के साथ अत्य चार करेंगे कौन करेगा बिजेपी डिचंदी जो भी करेगा तो फिसकी के हिस्ट्री भी है और टेमसी वालों को ही को हमारे इस तरह के गंड़ी करना थे इसलिए वो डर से नहीं बताना चाहते, तो बोटर किसके हुए? वो बोटर तो भारती जनता पार्टी के उपच के हुए? इसके अलावा एक बहुत इंट्रेस्टिक बात, एक चीज कहता हूँ, अभी माने प्रगुरु जी ने एक अच्छी बात कही कि पस्चिम बंगाल का र 2024 में भाजपा तो सरकार बना ही रही है अपने सायों की दलों के साथ, अब भी सर यह है कि इसमें जो हमारा लक्ष है, 370, वो हम कहुंचने के लिए ये सारी जिए जिए के शर्मा जी आनि आपका कहने कि इसलिए वोटर नहीं बोलता, आपका कहने कि वो आपके समर्थक है, अंतीम एक प्रस्टे, जी बोल दीजे, बोल दीजे, संक्षेव में बोलीगा सर, मुझे बाकी ने ताम पार, उसको डर तो TMC से ही है ना वहां पर, बाजपा वहां कुछ कर सकती है, क्या, हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लि मैं समझता हूं कि तिमूल कांग्रेस के टाप चार फंच जो विद्वार है उसमें प्रमूख है, सबसे फेमस, और वो वेक्ति यदि एक परसेंट पोट से फसे हुए है, जबकि अहलवालिया साहब की घोष्टना अभी विदी ने चार दिन पहले हुई, चार पात दिन पह को रोपूंगा लेकिन इस बात का ध्यान रखेगा, शत्रुगंजिना जी ने ट्रेनिंग आपी की पार्टी में ली है, तो एक फिसद से ये तीन फिसद में कब आ जा है, पान फिसद में कौन चला जा है, इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता, बरहाल मैं आपके पास आ कहीं भी घूम सकता है? 48% वोट शेयर 2021 में था, और पंचायत में जो पोलिंग था, उसमें वोट परसंट तिनमूल का 51% तक आ गया था, तो ये ट्रेंड जो है, ये दिखा रहा है कि बीजेपी का डाउन फॉल होआ है, और तिनमूल को बढ़ोती मिली, दूसरी तब आप देगे कि जब 2019 में जब क कि बीजेपी की तरफ नहीं जाकर के, क्योंकि बीजेपी आज के हिंदी हाटलाइन पार्टी की तरफ से देखी जाती है, वो जो वोट जो है, वो अल्टीमेटली तिनमूल को ही पड़ेगा, और जिसमें अगर कोई ममता बैनाजी से डिस्गरंटल वोट से उनके लिए थर् तेन फिसद और एक फिसद का जो आंकड़ा 11-11 सेटों का बाइच सीटें ऐसे बनती है, वहाँ पर तो कोई दावा नहीं कर सकता, अगर हम आंकड़ों की बात करें, कि वो तो तस्वीर किसी की तरफ भी जा सकते है, ठीक है, यह आप दावा कर सकते हैं, कि ममता जी को दावा कर सकते हैं, उन्हें मिलेगी। लेकिन या बात तू आप मानते हैं सरु कि तीन फिसद का स्विंग, और एक फिसद का स्विंग कुछ भी तसवीर सामने ला सकता है। मैं थाप को करें तो जो उसकी बात कर गहट कर ग Juice उंुनीक कि बाद कर एकीस में तिर्णमुल का व कि रहा है और वी जेट बड़ा ओ कर गिरा है तो मैं उसकी बात कर रहा कि अगले की अगर बात करें को उच्रा जो को घो वोट किया है, जो वोटिंग पैटन है, उस हिसाब से तो बीजेपी के सीट घट रही है, डवल डिजेट भी करेंगी या नहीं करेंगी, उस पर प्रिसंटी खड़ा होता है, 18 तो जो है, वो तो 19 का अकड़ा है, लेकिन अगर आप 21 के आकड़े को पकड़े, अमले की आप पक ठीक है, ठीक है तो जिफखान साब, मैं एक बार पर मीता चकरवर्ती जी के पास चलूँगा, मीता चकरवर्ती जी अब जो तस्वीर, पूरी फाइनल तस्वीर, पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे है, कॉंग्रेस के लिए देखिए, उसमें क्या कहानी है, कहानी यह है कि एक सीट, आपकी मालदा दक्षिन, वो तीन फिसद के स्विंग वाली स्थिती में है, यानि अगर तीन फिसद का स्विंग होता है, तो मालदा दक्षिन का परिणाम किसी भी तरफ जा सकता है, यानि अपोजिशन की तरफ भी जा सकता है, आपकी तरफ जा सकता है, क वो हमारी existing MP दालुदा के बेते हैं और जैसे मैंने कहा राय गंज बोलिये, माल्दा उत्तर बोलिये, काफी सारे दुस्ते सीट्स भी है जहां पर हम लोग काफी उमीद रखते हैं तोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पेंगॉल में विस पेंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए हम लोग यहाँ पर majority appeasement की बात भी नहीं कर रहे हम लोग minority appeasement की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोजगार की बात कर रहे हम लोग price rise की बात कर रहे हम लोग जो रोज का जो daily issues है जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में उनका डेली इशुस के बारे में बात कर रहे हैं, लेफ्ट और कॉंडेस के लाइन्स और मेरे खिलाफ, मेरे हिसाब से जो लोग के खिलाफ बोट देना चाहते हैं, वो लोग as an alternative लेफ्ट और कॉंडेस को चूज करेंगे और जो आप दिखा रहे हैं, उसे काफी जादा वोट हमें मिलने वाला है, ठीक है, अब वक्त कमेंबडेस, फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे, एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा, प्रभु जावला जी सबसे पहले आपके पास आँगा, संशेब में जवाब चाओंगा, सर क्या कहेंगे आप, यह CA, संदेश, खाली, मोधी फेक्टर क्या दिख रहा है इन आंकडों से आपको? प्रणतु वेस्ट मंगाल के अंदर उनकी हीट अगर कम होती है, तो एक बड़ा धका BJP की हो सकता है, अगर बन जाती है, तो यह अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि BJP आने वाली है। जिस तरह केरल में बारती जनता पार्टी बिकल्प नहीं बड़ी, उसी तरह पस्चिम मंगाल में लेफ्ट और कॉंग्रेस भी बिकल्प बनता हुआ, नहीं दिख रहा। जी, यश्वन देश्मुक साब, फाइनल कमेंट के लिए आपके पास आऊंगा यो बाई सीटे हैं और ये जो बिलकुल सबकी दिल्चस्प भी अब इसमें हो गई है। तो ये जो बाई सीटों का अगर ये कहा जाए कि सामने तस्वीर कब तक साफ होगी सर। चार तारिक तक इंतजार करना होगा या उससे पहले। रोहित बत्स पास सो तिरालिस में कुछ और मांग लो लेकिन ये बाई सीटे न मांगो बाकी सब अपनी जगा ठीक है। आनन्द आएगा देखिए लोकतंत्र में अच्छी काटे की टक्कर हो ये पोल्स्टर या सर्वे करने वाले के लिए कठनाई का सबब ज़ूर है लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है। अगर मुकाबरे सब एकतरफाही होने लगे किसी भी राज्य में गाम भले ही आसान हो लेकिन लोकतंत्र का वो मजा नहीं आता। अच्छी काटे की लडाई ये लोकतंत्र के अच्छे लोकतंत्र के स्वास्त की निशानी है उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभिनंदर करता हूँ। पश्चिम बंगाल का मूड तो 24 के चनाफ से पहले ये सर्वे आपको ये बता रहा है लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं कि मूड क्या है जनता का आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसक बारे में जनता क्या कह रही है एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख रहे हैं इन आकडों के जरी बताने की कोशिश की कहां चुनावी बाहर बयार किस तरीके से चल रही है अब जरा बात कर लेते हैं पश्चिम बंगाल की चुनाव के रहाच से बहुत सरगर्म इसे के साथ एपीम के खाते में भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनावी उसे ठीक रिख रहा है पहले ही ताजा सर्वे है जिसमें ये निकल कर सामने आ रहा है तो बयाले सीटों में से 20 सीटें बीजेपी को जा सकती है कॉंगर्स को दो सीटों से ही संतोष करना पड़ेगा और 20 सीटों के साथ यहां पर बीजेपी जीत्ती दिखाई दे रही और 20 ही टीमसी यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से फिलाल ये इतनी सीटें बीजेपी और टीमसी 20 सीटें आपस में यहां पर जाती हुई दिखाई दे रही है दोई जी बलकुल शरीन तो इस वक्की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो वीपी न्यूज सी वोटर का फाइनल ओपिनियन पॉल पश्चिम बंगाल का आपके सामने है पश्चिम बंगाल में TMC BJP में कड़ी टककर इस पोल के मताबक देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में TMC BJP को 20-20 सिट मिलने का नुमान है 2019 के अगर बात करें तो भारतिये जनलता पार्टी को 18 सिट मिली थी यानि BJP को 2 सिट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है इस फाइनल ओपेनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम एमान मौझूद है भारतिये जनलता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद है और कॉंग्रेस से मीता चकरवर्ती हमारे साथ मौझूद है तो असीफ खान भी हमारे साथ मौझूद है, प्रभूज जामला जी हमारे साथ मौझूद है, वरिश पत्रकार राकेश शुकला जी भी हमारे साथ मौझूद रहेंगे और सी वोटर के फाउंडर यश्वन देशमुक्वी हमारे साथ मौजूद रहेंगे आप सबका स्वागत है सबसे पहली प्रतिक्रिया केके शर्मा जी क्या कहेंगे दो सीट का फाइदा आपको होता हुआ दिख रहा है जो भी दिखा रहें अच्छा दिखा रहें जो आपको फिडवैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पोल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिखाती है कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है पिछली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पोल के निसाथ स्यदी में समझो तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे है इसका मतलब ये हुआ जो मैं समझ पाता हूँ राजनितिक विद्यार्थी के रूप में कि वहां पर भारती जनता पार्टी का जनाधार बढ़ रहा है वो उस दिशा को इंगित कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा उहां बढ़ रही है अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम उहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारकर सा नेता और जिस धरंका हम अपना विशे लेते हैं उस फिडबैक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं ज्यादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी और निश्चित तोर से हमारे आकड़े को जो हम सोचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी 400 सीट हम उस आकड़े तर पहुच जाएगी खिके शर्माजी आपका कहना है कि यह तस्वीर और बदलेगी आपका कहना है बीस से उपर भारती जनता पार्टी जाएगी हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौजूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब टी-म-सी को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिख रहा है क्या कहेंगे आप और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बलकि से कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें, 2021 की राज्य सुभा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़हत दिखाया जा रहा था बीजेपी को, कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है, वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में, लेकिन जब नतीजा आया, तो सारे लोग शौक है, और जो लहर ममता बैनर जो पॉब्लिक में, बंगाल की जनता में जो उनकी पॉपिलारिटी है, वो आज भी कायम है, तो किस तरीके से ये आग्रा आपने बिलकुल अपना एक सर्वे किया है, आपके सर्वे के हिसाब से ये आख्रा आ रहा, लेकिन मैं इस से सहमती नहीं रखता, मेरे हिसाब से जो से स्टार्ट हो गया, लेकिन अभी आप देखेंगे हाल ये है, कि पीजेपी तो कोई जॉइन कर नहीं रहा, लेकिन पीजेपी ने अभी तक तो पूरे के पूरे व्याली सीट में कैंडिडेट भी नहीं दिये, तो ये बढ़ा कहां से ये ले करके आएंगे, क्यों नहीं अ मीता चक्रवर्ती हमारे साथ है, मीता जी क्या कहेंगे आप, दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्ती हुई दिख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बार्शो, हापी बिंगॉली न्यू येर और पश्टी मंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी जो है, वो हम लोग सीट अजास्मन करके, एक अलाइंस करके, हम लोग की चुनाव लग रहे हैं ये बात तै है कि पश्टी मंगाल में टी एमसी के खिलाफ एंटी इंकंबन्सी तो है, पर पश्टी मंगाल के लोग है, वो काफी लिबरल और सेकुलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्प की तरह वो बीजेपी के ओर जाएंगे मैं सर्वे के रिजाल के साथ बिलकुली समयत नहीं हूँ, मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है, माल्दा और मुर्शिदाबाद में, साउत माल्दा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाए हो आप लोग, और बहरंपूर में अधिर रंजन चोधरी जो हमारी ल हैं, वो हमारी Candidate है, और काफी सरे जगा में हमारी Candidate और Left Candidate जिसके साथ हम लोग सीत अजास्न करके लगए, वो काफी जगा Left की लिए जादवपूर में और चलीम साब जो की मुशिदाबाद से लगए, वो काफी आगे जीजूँगा, मैं आपको रोकूँगा, आपके पश्चिम बंगाली 42 निकल कर सामने आ रहे है पश्चिम बंगाली 42 सीट की यह दिगी यह पश्चिम बंगाली 42 सीट है और इन सीटों पर 2024 के चुनाब में क्या कुछ होने वाला है वो तस्विर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे है तो आप यह देख सकते हैं पीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष्णानगर, जैनगर, घाटल, बारासाथ, आसन्सोल, बर्धमानपूर्व, बोलपूर, हावडा, मतुरापूर, श्रीरामपूर, कोलकाता दक्षिन, जावतपूर, बशीरहाड, डायमंड हारबर, कोलकाता उत्तर, मुर्शिदाबाद और उलुबेरिया, ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं, जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनियन पोल के मुताबिक, और भारतिये जरिता पार्टी के अगर बात करें, वो 20 सीटे कौन है आए, मैं वो भी आपको दिखा दूँ और बलूर घाट, बैरकपूर, दारजलिंग, मिदनापूर, तामलोक और जलपाई गुडी और बंगाओं ये वो सीटे हैं, जहाँ पर भारतिये जरिता पार्टी बढ़त बनाती हुई दिख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्व बड़ा रोचक के आंकड़ा है, यश्वन देश्मुक जी हमारे साथ मौझूद है, सी वोटर के फाउंडर, उनसे इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंगे, 11 सीट ऐसी है, जहाँ 3 फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो 11 सीटे कौ कुछ और कर सकता है, घाटल, और यह सीट है, इसके राबा मालदा दक्षिन, एक एक करके आपको बताऊंगा, लेकिन यश्वन देश्मुक जी से मेरा आग रहा है, यश्वन जी मैं चाहूंगा अगर आप आजाएं यहां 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 आकर दर्शकों से हम लोग बात करते ह क्योंकि यह अंकरा बड़ा दिल्चस्प है, बीस-बीस सीट अभी आप दिखा रहे हैं, बीस सीट टीमसी, बीस सीट बीजेपी और दो सीट कॉंगरिस, लेकिन यह ग्यारा सीट ऐसी है, जहां तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहां से शुरुआत करत पांच फीजदी से कम है दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी राज्य भारत के हैं, जीतने वाला जो भी है वो एक तरफा जीत रहा है, चाहे इधर जीते या उधर जीते, क्योंकि उनके बीच का फासला पांच फीजदी ही नहीं, डबल डीट में दस-दस फीजदी है, उसे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम दरसल आज की तारीक में ट्रेकर हमारा बोल ला है, अगर पूरे भारत में सबसे ज़्यादा कांटे का मुकाबला कहीं हो रहा है, तो वो पश्चिम बंगाल और महराश इन दो राजिमरा, पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया तीन फीज़ी से कम के स्विंग के उपर ये फिलिप कर सकती है यानि ये शुन जी ये शुन जी मैं आपको रोक रहा हूँ यानि अभी हम बीस बीस दिखा रहे हैं जो सीट दिखा रहे है बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घाट ये यहाँ पर बीजेपी आगे है लेकिन तीन फीसद का अंतर है यानि यानि पच्चिस टीमसी भी हो सकती है बीजेपी भी हो सकती है यानि यहाँ से अगर तीन फीसदी का ग्राफ स्विंग बीजेपी से टीमसी की होर हो जाता है इन सीटों पे फिलिप हो जाएंगी टीमसी का ग्राफ 25 हो जाएगा, बीजेपी का 25 हो जाएगा लेकिन उल्टा भी हो सकता है यहां से प्रधानमंत्री मोधी का कैम्पेंग यह अगर सर चड़ता है आगे बढ़ता है तो और तीन फिस्दी का स्विंग बीजेपी के पक्ष में हो जाता है यानि 25 इस तरह भी 25 इस तरह भी तो CAA इसके अलावा अगर हम बात करें संदेश खाली इसके अलावा बात करें प्रदेश सरकार पर करप्शन के चार्जिज तो अगर यह तमाम कंपेंड बनती है तो तस्वीरी धर से उधर भी हो सकती है प्रभू जाबला जी आपका रेक्श हमने राज किया था तो कॉंग्रेस जैसे जैसे मार्जिलाइज होती चलिया रही होई दिखाई दे रहा है सारे प्रदेशों के अंदर यहां जहां कॉंग्रेस खतम होटी जाती है उसका रेप्लेस्मेंट ज्यादा तर बीजेपी बन रही है और वेस्ट पंगाल को पिछले हो सकता मेरे को लगता है कि आल्टरेटिव वहां पर कॉंग्रेस का जो जो आप करें सिब लिबरर और सेकुलर महां पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो है पाकिस्ट वहां पर डेवलप ज्यादा हो रहा है मुदी जी की वज़ए हो सकता है और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी आला कि बागी स्टेट के पास हैं वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी मोधी की वज़ए से एग्रेशन की वज़ए से और टी एमसी की अपनी एक पॉलिटिक सह जो नेरो हो गई है तो इस्यू क्या बनाया उन्हेंने महां पर एक नै परसंटेज जो है चार प्रसंट का फरक है लगबाग इतके अंदर जे एमसी अभी भी सबसे जाए पापुलर पार्टी है 15 साल की पावर में रहने के बाद भी उनकी चौथी टर्न चलने रही है वहां पर तो मेरे को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस ह खिलाफ अपना ऑल्टरेटी बन करके आना ये एक बीजेपी के लिए बड़ी विक्टी है कितनी सीटे हैं कि कुछ बहुत सुपर नहीं परता है परनतु वेस्ट पंगाल के अंदर फ्यूजर क्या देखते हैं ऑल्टरनेटी टू टीमसी ये बीजेपी है ये इससे पश्ट त्रिमौल कॉंग्रेस के खिलाफ चिणाव लए रहा है आखिर महाँ पे मैंडेट क्या है किसका मैंडेट मांग रही है और अगर टीमसी के खिलाफ चिनाव लड़ लए रही है तो रच्टी इसलों पर चिनाव मेरे निया इंडिया के घटबनदन में वो टीमसी को अपना पहुंचा रहे हैं या उनको रुकसान करें। तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं आ रहा है, 19 का पैटर नहीं है, फिर जो आप सीट का बता रहे हैं कि ये 5 सीटे उलट पलट ये 10 सीटे उलट पलट हो सकती है, तो तर्मूल के साथ 15% बोट ऐसा है जिसको या तो आप हिंदू कहेंगे या बंगाली कहेंगे, क्योंकि 30% मुस्लिम बोट तर्मूल के साथ है और इसी तरह से हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला आ रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ तो जो आप 25 सीटों का और S1 जी भी बोल रह है, तो 5% बोट जो है, वो यदि कहना चेहीं करमूल से नीचे आया, यानि 40 के आसपास यदि पहुंचा परसंट एक, जो आप मान के साथ ये भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है, कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे हैं, मेरा अपना आकलन ये है, जो मेरी वहाँ बा जी, ये राकेश जी का कहना है, एक बार फिर आगे बढ़ते हैं, ये तो हमने 3% के स्विंग के सित्य दिखाई, एक और दिल्चस पांकडा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है, और देखिए, अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूँ, पश्चिम बंगाल में हमने 11 सीटे दिखाई, आपको जहां पर 3% के स्विंग होने से तस्वीर बदल सकती है, लेकिन इसके इतर भी एक तस्वीर और निकल कर सामने आ रही है, देखिए, ये वो तमाम सीटे हैं, 11 सीटे हैं, और लेकिन अब ये देखिए, 11 सीटे ऐसी हैं, पश्चिम बंगाल में एक फिसद का अगर स्विंग होता है, तो भी तस्वीर बदल सकती है, ये बड़ा दिल्चस्प हो जाता है, एक पर फिर से मैं येश्वन देश्मुख जी को बिलाऊंगा, येश्वन जी बताइए, मैं चाहूंगा एक पर यहां पर आईए आप दर्शुकों के सामने, और आईए क्योंकि तीन फिसद में 11 सीटे और एक परसेंट के स्विंग में 11 सीटे यानि तस्वीर तो किस तरह से बड़ा बहुत ही कांटे का मुकाबला लग रहा है, और ये तीन परसेंट और एक परसेंट का जो ये उल्जन है, इस उल्जन को भी दूर करिए, रोहित इसमें ब्रह्मा जी भी अवतरित हो करके बताएं, तो नहीं बता पाएंगे, इसलिए आप इन जो 11 सीटें हैं इनके उपर अपनी निगाह रखिये, क्योंकि ये 11 सीटें ऐसी हैं जिसके उपर हार जीत का आकलन, जिस दिन कांटिंग हो रही होगी चार जुन को, उस दिन भी सुब 11 एड होगे तो 31-32 भी पहुंच सकता है, मैंने आपको इसलिए बोला कि पश्चिम मंगाल इस समय इस देश का एक मात्र ऐसा राज्य है, जहां पे इतनी कांटे की टक्कर है, एक-एक सीट, एक-एक पोलिंग बूथ पे उस तरीके की कांटी क्रिकर होगी, महाराष्ट को मै गिना था, लेकिन महाराष्ट की कहानी दूसरी है, महाराष्ट की कहानी कांटे की टक्कर की नहीं है, महाराष्ट की कहानी कन्फ्यूजन की है, असमंजस की है, इसलिए विचित रिस्तिती है, पश्चिम बंगाल में कोई कन्फ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है, पश्च कि मैं जब आखड़े देखता हूं रोई तो उसने एक बात बहुत समझ में आती है कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में 55% के करीब दसे बार 11% जो वोट बचा है वो दरसल एंटी मम्ता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो यह एंटी मम्त प्लैंक पे क्या कॉंग्रेस और लेफ्ट का यह बचा कुछा वोट बीजेपी की और फर्दर पोलराइजेशन में शिफ्ट होता है जी बैशुन्दा आपको रोकूंगा प्रभू जी क्या कहेंगे आप यह जो तस्वीर बनके सामने आरे पस्ट्रिम बंगाल की यह तो एक अगर एक तरफ कर दें जोन तरफ तो काफी बचेश भी दस पर आ सकती है और उस जीरों पर आ भी आ सकते हैं यह भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अगर आप 20 की 20 दे दे एक तरफ जैसे 11 यह और 12 अगर एक तरफ चली गई तो बीजेपी का आकड़ा 20 है ना 22 जोड़ दिया या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनकर सी टी एमसी को चुनेंगे कॉंग्रेस पाटी मार्जलाई होती चली जा रही है और इसके अंदर दिखाई देता है फिर मार्जलाई है हाले कि लेफ्ट और कॉंग्रेस मिल करके लिब्रा सो कॉल वोट यूए बंगाली वोट है यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 बीजेपी को सकती है या 30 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 बीज जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारतिये जरता पार्टी लेकिन एक फिस्द से आगे इसमें भी कभी भी कुछ भी हो सकता है आसन सोल देखे आसन सोल इसके लावा जारग्राम बर्दमान दुर्गापूर ये बीजेपी के लिए एक फिस्द का आंकड़ा यानि खत्रे की घंटी यहां पर बीजेपी के लिए भी हो सकती है और टीमसी के लिए अच्छी ख़बर भी आ सकती है वैसे ही उल्टा भी है इसके लावा बैरकपूर और बशीर हाट ये वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल ये जो ग्यारा की तस्वीर निक हम लोग 25 पार कर जाएंगे तो ये जो स्थिती बन रही है और ये जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो ये तो ऐसा लग रहा है जो सर्वेक के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के आसपास ही पहुंचेगा देख HEY दोनों ही पार्टियों का जो आकलन है या दोनों ही पार्टी के प्रवग्ता जो दम ठोट के बोलते हैं मैं उनको दोश कता ही नहीं देता सबसे ज़्यादा non-response surveys में आता है यानि वो लोग जो यह नहीं बोलते कि हम किसको vote देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते हैं ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही नबर एक दूसरी चीज़ turn out factor हो ही बहुत important होगा क्योंकि law and order अगर मजबूत होगा और turn out सही होगा तो नतीजे क्या आएंगे वो अलग तरीके से define होगे इसलिए 7 phases में पश्चिम बंगाल का यह जो 3-3-4-4 seat वाला मसला है न यह अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उस प बदलाब हो सकता है एक फीसद की बात है एक फीसद की आलंगे आज यह श्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुड़ता पैना लेकिन इनके कुड़ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है मैं पहले ही क्लियर कर दूँ ठीक है नहीं जी बिलकुल ठीक है और साथ में जि राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इधर से उधर उधर से इधर होता ही रहेगा और शाम तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे पश्चिम बंगाल की गिंती चलती रही और यह 11 सीटें आप नोट कर लिजिए बड़ी यह 10 सीटें अगर किसी तरह भी जाती हैं यानि 11 सीटें 10 से 11 सीट तो 30 से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है थे कि 543 में से 139 सीटों का उपिनियन पोल सामने आ चुका है जिसमें एंडिये 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया संधन को मिलती हुई दिख रही है अब तक यानि 129 सीटों के हम बात कर रहे हैं 543 में से और इस हिस्से में हम चर्चा कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और 2 सीट कॉंग्रिस को म महमान हमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है ये पूरी स्थिती है TMC 20, BJP 20, कॉंग्रेस 2, एक और दिल्चस्प आंकड़ा 3 फिसद स्विंग वाली सी सीटें कौन सी है उस पर जड़ा नजर डाल लीजिए फिर उसके बाद बड़ी दिल्चस्प चर्चाम करने वाले हैं देखिए 3 फिसद का स्विंग 11 सीटें ऐसी हैं चाहां पर 3 प्रतिशत वोट इधर से उधर हुआ तो ये सीटें कहीं भी जा सकती हैं ये वो तमाम सीटे ये जा 3 फिसद का स्विंग अगर होता है तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती है अब और आगे दिखाता हूं आपको और 11 सीटें ऐसे जहां एक फिसद का स्विंग कुछ भी कर सकता है एक फिसद आप समझ सकते हैं कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है दम सवाल यह उठ रहा है कि अभी 20,20 सीट मिलने का अनुमान है लेकिन 22 सीत ऐसी हैं यानि 11 सीत हैं जहां 3 फिसद का स्विंग पर कुछ भी हो सकता है और 11 सीट हैं जहां एक फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है एशभाध मिला अपर 20 सीट है जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये, परम ज्यानी छोड़िये, ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे, तो भी आपसे यही कहेंगे, रोहित, बच्चा कुछ और वरदान मांग लो, इन वाई सीटो का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो, इसलिए, इसलिए, जो म कहना चाहिंग रोहित, हमारा ही ये चैनल था, हमारा ही सर्वेक्शन था, जिसने दो हजार उन्निस में पहली बार, अठारा सीट बीजेपी के लिए प्रोजेक्ट की थी, कोई यकीन करने वाला उस समय नहीं था, हमारा ही ट्रेकर यहाँ पे एबीप पे अकेले हम लोग थे ABP News और सीवोटर, जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रेकर चला के बोला कि मम्दा दीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है, बीजेपी नंबर दो पहुच रही है, लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुच रही है, लेकिन दूर दूर तक जाहा यानि B-Seat की तस्वीर साब है, B-Seat कहीं भी जा सकती है, तो यह तो बड़ी अजीब सीती है, यानि 10-10 सीटे BJP और TMC की क्लियर है, और B-Seat ऐसे हो कहीं भी जा सकती है रोहिक जी यह जो एक फीस्दी बोर्ट से 11 सीटों का जो आक्रा है, उसमें आप 4 सीटे देखी, वो बड़ी महत्पूर्ण है, क्रिष्णनगर सीट, महुआ मोहित्तर जी की है, सदस्ता खतम हुई उनकी, पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वो जीती थी, इस बार भी कंडिडेट हैं, एक फीस्दी का अंतर बताया जा रहा है, आसन सोल सीट सद्धन सिनाजी की है, पिछली बार जब उप्चुना हुआ, मार्जिन अच्छा था उनका जीत का, इस बार आप बता रहे, एक फीस्दी में उनकी सीट जा सकती है, बसीर हाट इसी सीट पर संदेश खाली आता है, पूरा कांड हुआ है, बसीर हाट सीर से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी, इस बार एक फीस्दी का अंतर आ गया है, यह जो है यह बड़ा बहुत महत पूर्ण है यह सीटे, जार ग्राम, आपके पस्चिन पूर्ण है, वो कहीं न कहीं तर्मूल कांडरीस का ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, बलकि मैं तो यह कह रहा हूँ कि जो यह इस वक्त यह डेटा देख रहे हैं, दर्शक उनको भी उनकी दिलचस्पी बढ़ी, उनका भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, क्योंकि यह बहु स्विंग होता तो 11 सीटे कहीं भी जा सकती है, यानि आंकडा 22 सीटों का बनता है, प्रभु चावला जी आपके पास आऊंगा उसके बाद, जो हमारे राजनितिक में हमाने उनके पास जाऊंगा और उनसे यह जानने की कोशिश करेंगे, कि यह तस्वीर जानके उनका जाती 300 से कितनी ऊपर जाती है, अभी तो फारी नेकर में पता नहीं इनकी जिम में क्या रखा है, जब निकले अगा तो आएगा, कि अगर बाइस यहां बीस पर अटक जाती है, या उससे आगे जाती है, वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है, बड़ी पी क के अंदा जब तक बड़त नहीं होती, मेरे को लगता है, एक नेता की तरह से नावाद दी गई है, उसको मनोबल बढ़ाने के लिए, परंतु 300 से ऊपर करना, जो पिछले साल के बूदी जी की विक्टरी तब है, एक तो थार्ड रिकॉर्ड विक्टरी होगी, 306 से ऊपर आ हाल है, यह जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है, यानि 10-10 सीटे क्लियर है, लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी हैं, जिन में से 11 सीट, 3 फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा सकती है, और 11 सीट ऐसी हैं, जो 1 फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा सकती है, सर, आपका अब जो ये पूरा आंकरा सामने आया के किश्वरमा जी कि रोहिज जी तीन जो है विद्वान विशलेशक के हां पर बहुत वन्भवी विशलेशक बैठे हैं मैं उनके समझ दो-तीन बातें रख रहा हूं और उनसे पिक्षा भी करूगा कि इस पर जदू विचार रखें इसका मतलब ये हुआ कि दो सीट हम बढ़ रहे हैं तो दो सीट क्यों बढ़ रहे हैं इसका मतलब ये है कि मएमता सरकार के परति एंटी dhit सी 국 Adm है तब ही तो हमको दो सीट की बढ़त मिल रही है इसका मतलब की मम्ता सरकार के वहां पर जब क्योंकि यह देखिए विधान सभाव लोग सभा के चुनावाला लोग प्रेक्टर पर होते हैं यह सब लोग मानते हैं तो पिछली बार 18 से लेकर 20 के मतलब मम्ता के अगेंस मामला चल रहा है और यह कहां तक बढ़ता है जहाँ एक परसेंट तीम परसेंट की आप बात कर रहें तो सभाविक रूप से कि यह एंटी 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 इंटी ने प्रक्तर है यह अन्य जगहां भी लागू होंगे तो प्रदेश मेयदी को एंटी इंटी इंटिंगंशी करना है इसलिए वो डर से नहीं बताना चाहते तो वोटर किसके हुए वोटर तो भारती जनता पार्टी के उपच्छ के होगेगा इसके अलावा एक बहुत इंट्रेस्टिक बात एक चीज़ कहता हूँ अभी माने प्रबुजी ने एक अच्छी बात कही कि पस्चिम बंगाल का रिजेल्ट ये लिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान जिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रणान मंत्री बोधी जी के नेत्वित में दोजार चौविस में भाजपा तो सरकार बना ही रही है अपने सायों की दलों के साथ अब बीसर ये कि इसमें जो हमारा लक्ष है तीन सो सतर वह हम कहुंचने के लिए ये सारी ठीके शर्मा जी आनि आपका कहने कि इसलिए वोटर नहीं बोलता आपका कहने कि आपके समर्थक है अंतीम एक प्रस्टे जी बोल दीजेए बोल दीजेए संक्षेव में बोलीगा सर उसको डर तो टीमसी से ही है ना वहां पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आस जो है आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लिये हुए निर्व सीना मैं समझता हूं कि तिमूल कांग्रेस के टाप चार फंच जो विद्वारे उसमें प्रमुक हैं सबसे फेमस और वह वेक्ती जदी एक परसेंट पोट से फसे हुए जबकि अहलवालिया साहब की घोश्टना अभी विदी ने चार दिन पहले हुई है चार पात दिन पहल लेकिन इस बात का ध्यान रखेगा शत्रुगंजिना जी ने ट्रेनिंग आपी की पार्टी में ली है तो एक फिसद से ये तीन फिसद में कब आ जा है पान फिसद में कौन चला जा है इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता बरहाल मैं आपके पास आँँगा तो सिफ खान गोहन दक कहीं भी गूम सकता है जी यहां मैंने देखा के आपने देखाया है कुछ सीटें एक पर्तिशंत में स्विंख कर सकती है कहीं पर तीन पर्तिशंत में स्विंग कर सकती है दिए 2019 को बार-बार जिक जा किया जा रहा है लेकिन 2019 के बाद 2021 में State election हुए फिर उसके तो यह त्रेंड जो है यह दिखा रहा है कि डीजेपी का डाउनफॉल हुआ है और तिर्णमुल को बढ़ोती मिली दूसरी तब आप देगे कि जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादा लोकल इसूस को लेकर के नहीं थे क्योंकि जब हो इसमें बेंगॉली सेंटिमेंट जागेगा और बेंगॉली सेंटिमेंट का जो वों फो टाव कि तरफ नहीं जा करके ज हूंकि यूट जो जो है फो जाति आई वह यह वह एदेमेटली तिर्णमुल हो को ही लेकिन लेकिन तो असिर खान साब बड़े संशे में माफी चाहूंगा आपको रोक रहूं लेकिन तीन फिस्द और एक फिस्द का जो आंकड़ा 11-11 सीटों का 22 सीटे ऐसे बनती है वहां पर तो कोई दावा नहीं कर सकता अगर हम आंकड़ों की बात करें कि वह तो तस्वीर कि इसी की तरब भी जा सकते है ठीक है यह आप दावा कर सकते हैं कि ममता जी को मिलेंगी बीजेपी वाले यह दावा कर सकते हैं कि उन्हें मिलेगी लेकिन यह बात तो आप मानते ना सर कि तीन फिसद का स्वींग और एक फिसद का स्वींग कुछ भी तस्वीर सामने ला सकता ह तीन पीसर और एक फिसर का आपके आपके मितलब आपके उपिनियण पोल के हिसाब से है मैं आपको वोटर का जो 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 शेर का परसेंटेजे में उसकी बात कर रहा हूँ तो मैं कि दोजार इस चीनाओं के बाहरा यह वोगों ने वौट किया है उस हिसाब से भूट एकीज के आकड़े को पकड़े, MLA की आप पकड़के चले, MLA के इतने BJP के है, जो के लेटेस्ट है, या फिर आप पंचायत को लेकर के चले, जो के और भी लेटेस्ट है, तो उससे तो BJP कहीं पर भी डवल डिजिट आकड़ा पाथ गर्ती भी नहीं दिख रही, मैं मानता कि आपके पास में ये उपिनियन पोल है, लेकिन उससे मैं सहमती नहीं दगता, ठीक है, ठीक है तो असरीफ खान साब, मैं एक बार पर मीता चकरवर्ती जी के पास चलूँगा, मीता चकरवर्ती जी अब जो तस्वीर, पूरी फाइनल तस्वीर, पश्चिम बंगाल की निक अपोजिशन की तरफ बें जा सकता है, आपकी तरफ बें जा सकता है, क्या कहीं गया? देखें, टोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पिंगॉल में, विस पिंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए, हम लोग यहाँ पर मिजॉरिटी एपीस्मेंट की बात भी नहीं कर रहें, हम लोग रोजगार की बात कर रहें, हम लोग प्राइस आप से जो लोग टीमसी के खिलाब बोर देना चाहते हैं, वो लोग as an alternative, लेफ्ट और कॉंग्रेस एलाइंस को चूज करेंगे, और जो आप दिखा रहें, उसे काफी जादा वोट शेर हमें मिलने वाला है, ठीक है, अब वक कमेंबडे इस फाइनल कमेंट के लिए हमारे त जिशा तैय करेगा देश की तरफ जा रहा है, इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर मोदी जी की किती जलती है, मैंने कहा कि वहां पर मोदी जी नितने मिनत की है, और मिशा वहां जाते रहे हैं, तो उनके लिए प्रेस्टिज का सवाल है किस तरह से ममता वेजल जी के 35 का जो हीट अगर कम होती हैं तो एक बड़ा दका बीजेपी की हो सकता है, अगर बन जाती है तो अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है जी, राकेश शुकला साब क्या कहींगे आप, ममता की लोगप्रेता, मजबूत, संगठन, विपक्षी वोटों का विखराओ, ये तमाम बाते और ये जो पिनियन पोल आ रहा है, क्या कहना आपका, फाइनल कमेंट, संक्षेप में सर् वहाँ पस्चिम मंगाल में दो चेहरे चुनाव लग रहे हैं, ममता बनर जी और नरेन मोदी जी, जहां तक बिकल्प की बात की जा रही है, जिस तरह केरल में बारती जनता पार्टी बिकल्प नहीं बड़ी, उसी तरह पस्चिम मंगाल में लेफ्ट और कॉंग्रेस भी बि जाफ होगी सर, चार तारिक तक इंतजार करना होगा या उससे पहले? यह लड़ाई यह लोगतंत्र के, अच्छे लोगतंत्र के स्वास्त की निशानी है, उस लिहाज से पश्चिम मंगाल की जनता का मैं अभिनंदर करता हूँ. अभी बात पश्चिम बंगाल की जहाँ बीजेपी, संदेश, खाली और CAA जैसे मुद्दों को सियासी इधार बना रही है, क्या यह मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुँचाने वाले हैं, या फिर ममता बैनर जी की लोगत्रियता के आगे, बीजेपी का हर दाउं धराशाई हो जाएगा, या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है, और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है, यहां राजजुनेतिक महमानों के साथ प्लिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद है, तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड़, तो 24 के चनाव से पहले यह सर्वे आपको यह बता रहा है, लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं, कि मूड क्या है जनता का, आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसके बारे में जनता क्या कह रही है, एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख रहे हैं, इन आकडों के जरी बताने की कोशिश की कहां चुनावी बाहर, बयार किस तरीके से चल रही है, अब जरा बात कर लेते हैं, पस्चिम बंगाल की चुनाव के रहाज से बहुत सरगर्मी बहां देखी जाती है, तो पस्चिम बंगाल का आकड़ा किया है, वहां का सबसे पहले आपको वोट शेर हम बताते हैं, कि क्या किसके खाते में कितना प्रतीश जाता हुआ देख रहा है, 44 फीसदी TMC को यहांपर मिल सकता है, सरवे के बताब एक 6 फीसदी बोट शेर कोंगर्स की खाते में जा सकता है, अन्या के खाती में 6 फीसदी जा सकता है, उसे के साथ EPM के खाते में भी 6 फीसदी बोट शेर जाता दिख रहा है, तो 42 सीटो का बोट शेर के लिहाज से यह पूरा लेखा जोखा पश्चिम बंगाल का अब जरा ये कनवर्ट कैसे होता है सीटों में किस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनामों से ठीक पहले ये ताजा सर्वे है जिसमें ये निकल कर सामने आ रहा है तो बैयाले सीटों में से 20 सीटे BJP को जा सकती है 20 सीटों पर TMC भी कबजा कर सकती है सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से पिलाल ये इतनी सीटे BJP और TMC 20 सीटे आपस में यहाँ पर जाती हुई दिखाई दे रही है दोई जी इस फाइनल ओपेनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम एमान मौझूद है भारतिये जरिता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद है और कॉंग्रेस से मीता चक्रवर्ती हमारे साथ मौझूद है तौसीफ खान सबसे पहली प्रतिक्रिया के के शर्मा जी क्या कहेंगे दो सीट का फाइदा आपको होता हुआ दिख रहा है 2024 में पिछली बार 18 इस बार 20 सीट क्या कहना आपकी प्रतिक्रिया देखिए ऐसा है ओपेनियन पोल जो आप दिखा रहे हैं मैं उस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहे हैं अच्छा दिखा रहे हैं जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज़्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज़्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पोल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिखा दिखाती है कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है पिछली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पोल के दिखाती मैं समझू तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं बारती जनता पार्टी के जो हमारे कारकरता नेता और जिस धरंका हम अपना आरून विशे लेते हैं उस फिडबेक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं जादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी और निश्चित तोर से हमारे आकड़े को जो हम सोचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी और 400 सीट हम उस को दो सीट का नुकसान होता हुआ देख रहा है क्या कहेंगे आप और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बल्कि से कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें 2021 की राज्य सुबा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़त दिखाया जा रहा था बीजेपी को कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजा आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर जी जो पॉब्लिक में बंगाल की जनता में जो उनकी पॉपिलारिटी है वो आज भी कायम है तो किस तरीके से यह आगळा आपने बिल्कुल अपना एक सर्वे किया है आपके सर्वे के हिसाब से यह आख़ा आरा लेकिन मैं इससे सहमती नहीं रखता मेरे हिसाब से जो 2019 के जो उससे काफी नीचे गिरने वाला है आप कंपैर करें के 2019 में यह देखा गया था कि तिर्नमुल से बड़े बड़े नेता बीजेपी को जॉइन कर रहे थे वो जैन्वरी महने से स्टार्ट हो गया लेकिन अभी आप देखेंगा हाल यह है कि पीजेपी तो कोई जॉइन कर नह कि आपका कहना है कि भारतिये जॉनिता पार्टिय भी प्रत्याश्ची भी नहीं दे पाई और उसके बावजूद उकिस आधार पर बढ़त का दावा करें के के शर्मज आपके पास आता हूं लेकिन उससे पहले कॉंग्रेस के प्रतिक्रिया ले ले लेते हैं मीता चक्रवर आपके बंगॉली न्यू यर और पश्टीम बंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी तो है वह हम लोग सीच अजास्मन करके एक अलाइन्स करके हम लोग की चुनाव लर रहे हैं ये बात तै है कि पश्टीम बंगाल में टी-मसी के खिलाफ एंटी इंकम्ब के जाल के साथ बिल्कुली समयत नहीं हूँ मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है माल्दा और मुर्षिदाबाद में साउत माल्दा में इशा खान चोधरी को लीड में दिखाये हो आप लोग और बहरंपूर में अधिर रंजन चोधरी जो हमारी लीडर आफ है और काफी सारे जगा में हमारी कांडीडे तो लेफ कांडीडे जिसके साथ हम लोग सीत इज्यास्मन करके लग रहे हैं वो काफी जगा लेफ्ट की लिए जादुपूर में और सलीम साब जो की मुशिदाबाद से लग रहे हैं मिता चत्रबरती जी मैं आपको रोकूँग बड़ी तस्वीर निकल कर सामने आ रही है पश्चिम बंगाल की 42 सीटे है यह दिखे यह पश्चिम बंगाल के तमाम 42 सीटे है और इन सीटों पर 2024 के चुना में क्या कुछ होने वाला है वो तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप यह देख सकते हैं TMC 20, BJ जेपी बीस और कॉंग्रेस दो यानि बहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटोबर टीमसी यानि आप ये देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखा है बीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष्णानगर, ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनियन पोल के मुताबिक और भारतिये जरिता पार्टी के अगर बात करें वो 20 सीटे कौन है आई है मैं वो भी आपको दिखा दूँ देखिए अलिपुर्द्वार, बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपुर, हुगली, जारगरा, मालदा उत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या इसके अलावा बर्दमान, दुर्गापूर, कूच, बिहार और बलूर घाट, बैरकपूर, दारजलिंग, मिदनापूर, तामलो यह तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, कांटे की टक्कर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है, पश्चिम बंगाल में, और वो तस्वीर क्या बनती है, देखिए मैं आपको बता दू, बड़ा रोचक के आंकड़ यश्वन देश्मुक जी हमारे साथ मौझूद है, सी वोटर के फाउंडर, उनसे इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंगे, ग्यारह सीट ऐसी है, जहां तीन फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो ग्यारह सीटे कौन कॉर है, बांक यह सीट है, इसके लाबा मालदा दक्षिन, एक एक करके आपको बताऊंगा, लेकिन यश्वन देश्मुक जी से मेरा आग रहा है, यश्वन जी मैं चाहूंग अगर आप आजाएं यहां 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 आकर दर्शकों से हम लोग बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, क्योंक पहली बात तो यह कि जब अपने दर्शकों बताना बहुत जबरी है कि पश्चिम, बंगाल और महराश्च, हमारे इस पूरे आकलन में यही दो एक ऐसे राज्य हैं रोहित, जहां पर हार जीत का अंतर पांच फीस्दी से कम है दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी असल आज की तारीक में ट्रेकर हमारा बोल ला है, अगर पूरे भारत में सबसे ज़्यादा कांटे का मुकाबला कहीं हो रहा है, तो वो पश्चिम बंगाल और महराश्च, इन दो राजिमारा, पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया तीन फीजदी से कम के स्विंग के उपर ये फ्लिप कर सकती है, यानि अभी हम बीस बीस दिखा रहे हैं, यह जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच बिहार, राय गंज और बलूर घाट, यह यहाँ पर बीजेपी आगे है, लेकिन तीन फीजद का अंतर है, य टीमसी का ग्राफ 25 हो जाएगा, बीजेपी का बीस हो जाएगा, लेकिन उल्टा भी हो सकता है, यहां से प्रधानमंत्री मोधी का कैम्पेंग यह अगर सर चड़ता है, आगे बढ़ता है, और तीन फीजदी का स्विंग बीजेपी के पक्ष में हो जाता है, तो इसका मतलब यह साफ होगा, कि वो पांस सीटें, जो आप यहां पे हरी दिख रही हैं अभी टीमसी के पक्ष में, वो फिलिप करके बगवा भी हो सकती है, बल्कुल, यश्वन्जी आपको मैं यहीं रोकूंगा, वारिश पत्रकार प्रभू चावला जी, मैं वहारे साथ मौजूद है, उनको चर्चा में लेकर आना चाओंगा, प्रभू चावला जी, क्या कहेंगे आप, यह जो तीन फिसद के स्विंग की बात यश्वन्ज कह रहे हैं, कि आंकड़ा भी बीस बिसका है, यानि पच्चेस इस तरफ भी, पच्चेस उस तरफ भी, तो CAA, इसके अलावा अगर हम बात करें, संदेश खाली, इसके अलावा बात करें, प्रदेश सरकार पर करप्शन के चार्जिज, तो अगर यह तमाम कंपेंड बनती है, तो तस्वीरी धर से उधर भी हो सकती है, प्रभू चावला जी, आपका रेक्शन. सारे प्रदेशों के अंदर, जहां जहां कॉंग्रेश खतम हो जी जाती है, उसका रेप्लेस्मेंट ज्यादातर बीजेपी बन रही है, और वेस्ट पंगाल को पिछले दस सालों से बीजेपी ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था, क्योंकि फेटलिटिक ग्राउं जो आप करें सिब लिबरर और सेकुलर, महां पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो है पाकिस्ट वहां पर डेवलप ज्यादा हो रहा है, मोदी जी की वज़ए भी हो सकता है, और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी, आलाग कि बागी का और दूसरा वहां पर करॉप्शन का जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टीमसी की निताओं को अरेस्ट किया, उनको टार्गेट करके वहां पर एक करॉप्शन, कमिनलिजम और नैशनलिजम का कमिनिशन मना कर के बीजेपी निया और्टरिनिव बनाया है, मेर को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है, ये ऐसी स्टेट के अंदर टीमसी के खिलाफ अपना ऑल्टरेंटरी बन करके आना, ये एक बीजेपी के लिए बड़ी विक्टिये, कितनी सीटे हैं कि कुछ बहुत सुपनी पर परता है, परनतु वेस्ट पंग के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है, जो विपक्ष के वोटर्स की जहां बात हो रही है, जैसे कॉंग्रिस के प्राउकता से अगर आप पूछें कि आखिर पश्चिप मंगाल में वो चनाव किसके खिलाफ लड़ रही है, वो भाजपा के खिलाफ लड़ रही है, या ट्रिन इंडिया के अलाइंस के अंदर, सेम यही सवाल आप लेफ फ्रेंट के लोगों से भी पूछ सकते हैं, और टीम से से भी पूछ सकते हैं, कि यह कंट्राडिक्शन जो है, यह उनको फाइदा पहुचा रहे हैं, या उनको रुक्सान कर रहे हैं? या ट्राइंगुलर फाइट नहीं बन पा रही है, प्रभू चावला जी कहना है, राके शुक्ला साब क्या कहेंगे आप, कांटे की टक्कर, यानि 20-20 है, यह 25 हो सकता है मामला, 20 भी आसकता है, जो भी आंकडा दिखा रहा है, देखे वहां पे तीन तरह का बोटर है, एक बंगाली, बंगाली मैं इसलिए कह रहा है कि वह अपने आपको किसी के साथ जोड के नहीं चल रहा है, अब जो आपका आकडा बोट आप परसंटेज का रहा है, वह आप 14, 19 और 24 में देखे तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं आ रहा है, पिर जो आप सीट का ब साथ है, और इसी तरह से हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट, वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ, तो जो आप 25 सीटों का और S1 जी भी बोल रहे, प्रभू जी भी ने जो कहा है, तो कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे, मेरा अपना आकलन यह है, जो मेरी वहाँ बादचीत हुई है, मुझे लगता है अधीर रंजन के अलाबा, वहाँ कॉंग्रेस के लिए दूसरी सीट हासिल करना थोड़ा कठीन है, तो उसका गोटा परसेंटेज कहीं नहीं बढ़ना था यह राकेश जी का कहना है, एक बार फिर आगे बढ़ते हैं, यह तो हमने तीन प्रसेंट के स्विंग के सित्य दिखाई, एक और दिल्चस पांकडा पस्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है, और देखिए, अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूँ, पस्चिम बंग पस्चिम बंगाल में, एक फिसद का अगर स्विंग होता है, तो भी तस्वीर बदल सकती है, यह बड़ा दिल्चस हो जाता है, एक बर फिर से मैं यश्वन देश्मुख जी को बलाऊंगा, यश्वन जी बताइए, मैं चाहूँगा एक बर यहां पर आईए आप दर्शकों के सामने, और बताइए, क्योंकि तीन फिसद में 11 सीटे और एक परसेंट के स्विंग में 11 सीटे, यानि तस्वीर तो किस तरह से बड़ा बहुत ही कांटे का मुकाबला लग रहा है, और यह तीन परसेंट और एक परसेंट का जो यह उल्जन है, इस उल्जन को भी दूर करि इस पर इस समय, ब्रह्मा जी भी अवतरित हो करके बताएं, तो नहीं बता पाएंगे, इसलिए आप इन जो 11 सीटें हैं, इनके उपर अपनी निगाह रखिए, क्योंकि यह 11 सीटें ऐसी हैं, जिसके उपर हार जीत का आकलन, अंतिम कप, जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जुन को, उस दिन भी सुबह से शाम तक यह 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी, एक एक वोटिंग मेंटिंग होगी, एक बड़ा हैं सवाल, यह श्वन जी एक प्रसेंट का स्विंग, 11 सीटें, तो तो यह आगरा 20 में किसी में, अगर 11 महराष्ट को मैंने गिना था, लेकिन महराष्ट की कहानी दूसरी है, महराष्ट की कहानी काटे की टक्कर की नहीं है, महराष्ट की कहानी कन्फ्यूजन की है, असमंजस की है, इसलिए विचित रिस्तिती है, पश्चिम बंगाल में कोई कन्फ्यूजन या कोई असमंजस नह कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में पांच-पांच परसंट के करीब दसे बार 11 परसंट जो वोट बचा है वो दरसल एंटी मम्ता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो यह एंटी मम्ता वोट बीजेपी की और शिफ्ट होता और वही निग के सामने आरे पस्चिम बंगाल की है तो एक परसंट के स्विंग का मामला तो कोई भी 30 तक भी पहुंच सकता है 30 31 तक भी चाहे टीमसी ओ बीजेपी हो क्या कहिंगे इस आंकड़े पर आप दिया जा है अलाकि उसके डुड़े होंगी यह एक दम स्पेस जो बन रहा है कि अगर एंटी इंकंबंसी वोट देना तो किसको देना है या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनकर सी टीमसी को चुनेंगे कॉंगेस पाटी मार्जिलाई होती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता है फिर मार्जिलाई है हाले कि लेफ्ट वर कॉंगेस मिल करके लिब्रल सो कॉल वोट यह बंगाली वोट है तो यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 बीजेपी को सकती ह कि यह बड़ी दिल्चस बात यश्वन्त भी कहरे और प्रभू चाबला जी कभी कहना यह तस्वीर 30 की भी बन सकती है टीमसी की वेवर में हो चाहे बीजेपी की फेवर में हो एक बार जल्दी से मैं आपको एक बार फिर से यह सीटे बता देता हूं जिन सीटों पर आप सब लोग नजर रखेगा जो भी लोग राजनीती में दिल्चस्पी रखते हैं देखें दम दम कृष्णा नगर बारा साथ यह टीमसी के यहां टीमसी को बढ़त है लेकिन एक फिसद की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारतीय जर पर भी आ सकती है वैसे उल्टा भी है इसके लाबा बैरकपूर और बशीर हाट यह वो तमाम सीट है श्वन जी को और सवाल यह जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही और अभी प्रभु जी ने भी का यानि देखें भारतीय जनता पार्टी कर यह 35 का लक्षे हावा तो यह तो ऐसा लग रहा है जो सर्वे के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के आसपास ही पहुंचेगा देखें दोनों ही पार्टी के प्रवक्ता जो दम ठोक के बोलते हैं मैं उनको दोशकता ही नहीं देता क्योंकि जब आप इतने क्लोज मुकाबले में आप जानी हिस्ट्री रही है नमबर एक बार उस वाइलेंस के चकर में वहाँ पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी जादा सबसे ज्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो यह नहीं बोलते कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि ह हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही नबर एक दूसरी चीज़ टर्न आउट फेक्टर रोही बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि लॉइन और अगर मजबूत होगा और टर्न आउट सही होगा तो नतीजे क्या हैंगे वो अलग तरीके से डिफाइन होंगे इसलिए साथ फेजेज में पश्चिम बंगाल का यह जो तीन तीन चार चार सीट वाला मसला है न यह अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उस पर टर्न आउट इंपक्ट होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और ब पहले ही क्लेर कर दूँ ठीक है ने श्वन जी बिल्कुल ठीक है और साथ में जितने भी हमारे सुधी दर्शक हैं एबीपी के मैं चाहूंगा कि इन सीटों के उपर ना केवल अभी से निगाह रखिए अगबार पढ़तने हैं तो निगाह रखिए और काउंटिंग वाले द काल की किंती चलती रही और ये 11 सीटें आप नोट कर लीजिए बड़ी महत्वपूर्ण बहुत दिल्चस्प आंकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो अपिनियन पोल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारतिये जरुता प सीटों का ओपिनियन पोल सामने आ चुका है जिसमें एंडिये 143 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठवंधन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिया गठवंधन को मिलती हुई दिख रही है अब तक यानि 129 सीटों के हम बात कर रहे हैं 543 में से और इस हिस्से में हम चर्चा कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और 2 सीट कॉंग्रिस को मिलती हो दिख रही है तमाम महमान हमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है, ये पूरी स्थिती है टीमसी 20, बीजेपी 20, कॉंग्रेस 2, एक और दिल्चस्प आंकड़ा पांकुरा, बीरभूम, घाटल, बर्दमानपूर्व, और हुगली, मालदा दक्षिन, रायगंज, कूच बिहार, मतुरापूर्ण, जादपूर्व, और बलूर घाट, ये वो 11 सीटे हैं, जहां 3 फिसद का स्विंग अगर होता है, तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती है अब और आगे दिखाता हूँ आपको, और 11 सीटे ऐसे जहां 1 फिसद का स्विंग कुछ भी कर सकता है, 1 फिसद आप समझ सकते हैं कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है, दम दम, कृष्णा नगर, जय नगर, बारा साथ, आसन सोल और बशीर हाट, ये यहां पर TMC एक फिसद के मार्जन से आगे है, और इसके लाबा पुरूलिया, विश्णूपूर, जारग्राम, मर्धमा, अंदुर्गापूर, बैरकपूर, यहां पर भारतिय जनता पार्टी एक फिसद से आगे है, अब बड़ा दिल्चस्पार, सवाल ये उठ रहा है, कि अभी 20 सीटों की तस्वीर साफ है, देखे, मैं बहुत इमानदारी से अपने दर्शकों को, मैंने वहां पर खड़े हो के बुला, और मैं यहां बैठ करके दुबारा बोला हूँ, यह 22 सीटें ऐसी हैं, जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये, परम ज्यानी छोड़िय ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे, तो वो भी आपसे यही कहेंगे, रोईत, बच्चा कुछ और वरदान मांग लो, इन वाई सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो, इसलिए, जो मुझसे नहीं हो सकता, मैं वहां पे हाथ, जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे म जिन आकड़ों में जहां पे जो देख रहा है हमने वो एबीपी पे परोज़ा, और एक बात और हम कहना चाहिंग रोई, हमारा ही ये चैनल था, हमारा ही सर्वेक्शन था, जिसने दो हजार उननीस में पहली बार 18 सीट बीजेपी के लिए प्रोजेक्ट की थी, कोई यकीन क यहां पे अकेले हम लोग थे, जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रैकर चला के बोला कि ममदा दीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है, बीजेपी नंबर दो पहुच रही है, लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुच रही है, केके शर्मा यानि बी सीट की तस्वीर साब है, बाई सीट कहीं भी जा सकती है, तो यह तो बड़ी अजीब सीट है, यानि दस-दस सीटे बीजेपी और टीमसी की क्लियर है, और बाई सीट ऐसे हो कहीं भी जा सकती है रोहिक जी, यह जो एक फीजदी बोर्ट से ग्यारा सीटों का जो आकड़ा है, उसमें आप चार सीटे देखी, वो बड़ी महत्पूर्ण है, क्रिष्णनगर सीट, महुआ मोहित्तर जी की है, सदस्ता खतम हुई उनकी, पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से जीती थी, इस बार भी कंडिडेट हैं, एक फीजदी का अंतर बताया जा रहा है, आसन सोल सीट सद्धन सिनाजी की है, पिछली बार जब उप्चुना हुआ, मार्जिन अच्छा था उनका जीत का, इस बार आप बतारे, एक फीजदी में उनकी सीट जा सकती है, बसीर हाट इसी सीट पर संदेश खाली आता है, और पूरा कांड हुआ है, बसीर हाट सीट से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी, इस बार एक फीजदी कांतर आ गया है, ये जो है ये बड़ा बहुत महत पूर्ण है ये सीटे, जार ग्राम, आपके पस्ची मंगाल में दो ऐसी सीटे हैं, जो आंदोलन की जनक मानी जाती है, भार ग्राम और नंदी ग्राम, भार ग्राम में आप देखिए, बारती जनता पार्टी है, लेकिन वो भी एक फीजदी बोट में कहीं न कहीं फसी हुई दिख रही है, तो ये जो एक फीजदी पड़ सकता है, क्योंकि ये बहुत क्लोस फाइट यहां पर देखने को मिल रही है, यानि बाइस सिटे ऐसी हैं, जो ग्यारा सिटे तीन फिसद और एक फिसद, यानि एक फिसद और तीन फिसद से मेरा मतलब ये है, कि तीन परसेंट का स्विंग ग्यारा सिटों पर किसी की तरफ जा सकती है, एक परसेंट का स्विंग होता, तो ग्यारा सिटे कहीं भी जा सकती है, यानि आंकडा फाइस सिटों का बनता है, प्रभु चावला जी आपके पास आऊंगा उसके बाद, जो हमारे राजनितिक में हमाने उनके पास जाऊंगा, उनसे ये जानने की करेंगे कि ये तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ, सर बताइए, यानि दस-दस सिटे क्लियर हैं और 22 सीट कभी भी कुछ भी हो सकता है, 22 में से 22 कहीं भी जा सकती है, 22 में से 10 कहीं भी जा सकती है, जी प्रभु चावला जी, बहुत बढ़ी जाती है, या उससे आगे जाती है, वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है, बिजे पी के लिए 300 का अकड़ा प्रास का पार करना, कि सौस में आपने दिखा दिया है, महां पर अभी दो स्टेट रहें दिखाएंगे तब देखेंगे, कि यादा गेन महां पर इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर और महारास्टा के जब दिखाएगा पिटारा खुलेगा, वर वेस्ट बंगाल के अंदर जब तक बड़त नहीं होती, मैजोर्टी के उपने कोई क्वेश्चिन ने उठा रहा है, मेरे को लगता है, एक नेता की तरह से नावाद दी गई पश्चिन बंगाल ताय करेगा, प्रभू चावला जी का ये टेक है, बस सीथे केके शर्मा जी के पास आउँगा, केके शर्मा जी क्या कहेंगे सर, ब्लड प्रेशर का क्या हाल है, यह जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है, यानि 10-10 सीटे क्लियर है, लेकिन पश्चिन अंकरा सामने आया, केके शर्मा जी तो 2 सीट क्यों बढ़ रहा है, इसका मतलब यह है कि ममता सरकार के प्रती अंट्य एंक्वन्टे वक्तर है, तभी तो हमको तो सभाविक रूप से कि यह एंटीन की जो एंटीन की फैक्टर है यह अन्य जगहां भी लागू होंगे प्रदेश में अधी कोई एंटीन कंबेंसी फैक्टर क्रेट होता है तो कि एक सीट में नहीं होता है कई सीटों पर अब दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हूं कि अभी बताना चाहते क्योंकि उनको डर है कि अधी हम अपनी बात रख देंगे तो हमारे उपर हमला होगा हमारे घर जला दिये जाएंगे हमारी बहनों महिलाओं के साथ अत्याचार करेंगे कौन करेगा क्या बीजेपी कर सकती है बीजेपी तो वहां कुछ नहीं कर सकती जो भी कर इसके अलावा एक बहुत इंट्रेस्टिक बात एक चीज़ कहता हूं अभी माने प्रभु जी ने एक अच्छी बात कही कि पस्चिम बंगाल का रिजेल्ट ये लिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान्य सत्य समय ये है कि भारती जनता पार्टी प्रदान मंत्री बोदी जी के नेत्युत में 2024 में भाजपात तो सरकार बना ही रही है अपने सायोगी दलों के साथ अब भी सर यह है कि इसमें जो हमारा लक्ष है 370 वो हम कहुंचने के लिए ये सारी ठीक है तो शर्मा जी आनि आपका कहना कि इसलिए वोट पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आसे जो है आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लिये हुए और निर्वाचित लोग तूसरी बात जो अभी एक बात राकेश जी ने कहीं बड़ी इंटेस्टी विशह हो अभी आसन सोल का म और वह वेटती जदी एक परसेंट वोट से फसे हुए जबकि अहलवालिया साहफ की घोश्टना अभी विदीने चार दिन पहले हुई चार-पात दिन पहले और वहां तो शत्रुगन सीना जी एंपी बने बैठे हुए और वो यदि एक परसेंट के में फसे हुए है इसका मतलब आप समझ सकते हैं जैसे कहते हैं ना कि चावल कितना पका है एक दाने से समझ आप इस वात का ध्यान रखेगा शत्रुगन सीना जी अपने ट्रेइनिंग आपी की पार्टी में लिए है तो एक फिसद से ये तीन फिसद में कब आ जा है पांच फिसद में कौन चला जा है इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता बरहाल मैं आपके पास आउंगा तो शिफ खान साब क्या कहेंगे देखे सर तीन फिसद के सु के सकते हैं करती है कई पर तीन प्रतिशात में सघ्जर कढ़ें निस को बारबाल जिकर किया जा तरह है लेकिन में में पहीज़ याँ SU क्राइप का घ्र ministra witnessed पेफ एट और अनी ऊंट तो यह त्रेंड जो है यह दिखा रहा है कि बीजेपी का डाउनफॉल हुआ है और तिर्णमुल को बढ़ोती मिली दूसरी तफ आप देगे कि जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादा लोकल इसूस को लेकर के नहीं थे क्योंकि जब ही लोकल इसूस में बाचीत होगी तो इसमें बिंगौली सेंटीमेंट जागेगा और बिंगौली सेंटीमेंट का जो भूट है वो बीजेपी के तरफ नहीं जाकर के वह जो जो वोट जो है वो इल्टीमेटली तिन मुल्च brighter पड़ेगा और जिसमें अगर कोई ममता बैना जी से डिस्ग्रंटेल्ट वोटास है उनके लिए थर्ड ऑप्शन अवेलेवेल है CPM और Congress को जाकर के वोट देंगे लेकिन वह वोट जो है बीजेपी को जाने वाला नहीं है लेकिन लेकिन तो अशिर खान साब बड़े संखेर म कर सकते हैं कि अपे लगें बगषानाँ फिस्ट का सुइंग उख और एक फिसद का सुइंग कुछ भी तस्वीर सामने ला सЕकता एक प्रिसांट का स्विंग यह आपके उसाब से हैं मैं आपको उटर का परसेंटेजे में उसकी बात में जो वोट परसेंट प्रम का प्रसेंट की चिनाओ के बाद 21 सबुद कर निवे का इंडिन्डमूल में जाते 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 आधे का और वोट B educated को अधिरियरा और की तो मैं उसècesाबाइब तो गट रही है, डवल डिजेट भी क्रॉर्स करेगी या नहीं करेगी, उस पर संकी खड़ा होता है, अठादा तो जो है, वो तो उनीस का अक्डा है, लेकिन अगर आप के पास में यह opinion poll है लेकिन उससे मैं सहमती नहीं रखता ठीक है ठीक है तो जिफ खान साब मैं एक बार पर मीता चकरवर्ती जी के पास चलूँगा मीता चकरवर्ती जी अब जो तस्वीर पूरी फाइनल तस्वीर पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे हैं कॉंग्रेस क परिणाम किसी भी तरफ जा सकता है यानि अपोजिशन की तरफ बें जा सकता आपके तरफ बें जा सकता है क्या कहेंगे आप माल्दा में तो हमें बहुत जादा विश्वास है कि माल्दा दक्षीन में इशा खान चौधरी जीतने वाले हैं वो हमारी existing MP दालूदा के बेते हैं और जैसे मैंने कहा राइगंज बोलिये माल्दा उत्तर बोलिये काफी सारे दुस्तरी सीट्स भी है जहां पर हम लोग काफी उमीद रखते हैं देखें टोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पिंगॉल में विस पिंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए हम लोग यहाँ पर majority impeachment की बात भी नहीं कर रहे हम लोग minority impeachment की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोजगार की बात कर रहे हम लोग price rise की बात कर रहे हम लोग जो रोज का जो daily issues है जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में उनका डेली इशुस के बारे में बात कर रहे हैं, लेफ्ट और कॉंग्रेस के लाइन्स, और मेरे खिलाफ, मेरे हिसाब से, जो लोग के खिलाफ बोर्त देना चाहते हैं, वो लोग, as an alternative, लेफ्ट और कॉंग्रेस लाइन्स को चूस करेंगे, और जो आप दिखा रहे हैं, उस और मोधी फेक्टर क्या दिख रहा है इनांकडों से आपको, पहले भी कहा कि वेस्ट बंगाल दिशा तै करेगा, देश की तरफ जा रहा है, जे, इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर मोधी जी की किती जलती है, मैंने कहा कि वहाँ पर मोधी जी इतने मिनत की है, और मिशाव जाते रहे हैं, तो उनके लिए प्रेस्टीज का सवाल है किस तरह से ममता वेस्ट बंगाल के अंदर उनकी हीट अगर कम होती है, तो एक बड़ा धका बीजेपी की हो सकता है, अगर बन जाती है, तो यह अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है, जी, राकेश शुक्रा साब, क्या कहींगा आप, ममता की लोगप्रेता, मजबूत, संगठन, विपक्षी वोटों का विखराओ, यह तमाम बाते और यह जो पीनियन पोल आ रहा है, क्या कहना आपका, फाइनल कमेंट, संक्षेप में सर, वहाँ पस्षिम मंगाल में दो चेहरे च बाइस सीटे हैं, और यह जो बिलकुल सब की दिल्चस्पी अब इसमें हो गई है, तो यह जो बाइस सीटों का, अगर यह कहा जाए कि सामने तस्वीर कब तक साफ होगी सर, चार तारिक तक इंतजार करना होगा है उससे पहले, रोहित, बत्स, 543 में कुछ और मांग लो, ल लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है, अगर मुकाबरे सब एकतरफाही होने लगे, किसी भी राज्य में गाम भले ही आसान हो, लेकिन लोकतंत्र का वो मज़ा नहीं आता, अच्छी काटे की लड़ाई ये लोकतंत्र के, अच्छे लोकतंत्र के स्वास्त की दिशानी है, उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभी नंदर करता हूँ, अभी बात पश्चिम बंगाल की जहां बीजेपी, संदेश, खाली और CAA जैसे मुद्दों को सियासी धार बना रही है, क्या ये मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुंचाने व मेरे साथ महजूद हैं, तो आईए, सबसे पहले चलते हैं, डेटा सेंटर और देखते हैं, क्या है पश्चिम बंगाल का मूड़। अब जरा बात कर लेते हैं, पश्चिम बंगाल की चुनाब के रहाच से बहुत सरगर्मी वहाँ देखी जाती है, तो पश्चिम बंगाल का आकड़ा किया है, वहाँ का सबसे पहले आपको वोटशेर हम बताते हैं, कि क्या किसके खाते में कितना प्रतीश जाता हुआ देख अब जरा बताते हैं, अन्या के खाते में 6 पीस दी जा सकता है, इसे के साथ EPM के खाते में भी 6 पीस दी वोटशेर जाता दिख रहा है, तो 42 सीटो का वोटशेर के लिहाँ से यह पूरा लेखा जोखा पश्चिम बंगाल का अब जरा, यह कनवर्ट कैसे होता है, सीटो में क टीमसी भी कबजा कर सकती है, दो सीटे कॉंगरस, CPM का खाता खुलता नहीं दिख रहा है और नहीं अन्या के खाते में कुछ जाएगा, लेकिन यहां 2020 देखिए, बराबरी का मामला BJP और टीमसी में दिखाई दे रहा है, कॉंगरस को दो सीटो से ही संतोश करना पड़ेगा और 20 सीटों के साथ यहां पर BJP जीती दिखाई दे रही और 20 ही टीमसी यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है, सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से फिलाल यह इतनी सीटे, BJP और टीमसी, 20 भी सीटे आपस में यहां पर जाती हुई दिखाई रही है, रोई जी दिख रहा है, इस फाइनल ओपिनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ, तमाम एमान मौझूद हैं, भारतीय जरिता पार्टी से केके सर्मा हमारे साथ मौझूद हैं, और कॉंग्रेस से मीता चक्रवरती हमारे साथ मौझूद हैं तो औसीफ खान भी हमारे साथ मौजूद है, प्लिटिकल अइनलेस्ट है, इसके लाब आप प्रभू हुँ जामला जी हमारे साथ मौजूद है, वरिश्पत कर राके शुकला जी भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे, और C. वोटर के फाउंडर यश्वन देश्मुख भी हमार कि प्रतिक्रिया है देखिए ऐसा है ओपेनियन पोल जो आप दिखा रहे हैं मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहें अच्छा दिखा रहें जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे ब बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पोल के दुसाद से यदी मैं समझू तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं इसका मतलब यह हुआ जो मैं समझ पाता हूं एक राजनितिक विद्यार्थी के रूप में कि वहाँ पर भारती जनता पार्टी का जनाधार बढ़ रहा है उस दिशा को इंगित कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा उहां बढ़ रही है अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहाँ पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारेकरता नेता और जिस धरंका हम अपना विशे लेते हैं उस फीडबेक से मैं आसनवित हूं कि इस पार इससे भी कहीं ज्यादा बहुत अच्छी सीटें भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी और निश्चीत तोर से हमारे आकड़े को जो हम हम सुचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी और 400 सीट हम उस आकड़े तक अमर जाएगे कि कि शर्मा जी आपका कहना है कि यह तस्वीर और बदलेगी आपका कहना है 20 से उपर भारती जनता पार्टी जाएगे अमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौझूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब टीमसी को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिख रहा है क्या कहेंगे आप और बीजेपी कहरे है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बलकि से कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें, 2021 की राज्य सुभा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़ाद दिखाया जा रहा था बीजेपी को, कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है, वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में, लेकिन जब नतीजा आया, तो सारे लोग शौक हैं, और जो लहर ममता बैन मेरे हिसाब से जो 2019 के जो आकड़े है, उससे काफी नीचे किरने वाला है, आप कंपेर करें के 2019 में ये देखा गया था, कि तिर्नमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को जॉइन कर रहे था, वो जैनवरी महने से स्टार्ट हो गया था, लेकिन अभी आप देख सीट में कैंडिडेट भी नहीं दिये, तो ये बढ़ख कहां से ये ले करके आएंगे, क्यों नहीं है, अभी तक डामउन आप सीट में कैंडिडेट दिया गया है, वीजेपी कि आपका कहना है कि भारतिये जड़ेता पार्टिये भी प्रत्याश्री भी नहीं दे पाई और बावजू तो किस आधार पर बढ़त का दावा करें, केके शर्मजी आपके पास आता हूं, लेकिन उससे पहले कॉंग्रेस के प्रतिक्रिया ले ले लेते हैं, मीता चकरवर्ती हमारे साथ है, मीता जी क्या कहेंगे आप, दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्ती हुई देख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बार्शो, हापी बिंगॉली न्यू येर और पश्च्चीम बंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी जो है, वो हम लोग सीट इजास्मन करके, एक इक एलाइंस करके, हम लोग की चुनाव लर रहे है ये बात तै है कि पश्टीम बंगाल में टीमसी के खिलाफ एंटी इंकंबंसी तो है पर पश्टीम बंगाल के लोग है वो काफी लिबरल और सेकूलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्ब की तरह वो बीजेपी के ओर जाएंगे में इस सर्वे के रिजाल के साथ बिल्कुली समयत नहीं हूँ मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है माल्दा और मुर्शिदाबाद में साउत माल्दा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाए हो आप लोग और बहरंपूर में अधिरंजन चोधरी जो हमारी लीडर ऑफ लुक्षा भाभी थे वो लीड कर रहे है यह इस फाइफ ताम संपी फ्रम देर पर साथ हमारी इंटर्नल सर्वे बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तामावदा में जो अधिन अलम है वो हमारी एका है और काफी सारे जगा में हमारी और कानिदेट जिसके साथ हम लोग सीच्छास्मन करके लग रहे हैं वो काफी जगा लेफ्ट के लिए जादुपूर में और सलीम साब जो की मुशिताबाद से लग रहे हैं मिता चक्रमर्ती जी मैं आपको रोकूँगा आपके पास दोबारा लोटते हैं एक बार देख लेते हैं पूरे बंगाल की तस्वीर क्या बनती है क्योंकि एक एक सीट का हम सर्वे दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने अब आपको दिखाते हैं क्या बड़ी तस्वीर निकल कर सामने आ रही है पश्चिम बंगाल की 42 सीट की क्या स्थिती है यह दिखे यह पश्चिम बंगाल के तमाम 42 सीट है और इन सीटों पर 2024 के चुना में क्या कुछ होने वाला है वो तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप यह देख सकते हैं टीमसी 20, बीजेपी 20 और कॉंग्रेस 2 यानि बहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटों पर टीमसी यानि आप यह देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखाया बीरभूम, दमदम, ज उस्तर, मुर्शिदाबाद और उलुबेरिया यह दो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहां पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनिन पोल के मुताबिक और भारतिये जनिता पार्टी के अगर बात करें वो 20 सीटे को अने आए मैं वो भी आपको दिखा दूँ देखिए अलिपुर्द्वार, बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपुर, हुगली, जारगा, मालदा उत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या, इसके अलाबा बर्धमान, दुर्गापूर, कूच, बिहार, और बलूर घाट, बैरकपूर, दार्जलि हुई, देख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, कांटे की टकर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है, पश्चिम बंगाल में, और वो तस्वीर क्या बनती है, देखिए मैं आप को बता दू, बड़ा रोचक के आंकड़ा है, यश्वन देशमुक जी हमारे साथ मौजूद है, सी वोटर के फाउंडर, उनसे इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंगे, 11 सीट ऐसी है, जा 3 फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो 11 स कुछ और कर सकता है, घाटल, और यह सीट है, इसके रावा मालदा दक्षिन, एक एक करके आपको बताऊंगा, लेकिन यश्वन देशमुक जी से मेरा आगर है, यश्वन जी मैं चाहूंग अगर आप आजाएं, यहां आकर दर्शकों से हम लोग बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि यह अंकरा बड़ा दिल्चस्प है, 20-20 सीट अभी आप दिखा रहे हैं, 20 सीट टीमसी, 20 सीट बीजेपी और दो सीट कॉंगरिस, लेकिन यह 11 सीट ऐसी हैं, जहाँ तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहां से शुरुआत करते हैं, बा पांच फीजदी से कम है दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी राज्य भारत के हैं, जीतने वाला जो भी है वो एक तरफा जीत रहा है, चाहे इदर जीते या उदर जीते, क्योंकि उनके बीच का फासला पांच फीजदी ही नहीं, डबल डीट में दस-दस फीजदी है, उससे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम दरसल आज की तारीक में ट्रेकर हमारा बोल ला है, अगर पूरे भारत में सबसे ज्यादा काटे का मुकाबला कहीं हो रहा है, तो वो पश्चिम बंगाल और महराश इंदो राजिमारा, पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया तीन फीज़दी से कम के स्विंग के उपर ये फिलिप कर सकती है यानि ये शुन जी मैं आपको रोक रहा हूँ यानि अभी हम 20-20 दिखा रहे हैं ये जो सीट दिखा रहे है बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घा ये यहाँ पर बीजेपी आगे है लेकिन 3 फिसद का अंतर है यानि 25 टीमसी भी हो सकती है बीजेपी भी हो सकती है यारी यहाँ से अगर 3 फिसदी का ग्राफ स्विंग बीजेपी से टीमसी की होर हो जाता है इन सीटों पर फलिप हो जाएंगी टीमसी का ग्राफ 25 हो जाएगा, बीजेपी का बीजेपी का जाएगा, पंदर हो जाएगा लेकिन उल्टा भी हो सकता है यहां से प्रधानमंत्री मोधी का कैम्पेंग यह अगर सर चड़ता है आगे बढ़ता है तो और तीन फिस्दी का स्विंग बीजेपी के पक्ष में हो जाता है तो इसका मतलब यह साफ होगा कि वो पांस सीटें जो आप यहां पर हरी दिख रही है अभी टीमसी के पक्ष में वो फ्लिप करके भगवा भी हो सकती है प्रभु जाबला जी आपका रियक्शन इससे परद कि मैं डेटा के ऊपर जाओं मैं यह बात से देखना चाता है यह बड़ा सपच्छ दिखाई देरा कि वेस्ट बंगाल के अंदर लगबख 47 साल के बाद एक नेशनल पार्टी आल्टरनेटिव बढ़के सामने आ रही है पिछले पंदरा सालों से टी-े-म-सी पहाँ पर आई है उससे पहले पच्छित साल से उपर सी-पियाम ने राज किया था तो कॉंग्रेस जैसे जैसे मार्जिलाइज होती चलिया रही हो ही दिखाई दे रहा है सारे प्रदेशों के अंदर जहां-जहां कॉंग्रेस खतम होटी जाती है उसका रेप्लेस्मेंट ज्यादातर बीजेपी बन रही है और वेस्ट पंगाल को पिछले दस सालों से बीजेपी ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था कि वह तो फटलेटिक ग्राउंड है महाँ पर एक तो पोलेरेशी भी हो सकता है दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है और दूसरा वहाँ पर बट रहा है CPM और कॉंगरेस तरफ हो गई है तो जो दिखाई दे रहा हुँ इस पास है कि जो स्पेस्विकेट कर रहा है अभी कॉंगरेसी पर होता है बोल ली थी कि नहीं हो सकता है मेरे को लगता है कि alternative वहाँ पर कॉंगरेस का जो आप करें सिब लिबरर और सेकुलर महाँ पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो है पाकिस्टी वहाँ पर जब डेवलप ज्यादा हो रहा है मुदी जी की वज़ए भी हो सकता है और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी आलागि बागी स्टेट के पास हैं वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी बोधी की वज़ए से अग्रेशन की वज़ए से और टी एमसी की अपनी एक पॉलिटिक्स है जो नेरो हो गई है तो इशू क्या बनाया उन्हें ने वहाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा वहाँ पर करॉप्शन का जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टी एमसी की निताओं को अरेस्ट किया उनको टार्गेट करके वहाँ पर एक करॉप्शन, कमिनलिजम और नैशनलिजम का कमिनिशन बना करके बीजेपिन या अल्टरेनिटिव बनाया है मेरे को अभी भी लगता है कि वोट परसंटेज जो है चार परसंट का फरक है लगबाग इतके अंदर तो मेरे को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है कि ऐसी स्टेट के अंदर टी-एम-सी के खिलाफ अपना ऑल्टरेनिटिव बन करके आना ये एक बीजेपी के लिए बड़ी विक्टिये कितनी सीटे हैं कि कुछ बहुत सूतियों पर नहीं बढ़ प्रता प्रतु वेस्ट पंगाल के अंदर फ्यूजर क्या देखते हैं अल्टरिनिटी टू टी-एम-सी ये बीजेपी है ये स्टेफ पश्ट हो जाए है जी ये एक बात के वाली आयट करना चाहूंगा जो प्रभु जी ने बोली इनकी ही बात को मैं आगे और बढ़ाते हुए कि इसके लिए पश्टिममंगाल के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है जो विपक्ष के वोटर की जहां बात हो रही है जैसे कॉंग्रेस के प्रवक्ता सेकर आप पूछें कि आखिर पश्टिमंगाल में उचनाव किसके खिलाफ लड़ रही है वो भाजपा के खिलाफ लड़ र आप्वाजी आप दिया के अलाइन्स के अंदर सेम यही सवाल अप लेट ऊपने पडिखाएं की नहीं बन पार ही है प्रभुचावलाजी का है रखेश शुकला साब क्या कहिंगा आप कांटे की टकर यानि 20-20 है यह 25 हो सकता है मामला 20 बीज आ सकता है जो इपी आंकड़ा दिखा रहा है देखे वहां पे तीन तरह का बोटर है एक मुस्लिम एक हिंदू एक बंगाली बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि वह अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा है अब जो आपका आंकड़ा बोटा परसंटेज का रहा है वह 1924 में कोई बहुत बड़ा फरक नहीं आ रहा है उन्हीं इसका पैटर नहीं है फिर जो आप सीट का बता रहे कि यह पांच सीटे उलट प्लट यह दस सीटे उलट प्लट हो सकती है तो तरमूल के साथ 15% बोट ऐसा है जिसको या तो आप हिंदू कहेंगे या बंगाली जनता पार्टी की तरफ तो जो आप 25 सीटों का और एसवन जी भी बोल रहे है प्रभू जी भी ने जो कहा है तो पांच परसंट बोट जो है वो एदी कहना चाहिए करमूल से नीचे आया यानि 40 के आसपास यह पहुंचा परसंट एक जो आप मान के तरिए भारती जनता पा सीर करना थोड़ा कठी नहीं बढ़ा था यह राकेश जी का कहना है एक और फिर आगे बढ़ते हैं यह तो हमने तीन प्रसंट के स्विंग के सिति दिखाई एक और दिल्चस पांकड़ा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है और देखिए अब वो तस्वीर में आपके स देखिए ग्यारा सीटे ऐसी है पश्चिम बंगाल में एक फिसद का स्विंग होता है तो भी तस्वीर बदल सकती है यह बड़ा दिल्चस्प हो जाता है एक और फिर से मैं यह श्वन देश्मुक्जी को बिलाऊंगा यह बताईए इक में चाहूंगा यहां पर आईए आप उल्जन है इस उल्जन को भी दूर करिए रोहित इसमें कोई उल्जन नहीं है जे मैं बहुत सिंपल पोल्स्टर हूं बहुत इमानदारी से अपने दर्शकों को अपनी बार बताता हूं जे यह एक फीजदी के आकड़े वाली जो सीटें हैं दर्शकों इस पर इस समय ब्रह रहार जीत का आकलन अंतिम कप जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जून को उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फ्लिप करती रहेंगी एक एक वोटिंग में एक बड़ा हैं सवाल यह श्वन जी एक प्रसेंट का स्विंग 11 सीट तो यह आगरा 20 में किसी में अगर 11 एड होगे तो 31 32 भी पहुंच सकता है कोई कनफ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है पश्चिम बंगाल में काटे की रडाई केवल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लॉगर हैट्स में है ममता बेनरजी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लडने का फैसला किया क्योंकि मैं जब आकड़े देखता हूं रोई तो इसने एक बात बहुत समझ में आती है कि एंटी ममता प्लैंक पे या कॉंग्रेस और लेफ्ट का ये बचा-कुचा वोट बीजेपी की और फर्दर बोलराइजेशन में शिफ्ट होता है जी बैशुन्दा आपको रोकूंगा प्रभु जी क्या कहेंगे आप ये जो तस्वीर बनके सामने आरे ये पस्चिम बंगाल की ये तो एक परसंट के स्विंग का मामला तो कोई भी तीस तक भी पहुंच सकता है बाइस अगर एक तरफ चली गई तो बीजेपी का आकड़ा 20 है ना बाइस इसको जोड़ दिया जा है अलाकि उसके जुड़ी होंगी ये उसमें से आधी सीट है आधी सीट है तो हाँ आपका कहना सही कि 10 सीट भी हो सकता है बिल्कुल सही कह रहे है ये तो बड़ा इंट्रेस्टिंग इनर जो कहा है कि काटेमान जी पहले का की है एकडम स्पेस जो बन रहा है कि अगर एंटी इंकंबंसी वोट देना तो किसको देना है या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनकर सी टी एमसी को चुनेंगे कॉंग्रेस पार्टी मार्जिलाई होती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता है फिर मार्जिलाई है हाले कि लेफ्ट और कॉंग्रेस मिल करके लिब्रल सो कॉल्ड वोट यू है बंगाली वोट है ये बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 की फेवर में हो एक बार जल्दी से मैं आपको एक बार फिर से यह सीटे बता देता हूं जिन सीटों पर आप सब लोग नजर रखेगा जो भी लोग राजनीती में दिल्चस्पी रखते हैं देखें दम दम कृष्णा नगर बारा साथ ये टीमसी के यहां टीमसी को बढ़त है लेकिन एक फिसद की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारतिये जरता पार्टी लेकिन एक फिसद से आगे इसमें भी कभी भी कुछ भी हो सकता है आसन सोल इसके लाबा जार ग्राम बर्दमान दुरगापूर ये बीजेपी के लिए भी हो सकती है और टीमसी के लिए अच्छी ख़बर भी आ सकती है वैसे उल्टा भी है इसके लाबा बैरकपूर और बशीर हाट ये वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल ये जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही और अभी प्रभु जी ने भी कहा यानि द तो ये जो स्थिती बन रही है और ये जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो यह तो ऐसा लग रहा है जो इतने क्लोज मुकाबले में आप लड़ रहे होते हैं तो हमेशआ अपने लिए अच्छा ही सोचते हैं नंबर इक बात मैं जिकर जरूर करूंगा जिस और पश्ची मंगाल में पॉलिटिकल वॉयलेंस की बड़ी पुरानी हिस्ट्री रही है नमबर एक बार उस वॉयलेंस के चक्कर में वहाँ पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी ज्यादा सबसे ज्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो यह न सबूत होगा और टर्नाउट सही होगा तो नतीजे क्या हैंगे वो अलग तरीके से डिफाइन होंगे इसलिए साथ फेजेज में पश्चिम बंगाल का यह जो तीन तीन चार चार सीट वाला मसला है न यह अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उ कि आज एश्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुड़ता पैना लेकिन इनके कुड़ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है मैं पहले ही क्लियर कर दूँ ठीक है न एश्वन जी बिलकुल ठीक है और साथ में जितने भी हमारे सुधी दर्शक हैं ABP के मैं चाहूंगा क कि इन सीटों के ऊपर ना केवल अभी से निगाह रखिए अगबार पढ़ते हैं तो निगाह रखिए और काउंटिंग वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामनी दे रहा हूं कि ये सीटे वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इध अब दिल्चस्प आंकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो अपिनियन पोल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारतिये जरुदा पार्टी 20 सीट टीमसी दो सीट कॉंग्रेस लेकिन ये 10 सीटें अगर किसी तरह भी जाती है यानि 11 सीटें 10 से 11 सीट तो 30 से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है कि 543 में से 129 सीटों का उपिनियन पोल सामने आ चुका है जिसमें एंडिये 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठ बंधन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिय कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 TMC, 20 भारतिय जुरता पार्टी और दो सीट कॉंग्रेस को मिलती हुई दिख रही है तमाम महमान आवारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं ए उसके बाद बड़ी दिल्चस्प चर्चरम करने वाले हैं देखिए तीन फिसद का स्विंग 11 सीटे ऐसी हैं जहां पर तीन प्रतिशत वोट इधर से उधर हुआ तो ये सीटें कहीं भी जा सकती हैं ये वो तमाम सीटे हैं पांकुरा, बीरभूम, घाटल, बर्दमानपुर और हुगली, मालदा दक्षिन, राइगंज, कूच बिहार, मतुरापूर, जादपूर और बलूर घाट ये वो 11 सीटे हैं जहां 3 फिसद का स्विंग अगर होता है तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती हैं अब और आगे दिखाता हूँ आपको और 11 सीटे हैं से जहां 1 फिस के मार्जन से आगे है और इसके लाबा पुरूलिया, मिशनुपूर, जारग्राम, मर्दमान, दुर्गापूर, बैरकपूर, यहां पर भारतिय जनता पार्टी एक फिसद से आगया है अब बड़ा दिल्चस्पाग सवाल ये उठ रहा है कि अभी 20 सीट मिलने का अनुमान ह लेकिन 22 सीट ऐसी है यानि 11 सीट ऐसी है जहां 3 फिसद का स्विंग पे कुछ भी हो सकता है और 11 सीट ऐसी है जहां 1 फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है इश्वन जी यही स्थिती है यानि 22 सीटों की अभी 20 सीटों की तस्वीर साफ है मैं बहुत इमांदारी से अपने दर्शकों को मैंने वहां पे खड़े होके बुला और मैं यहां बैट करके दुबारा बोला हूँ यह 22 सीटें ऐसी हैं जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये परम ज्यानी छोड़िये ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे तो वो भी आपसे यही कहेंगे रोहित बच्चा कुछ और वरदार मांग लो इन 22 सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो इसलिए जो मुझसे नहीं हो सकता मैं वहाँ पे हाथ जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे में जिन आकड़ों में जहां पर जो दिख रहा है हमने वो एबीपी पे परोसा और एक बात और हम कहना चाहिंग रोहित हमारा ही यह चैनल था हमारा ही सर्वेक्शन था जिसने 2019 में पहली बार 18 सीट बीजेपी के लिए प्रोजेक्ट की थी कोई यकीन करने वाला उस समय नहीं था हमारा ही ट्रेकर यहां पर एबीपी पे अकेले हम लोग थे एबीपी न्यूज और सी वोटर जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रेकर चला के बोला कि ममदा दीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है बीजेपी नंबर दो पहुँच रही है लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुचा है सदस्ता खतम हुई उनकी पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से जीती थी इस बार भी कंडिडेट हैं एक फिस्दी का अंतर बताया जा रहा है आसन सोल सीट सद्धन सिना जी की है पिछली बार जब उप चुना हुआ मार्जिन अच्छा था उनका जीत का इस ब संदेश खाली आता है पूरा कांड़ हुआ है बसीर हार सीर्ष से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी इस बार एक फिस्दी का अंतर आ गया है यह जो है यह बड़ा बहुत महत्पूर्ण है यह सीटे जार ग्राम आपके पस्चिन मंगाल म जनक मानी जाती है भार ग्राम और नंदी ग्राम जार ग्राम में आप देखिए बारती जन्ता पार्टी है लेकिन वो भी एक फिस्दी बोट में कही न कि दिल्चस्पी बढ़ी उनका भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है क्योंकि यह बहुत क्लोस फाइट यहां पर देखने को मिल रही है यानि 22 सिटे ऐसी है जो 11 सिटे 3 फिसद और 11 सिटे 1 फिसद यानि 1 फिसद और 3 फिसद से मेरा मतलब यह है कि 3% का स्विंग 11 सिटों पर किस करेंगे कि यह तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ सर बताइए यानि 10-10 सिटे क्लियर है और 22 सिट कभी भी कुछ भी हो सकता है 22 में से 22 कहीं भी जा सकती है 22 में से 10 कहीं भी जा सकती है जी प्रहुचाबला जी बहुत बढ़ी इंपोर्टन सिटी एक ब वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है बीजेपी के लिए 300 का अकड़ा प्रास का पार करना कि सौस में आपने दिखा दिया महां पर अभी दो स्टेट रहें दिखाएंगे तब देखेंगे कि यादा गेन महां पर दिखाए नहीं रहा है पर कि लिए वेस्ट 306 से उपर आना उनके लिए उनकी प्रेशिज का सवाल है वेस्ट बंगाल डिसाइड करेगा कि वो 306 से उपर जाते हैं के नहीं जाते हैं यह सीटे क्लियर है लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी है जिन में से 11 सीट 3 फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा सकती है और 11 सीट ऐसी है जो 1 फिसद के स्विंग के साथ कहीं भी जा सकती है सर आपका रियक्शन अब जो ये पूरा आंकरा सामने आया के कि शर्मा जी रोहिज जी तीन जो है बिद्वान विश्लेशक के हां पर बहुत वन्भवी विश्लेशक बैठे हैं मैं उनके समझ दो तीन बातें रखवा हूं और उनसे पिक्षा भी करूँगा कि इस पर जदू बिचार रखें देखिए हम पिछली बार 18 सीट में थे इस बार आप मैं इसका मतलब यह हुआ कि दो सीट हम बढ़ रहे हैं तो दो सीट क्यों बढ़ रहे हैं इसका मतलब यह है कि ममता सरकार के प्रती एंटी एंटी इंकमब्हेंसी फेक्टर है तब ही तो हमको दो सीट की बढ़त मिल रही है इसका मतलब की ममता सरकार के पूसी वहाँ पर जब क्योंकि यह देखिए विधान सभा और लोग सभा के चुनावाला लोग प्रेक्टर पर होते हैं यह सब लोग मानते हैं तो पिछली बार 18 से लेके 20 के तो मतलब ममता के अगें क्योंकि प्रदेश में अधी कोई एंटी इंकमबेंसी फेक्टर क्लियेट होता है तो कि एक सीट में नहीं होता है कई सीटों पर अब दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हूं कि अभी अस्वन जी ने बहुत इंटेस्टिंग बात बताई कि पस्चिम मंगाल के अंदर ऐसा रा सकती है कि ग मेलाओं के साथ अत्याशार करेंगे कौन करेंगा क्या बीजेपी कर सकती है बीजेपी तो हो कुछ नहीं कर सकती है जो भी करेगा तो टींची की की ऑनीश्시면राने है और तेमसी वालों के यहां पर इस तारह के जो है गंड्गी करना है इसलिए वह डर से नहीं ब कि पस्चिम बंगाल का रिजल्ट ये लिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान इस तिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रणान मंत्री बोधी जी के नेत्वित में 2024 में भाजपात्व सरकार बना ही रही है अपने सायोगी दल सब्सक्राइब करें कि अपने सब्सक्राइब करें जो है आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लिये हुए और निर्वाचित लोग तूसरी बात जो अभी एक बात राकेश जी ने कहीं बड़ी इंटेस्टिट विशह हो भी आसन सोल का में एक ही उधारण देता हूं विश शत्रुगन सीना मैं समझता हूं कि तिमूल कांग्रेस के टाप चार फंच जो विद्वार उसमें प्रमुक हैं सबसे फेमस और वो वेक्ति यदि एक परसेंट वोट से फसे हुए जबकि अहलवालिया साहब की घोश्टना अभी विदी ने चार दिन पहले हुई चार पात पहले और वहां तो शत्रुगन सीना जी एंपी बने बैठे हुए और वो यदि एक परसेंट के में फसे हुए है इसका मतलब आप समझ सकते हैं जैसे कहते हैं कि चावल कितना पका है एक दाने से समझ लागा है इस बात का ध्यान रखेगा शत्रुगन सीना जी ने ट्रेनिं तो एसे में तस्वीर कहीं भी जा सकती है सुई का कांटा कहीं भी घूम सकता है जी हमेंने देखा कि आपने दिखाया है कुछ सीटे एक परतिशत में स्विंग कर सकती है कहीं परतिशत में स्विंग कर सकती है देगे 2019 को बार बार जिकर किया जा रहा है लेकिन 2019 के बाद 2021 मे स्टेट इलेक्षन हुए फिर उसके बाद हाल में 2023 में पंचायत इलेक्षन भी वे और इन इलेक्षन में इन इलेक्षन में देखा ये गया कि वोट शेयर जो है वो बीजेपी का घाटा है और तिननमुल का बढ़ाया वह 48% वोट शेयर 2021 में था और पंचायत में वो जो पोलि जब आप देखें के जब 2019 में जब कैमपेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादा लोकल इशूज को लेकर के नहीं थे क्योंकि जब ही लोकल इशूज में बातचीत होगी तो इसमें बिंगॉली सेंटिमेंट जागेगा और बिंगॉली सेंटिमेंट का जो वोट है वो बीजेपी के तरफ नहीं जाकर के तरफ से देखी जाती है वो जो वोट जो है वो अल्टीमेटली तिन्दमुल को ही पड़ेगा और जिसमें अगर कोई ममता बैनाजी से से डिस्गरंटेट वोट असे उनके लिए थर्ड आंकड़ा 11-11 सीटों का 22 सीट ऐसे बनती है वहाँ पर तो कोई दावा नहीं कर सकता अगर हम आंकड़ों की बात करें कि वो तो तस्वीर किसी की तरफ पर जा सकते है ठीक है यह आप दावा कर सकते हैं कि ममता जी को मिलेंगी बीजेपी वाले यह दावा कर सकते हैं उन्हें मैं आपको voter का परसेंटगे में लिदे हैं लिदे दोजार एकीस में जो वोट परसेंटेज目前गेंड परментश माला एकीस में तिर्नमूल का वोट शेज dynasty और बढ़ा है 124 00.0. pronounce तो मैं उसकी बात कर रहा हूं कि वोटिंग आकड़े की अगर हम बात करें तोस आकड़ा जो तो लोगों ने वोट किया है जो वोटिंग पैटन है उस हिसाब से तो बीजेपी के सीट घट रही है डवल डिजेट भी करेगी या नहीं करेगी उस पर प्रसंची खड़ा होता है ऐथारा तो जो है वह तो 19 जो है प्लता है तो उससे तो बिजेपी कहीं पर दो जो पॉरी फाइनल तस्वीर पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे हैं एक सीट आपकी मालदा दक्षिन वो तीन फिसद के स्विंग वाली स्थिति में है यानि अगर 3% का swing होता है तो माल्डा दक्षिन का परिणाम किसी भी तरफ जा सकता यानि opposition की तरफ जा सकता आपकी तरफ जा सकता है क्या कहेंगा देखे माल्डा दक्षिन में इश्चा खान चोधरी दीतने वाले हैं वो हमारी existing MP दालूदा के वेते है और जैसे मैंने कहा राय गंज बोलिये, माल्दा उत्तर बोलिये, काफी सारे दुस्ते सीट्स भी है जहां पर हम लोग काफी उमीद रखते है तोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पिंगॉल में, विस पिंगॉल कि लोगों को वो नहीं चाहिए हम लोग कि हाँ पर majority को चूज करेंगे और जो आप दिखा रहे उसे काफी जादा वोट शेर हमें मिलने वाला है ठीक है अब वक्त कमेंबरे इस फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा प्रभु जावला जी सबसे पहले आपके पास हूँगा संशेप में जवाब चाहूँगा सर क्या कहेंगे आप यह संदेश खाली और मोधी फेक्टर क्या दिख रहा है नांकडों से आपको पहले भी कहा कि वेस्ट बंगाल दिशा तै करेगा देश की तरफ जा रहा है जे इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर मोधी जी की किती जलती है नहीं कहा कि वहाँ पर मोधी जी नितने मिनत की है और मिशाव वाँ जाते रहे हैं तो उनके लिए प्रेस्टीज का सवाल है किस अगर कम होती है ते एक बड़ा धका बीजेपी की हो सकता है अगर बन जाती है ते अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है जी राकेश शुकला साब क्या कहेंगे आप ममता की लोगप्रेता मजबूत संगठन विपक्षी वोटों का विखराओ ये तमाम बाते और ये जो पीनिन पोल आ रहा है क्या कहना आपका फाइनल कमेंट संक्षेप में सर वहाँ पस्चिम मंगाल में दो चेहरे चुनाओ लड़ रहे हैं ममता बनर जी और नरेन मोदी जी जहां तक बिकल्प की बात की जा रही है तो जिस तरह केरल में भारती जनता पार्टी बिकल्प नहीं बढ़ी उसी तरह पस्चिम मंगाल में लेफ्ट और कॉंग्रेस भी ब अब तक साफ होगी सर चार तारिक तक इंतजार करना होगा या उससे पहले रोहित बत्स है पास सो तिरालिस में कुछ और मांग लो लेकिन ये बाई सीठे ना मांगो बाकी सब अपनी जगा तीक है आनन्द आएगा देखिए लोकतंत्र में अच्छी काटे की टक्कर हो ये या सर्वे करने वाले के लिए कठनाई का सबब जरूर है लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है अगर मुकाबरे सब इकतरफाही होने लगे किसी भी राज्य में गाम भले ही आसान हो लेकिन लोकतंत्र का वो मजा नहीं आता अच्छी काटे की लडाई ये लोकतंत्र क ये स्वास्त की दिशानी है उस लिहाज से पश्शिम बंगाल की जंता का मैं अभिनेंदर करते हूँ अभी बात पश्चिम बंगाल की जहाँ बीजेपी संदेश खाली और CAA जैसे मुद्दों को सियासी धार बना रही है क्या ये मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुंचाने वाले है या फिर ममता बैनर जी की लोग फ्रियता के आगे बीजेपी का हर दाओ धराशाई हो जाएगा या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है यहां राज जुनेतिक मेहमानों के साथ प्लिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद है तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड तो 24 के चुनाव से पहले यह सर्वे आपको यह बता रहा है लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं कि मूड क्या है जनता का आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसके बारे में जनता क्या कह है एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख रहे हैं इन आकडों के जरी बताने की कोशिश की कहा चुनावी बाहर बयार किस तरीके से चल रही है अब जरा बात कर लेते हैं पश्यम बंगाल की चुनाव के लियाद से बहुत सरगर्मी वहां देखी जाती है तो इस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लगज़ के जाएगा चुनामू से ठीक पहले यह ताजा सर्वे है जिसमें यह निकल कर सामने आ रहा है तो 40 सीटों में से 20 सीटे बीजेपी को जा सकती है 20 सीटों पर टीमसी भी कबजा कर सकती है दो सीटे कॉंगरस सीपीम का खाता खुलता नहीं दिख रहा है और नहीं अन्य के खाते मे और 20 ही टीमसी यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मुताबिक 42 सीटों में से फिलाल ये इतनी सीटे बीजेपी और टीमसी 20 सीटे आपस में यहाँ पर जाती हुई दिखाई दे रही है रोई जी बनकुल शिरेंद तो इस वक्त की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो इविपी न्यूज सी वोटर का फाइनल ओपिनियन पोल पश्चिम बंगाल का आपके सामने पश्चिम बंगाल में टीमसी बीजेपी में कड़ी टककर इस पोल के मताबिक देखन पॉल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त और हमारे साथ तमाम मेहमान मौझूद है भारतीय जर्टा पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद है और कॉंग्रेस से मीता चक्रवर्ती हमारे साथ मौझूद है तौसीफ खान भी हमारे साथ सबसे पहली प्रतिक्रिया केके शर्मा जी क्या कहेंगे दो सीट का फाइदा आपको होता हुआ दिख रहा है 2024 में पिछली बार 18 इस बार 20 सीट क्या कहना आपकी प्रतिक्रिया देखिए ऐसा है ओपेनियन पॉल जो आप दिखा रहे हैं मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहे हैं अच्छा दिखा रहे हैं जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पॉल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिखा दिखाती है कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पॉल के निसाथ स्यदी में समझो तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारकर सार नेता और जिस धरंका हम अपना विशे लेते हैं उस फिडबेक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं ज़्यादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी कि आपका कहना 20 से उपर भारती जनता पार्टी जाएगी हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौझूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब कार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर जी का जो पब्लिक में बंगाल की जनता में जो उनकी पॉपिलरिटी है वो आज भी कायम है तो किस तरीके से यह आगडा आपने बिलकुल अपना एक सर्वे किय है आप सर्वे के हिसाब से यह आख़ा आ रहा लेकिन मैं इस से सहमती नहीं रखता मेरे हिसाब से जो 2019 के जो आकड़े है उससे काफी नीचे गिरने वाला है आप कंपर करें के 2019 में यह देखा गया था कि ति नमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को जॉइन कर में candidate भी नहीं दिये और उसके बावजूद किस आधार पर बढ़त का दावा करें के के शर्मज आपके पास आता हूं लेकिन उससे पहले कॉंग्रेस के प्रतिक्रिया ले लेते हैं मीता चक्रवर्ती हमारे साथ है मीता जी क्या कहेंगे आप दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्ति हुई दिख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बार्शो एपी बिंगॉली न्यू यर और पश्टी मंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी जो है वो हम लोग सीट अजास्मन करके एक अलाइंस करके हम लोग की चुनाव लग रहे है ये बात तै है कि पश्टी मंगाल में टीमसी के खिलाफ एंटी इंकंबंसी तो है पर पश्टी मंगाल के लोग है वो काफी लिबरल और सेकूलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्प की तरह वो बीजेपी के और जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिलकुली समयत नहीं हूँ मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है माल्दा और मुर्शिदाबाद में साउथ माल्दा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाए हो आप लो और बहरंपूर में अधिरांजन चोधरी जो हमारी लीडर आप लोक्षा बाभी थे वो लीड कर रहे हैं ये इस फाइ उलड़ेंजन जो में आपको रोकूँगा आपके पास दोबारा लौटते एक बार देख लेते हैं पूरे बंगाल कि तस्वीर क्या बंती है क्योंकि एक एक सीट का सेट का हम सर्वेज़ दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने अब आपको दिखाते हैं क्या बड़ी तस्व मंगाल के तमाम 42 सीटे हैं और इन सीटों पर 2024 के चुना में क्या कुछ होने वाला है वो तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप यह देख सकते हैं TMC 20, BJP 20 और Congress 2 यानि बहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर Congress आगे इस वक दिख रही है इसके लाबा 20 सीटों पर TMC यानि आप यह देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखा है बीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष्णा नगर, जैनगर, घाटल, बारासाथ, आसन सोल, वर्दमान पूर्व, बोलपूर, हावडा, मतुरापूर, श्रीरामपूर, कोलकाता दक्षिन, जावतपूर, बशीरहाड, डायमंड हारबर, कोलकाता उत्तर, मुर्शिदाबा और उलुबेरिया, ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं, जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है, उपिनियन पूल के मुताबिक, और भारतिये जरिता पार्टी के अगर बात करें, वो 20 सीटे कौने आए, मैं वो भी आपको दिखा दूँ, द दारजलिंग, मिदनापोर, तामलोक और जलपाई गुडी और बनगाओं, ये वो सीटे हैं, जहाँ पर भारतिये जरिता पार्टी बढ़त बनाती हुई दिख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, कांटे की टक्कर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में, और वो तस्वीर क्या बनती है, देखिए मैं आपको बता दू, बड़ा रोचक ये आंकडा है, ये श्वन देशमुक जी हमारे साथ मौजूद है, सी वोटर के फाउंडर, उ यानि यहाँ पर भारतिय जन्रता पार्टी आगे दिख रही है इस वक्त, लेकिन तीन फिसद का अगर स्विंग होता तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, बीरभूम इसी तरह की सीट है, टीमसी आगे है, लेकिन यहाँ भी तीन फिसद कुछ और कर सकता है, घातल, और यह सी सीट अभी आप दिखा रहे हैं, बी सीट टीमसी, बी सीट बी जेपी और दो सीट कॉंगरिस, लेकिन यह ग्यारा सीट ऐसी हैं, जहाँ तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहाँ से शुरुआत करता है, बांकुरा से, देखे, पहली बात तो यह कि जब दरशे को बताना बहुत जबूरी है कि पश्चिम, बंगाल और महराश्च हमारे इस पूरे आकलन में यही दो एक ऐसे राज्य हैं रोहित, जहां पर हार जीत का अंतर पांच फीजदी से कम है दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी राज्य भारत के हैं, जीतने वाला ज उस तरफा जीत रहा है चाहिए इधर जीते या उदर जीते क्योंकि उनके बीच का फासला पांच फीजदी ही नहीं, डबल डीट में दस-दस फीजदी है उससे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया, ती तीन फीजदी से कम के स्विंग के उपर ये फ्लिप कर सकती है, यानि अभी हम बीज बीज दिखा रहे हैं, यह जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घाट, यह यहाँ पर बीजेपी आगे है, लेकिन तीन फीजद का अंतर है, यानि पच्चिस टी अमसे भी हो सकती है, बीजेपी भी हो सकती। कि वो पांस सीटें जो आप यहां पर हरी दिख रही है अभी TMC के पक्ष में वो फिलिप करके भगवा भी हो सकती है बल्कुल यश्वन जी आपको मैं यहीं रोकूंगा वारिश पत्रकार प्रभू चावला जी बहुत है उनको चर्चा में लेकर आना चाहूंगा प्रभू च चार्जिज तो अगर यह तमान कंपेंड बनती है तो तस्वीरी धर से उधर भी हो सकती है प्रभू चावला जी आपका रेक्शन ज्यादा तर बीजेपी बन रही है और वेस्ट पंगाल को पिछले दस सालों से बीजेपी ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था कि वहाँ पर एक तो पोलेरेश जी भी हो सकता है दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है और दूसरा वहाँ पर बट रहा है सीपीम और कॉ हाई दे रहा हो इस पास्ट है कि जो स्पेस विकेट कर रहा है अभी कॉंगरेश पर हो सकता है और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी आलाग कि बागी स्टेट के पास हैं वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी मोधी की वजए से एग्रेशन की और टी एमसी की अपनी एक पॉलिटिक से जो नेरो हो गई है तो इशू क्या बनाया उन्हें ने महाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा महाँ पर करप्शन का जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टी एमसी की निताओं को अरेस्ट किया उनको टार साल की पावर में रहने के बाद भी उनकी चौथी टर्न चालने रही है वहाँ पर तो मेरे को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है यह ऐसी स्टेट के अंदर टी एमसी के खिलाफ अपना ऑल्टरेंटरी बन करके आना यह एक बीजेपी के लिए बड़ी स्टेट के लोगों से भी पूछ सकते हैas पूछ सकते हैं, कि ये उनको फाइदा पहुंचा रहे हैं या उनको रुकसान कर रहे हैं? या श्वन जी, ट्राइंगुलर फाइट नहीं बन पा रही है, प्रभू चावला जी कहना है. राके शुकला साब क्या कहेंगे आप? कांटे की टककर यानि 20-20 है ये 25 भी हो सकता है मामला 20 भी आंकड़ा दिखा रहा है देखे वहाँ पे तीन तरह का बोटर है एक मुस्लिम एक हिंदू एक बंगाली बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि वह अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चलगा अब जो आपका आकड़ा बोट आप परसेंटेज का रहा है वह आप 14, 19 और 24 में देखे तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फरक नहीं आ रहा है भाजपा के साथ चला आ रहा है अब वो जो बोट है बंगाली बोट वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ तो जो आप 25 सीटों का और एस्वन जी भी बोल रहे है प्रभू जी भी ने जो कहा है तो पांच परसेंट बोट जो है वो यदि कहना चाहिए क अपना आकलन यह है जो मेरी वहां बाचीत हुई है मुझे लगता है अधीर रंजन के अलाबा वहां कॉंग्रेस के लिए दूसरी सीट हासिल करना थोड़ा कठीन है कॉंग्रेस के लिए का बोटा परसेंटेज कहीं नहीं बढ़ता यह राकेश जी का कहना है एक और फिर बदल सकती है लेकिन इसके इतर भी एक तस्वीर और निकल कर सामने आ रही है दिखिए यह वो तमाम सीटे है 11 सीटे है और लेकिन अब यह देखिए 11 सीटे ऐसी है पश्चिम बंगाल में एक फीसद का अगर स्विंग होता है तो भी तस्वीर बदल सकती है यह बड़ा दिल बढ़ा बहुत ही कांटे का मुकाबला लग रहा है और ये 3% और 1% का जो ये उल्जन है इस उल्जन को भी दूर करिए रोहित इसमें कोई उल्जन नहीं है मैं बहुत सिंपल पोल्स्टर हूँ बहुत इमानदारी से अपने दर्शकों को अपनी बात बताता हूँ ये एक फीजदी के आकड़े वाली जो सीटें हैं दर्शकों इस पर इस समय ब्रह्मा जी भी अवतरित हो करके बताएं तो नहीं बता पाईंगे इसलिए आप इन जो 11 सीटें हैं इनके उपर अपनी निगाह रखिए क्योंकि ये 11 सीटें ऐसी हैं जिसके उपर हार जीत का आकलन अंतिम कप जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जून को उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी एक एक वोटिंग मेंगी एक बड़ा हैं सवाल ये श्वन जी एक प्रसेंट का स्विंग ग्यारा सीटें तो तो ये अगरा बीस में किसी में अगर ग्यारा एड होगे तो 31 32 भी पहुंच सकता है मैंने आपको इसलिए बोला कि पश्चिम मंगाल इस समय इस देश का एक मात्र ऐसा राज्य है जहां पर इतनी कांटे की टककर है एक एक सीट एक एक पोलिंग बूथ पर उस तरही के कांटे की टककर होगी महाराश्ट को मैंने गिना था लेकिन महाराश्ट की कहानी कांटे की टककर की नहीं है महाराज की कहानी कनफ्यूजन की है असमंजस की है इसलिए विचित रिस्तिती है पश्चिम बंगाल में कोई कनफ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है पश्चिम बंगाल में काटे की रडाई केवल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लौगर ह परसंट के करीब दसे बार 11 परसंट जो वोट बचा है वो दरसल एंटी मम्ता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो यह एंटी मम्ता वोट बीजेपी की और शिफ्ट होता और वही निगाह रखने की बात है कि एंटी मम्ता प्लैंक पे या कॉंग्रेस लेट का यह बचा कुछा वोट बीजेपी की और फर्दर बोलराइजेशन में शिफ्ट होता है जी बैशुन्दा आपको रोकूंगा प्रभू जी क्या कहेंगे आप यह जो तस्वीर बनके सामने आरे पस्ट्रिम बंगाल की यह तो एक परसंट के स्विंग का मामला तो कर एक तरफ कर दे जोन तरफ तो काफी बीजेपी दस पर आ सकती है और जीडों पर आ सकती है यह भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अगर आप 20 की बीस दे दे एक तरफ जैसे 11 यह और 12 अगर एक तरफ चली गई तो बीजीपी का आकड़ा बीस है ना 22 जोड़ दिया जाए अ अगर अंटी इंकमर्शी वोट देना तो किसको देना या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनकर सी टी एमसी को चुनेंगे गें कॉंग्रेस पार्टी माजिलाई होती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता है फिर माजिलाई है हाले कि लेफ्ट कॉंग्रेस मिल करके लिब्रा सो कॉल्ड वोट यह बंगाली वोट है यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 बीजेपी के हो सकती यह बड़ी दिल्चस बात यश्वन्त भी कहने और प्रभू चाबला जी कभी कहना यह तस्वीर 30 की भी बन सकती है टीमसी की वेवर में हो चाहे बीजेपी की फेवर में हो एक बार जल्दी से मैं आपको एक बार फिर से यह सीटे बता देता हूं जिन सीटों पर आप सब ल भारतिये जनता पार्टी लेकिन एक फिरसद से आगे इसमें भी कभी भी कुछ भी हो सकता है आसन सोल देखे आसन सोल इसके लावा जारग्राम बर्दमान दुरगापूर यह बीजेपी के लिए एक फिरसद का आंगड़ा यानि खत्रे की घंटी यहां पर बीजेपी के लि लेकिन बड़ी बात यह है टीम सी के लोग भी कह रहे हैं कि लिए सब हम लोग तो पैंटिस पार कर जाएंगे तो यह जो स्थिती बन रही है और यह जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो यह तो ऐसा लग रहा है जो सर्वे के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा तीस के आसपा से पहुंचेगा देखे दोनों ही पार्टियों का जो आकलन है या दोनों ही पार्टी के प्रवक्ता जो दम ठोक के बोलते हैं मैं उनको दोशकता ही नहीं देता क्योंकि जब आप इतने क्लोज मुकाबले में आप लड़ रहे होते हैं तो हमेशा आप अपने के चक्कर में वहां पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी ज़्यादा सबसे ज़्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो यह नहीं बोलते कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भा पश्चिम बंगाल का यह जो तीन तीन चार चार सीट वाला मसला है न यह अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उस पर टर्न आउट इंपक्त होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और बड़ा दिल्चस्प आंकड़ा यश्वन देश्मुक जी बता रहे हैं देखिए यह जो हरे रंग में जो सीटों यह जे रुएरूंकी सीटन में कभी भी कुछ भी बदलाब हो सकता है एक फिसद की बात है एक फिसद की आलंगे आज ये श्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुड़ता पैना लेकिन इनके कुड़ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है और काउंटिंग वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामी दे रहा हूं कि ये सीटे वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पैंडूलम इधर से उधर उधर से इधर होता ही रहेगा और शाब तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे पश् पोल बता रहा है वह बता रहा है 20 सीट भारतिय जरुदा पार्टी 20 सीट टीमसी दो सीट कॉंग्रेस लेकिन ये दस सीटे अगर किसी तरह भी जाती है यानि 11 सीटे हैं दस से 11 सीट तो 30 से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है देकिए 543 में से 119 सीटों का ऑपिनियन पॉल सामने आ चुका है जिसमें अनड्ये 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठ बन्धनको 86 सीट यानी दोगुनी सीट इंडिया कठ बन्धनको मिलती हुई दिख रही है अब तक यानी 119 सीटों के हम बात कर रहे हैं 543 में से और इस हिस में हम जर्चा कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और 2 सीट कॉंग्रेस को मिलती हुँ दिख रही है तमाम महमान हमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इ सर डाल लीजिए फिर उसके बाद बड़ी दिल्चस्प चर्चरम करने वाले हैं देखिए 3 फिसद का स्विंग 11 सीटे ऐसी हैं जहां पर 3 प्रतिशत वोट इधर से उधर हुआ तो ये सीटें कहीं भी जा सकती हैं ये वो तमाम सीटे हैं पांकुरा, बीरभूम, घाटल, ब ऐसे जहां एक फिसद का स्विंग कुछ भी कर सकता है, एक फिसद आप समझ सकते हैं कितना क्लोज यहां पर स्थिती देखने को मिल रही है, दम दम, कृष्णा नगर, जय नगर, बारा साथ, आसन सोल और बशीर हाट, यह यहां पर टी-मसी एक फिसद के मार्जन से आगे है और इसके लाबा पुरूलिया, बिशनुपूर, जारग्राम, मर्धमान, दुर्गापूर, बैरकपूर, यहां पर भारतिय जनता पार्टी एक फिसद से आगया है, अब बड़ा दिल्चस्पाग, सवाल यह उठ रहा है कि अभी 20-20 सीट मिलने का अनुमान है, लेकिन 22 सीट इसी हैं, यानि 11 सीट ऐसी हैं, जहां 3 फिसद का स्विंग पे कुछ भी हो सकता है, और 11 सीट ऐसी हैं, जहां 1 फिसद के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है, इश्वन जी, यही स्थिती है, यानि 22 सीटों की अभी 20 सीटों की तस्वीर साफ है, देखिए, मैं बहुत इमान नहीं छोड़िये, ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे, तो भी आपसे यही कहेंगे, रोहित, बक्चा कुछ और वर्दान मांग लो, इन वाई सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो, इसलिए, इसलिए, जो मुझसे नहीं हो सकता, मैं वहाँ पे हाथ, जो आकड़े अब ही आ रहे हैं सर्वे में, जिन आकड़ों में जहां पे जो दिख रहा है, हमने वो एबीपी पे परोसा, और एक बात और हम कहना चाहिंग रोहित, हमारा ही ये चैनल था, हमारा ही सर्वेक्शन था, जिसने दो हजार उननिस में पहली बार, अठारा सीट बीजेपी के ल कि ममदा दीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है, बीजेपी नंबर दो पहुच रही है, लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुच रही है, केके शर्मा जी आपके पास आओंगा एक छूटी सी प्रतिकिरा में राकेश उकला जी की ले ले लेता हू प्रभु चावला जी ने जिकर किया था भी जब ब्रेक होदा उसरा नोंने का था कि यानि बात साफ है, उन्हीं का टेक था कि बाई सीटे ऐसी हैं जहां यानि बी सीट की तस्वीर साफ है, बाई सीट कहीं भी जा सकती है, तो यह तो बड़ी अजीब सीटी है, यानि दस- रस्ता खतम हुई उनकी, पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वो जीती थी, इस बार भी कंडिडेट हैं, एक फिसदी का अंतर बताया जा रहा है, आसन सोल सीट सद्धन सिनाजी की है, पिछली बार जब उप चुना हुआ, मार्जिन अच्छा था उनका जीत इस बार एक फिसदी का अंतर आ गया है, ये जो है ये बड़ा बहुत महत्पूर्ण है ये सीटे, जार ग्राम, आपके पस्चिन मंगाल में दो ऐसी सीटे हैं, जो आंदोलं की जनक मानी जाती है, जार ग्राम और नंदी ग्राम, जार ग्राम में आप देखिए बारती जनता पार्टी है, लेकिन वो भी एक फिसदी बोट में कहीं न कहीं फंसी हुई दिख रही है, तो ये जो एक फिसदी बोट है, वो कहीं न कहीं तरमूल कांगरेस का ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, बलकि मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो ये इस वक्त ये डेटा देख रहे हैं, तर्शक उनको भी उनकी दिलचस्पी बढ़ी, उनका भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, क्योंकि ये बहुत क्लोज फाइट यहां पर देखने को मिल रही है, यानि 22 सिटे ऐसी हैं, जो 11 सिटे 3 फिसद और 11 सिटे 1 फिसद, यानि 1 फिसद और 3 फिसद से मेरा मतलब ये है, कि 3 परसेंट का स्विंग 11 सिटों पर किसी बी तरफ जा सकती है, 1 परसेंट का स्विंग होता तो 11 सिटे कहीं भी जा सकती है, यानि आंकड़ा 22 सिटों का बनता है, प्रभु चावला जी आपके पास आउंगा उसके बाद, जो हमारे राजनितिक मेराने उनके पास जाऊंग जी प्रभु चावला जी. पर वेस्ट बंगाल के अंदर जब तक बड़त नहीं होती, मेरे को लगता है, 370 का अकड़ा तो ठीक है, एक नेता की तरह से नावाद दी गई है, उसको मनोबल बढ़ाने के लिए, प्रंतु 300 से उपर करना, जो पिछले साल के मूदी जी की विक्टरी तब है, एक तो 3rd record जोगी 306 से उपर आना उनके लिए उनकी प्रेशिट का सवाल है, वेस्ट बंगाल डिसाइड करेगा कि वो 306 से उपर जाते हैं के नहीं जाते हैं, ये सीटे नहीं करने हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी हैं, जिन में से 11 सीट, 3 फिसद के सुइंग के साथ कहीं कहीं भी जा सकती हैं, और 11 सीट ऐसी हैं, जो एक फिसद के सुइंग के साथ कहीं भी जा सकती हैं, सर आपका रियक्शन, अब जो ये पूरा आंकरा सामने आया है, के कि शर्मा जी रोहिज जी तीन, जो है विद्वान विशलेशक के हां पर बहुत अन्भवी विशलेशक बैठे हैं, मैं उनके समझ से 2-3 बातें रख रहा हूं, और उनसे अपिक्षा भी करूगा कि इस पर जज़ू विचार रखें, देखिए हम पिछली बार 18 सीट में थे, इस बार आप मैं आपके उसी पर, पोल पर ही बोले, 18 सीट हमारे पास थे, आप हमें 20 सीट दिखा रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि 2 सीट हम बढ़ रहे हैं, तो 2 सीट क्यों बढ़ रहे हैं? इसका मतलब ये है कि ममता सरकार के परती anti-incumbency factor है, तब ही तो हमको 2 सीट की बढ़त मिल रह हैं, तो पिछली बार 18 से लेके 20 के तो मतलब ममता के अगेंस्ट मामला चल रहा है, और ये कहां तक बढ़ता है, जहां 1 परसेंट और 3 परसेंट की आप बात कर रहे हैं, तो सभाविक रूप से कि ये anti-incumbency factor है, ये अन जगहां भी लागू होंगे, को कि प्रदेश मियाद के अंदर ऐसा राज्य है, जहां पर हम जब सर्वे करते हैं, तो बहुत से लोग नहीं बताना चाहते, वो कहते हैं के साब हम कुछ नहीं बताना चाहते हैं, क्यों कि उनको डर है, कि यदि हम अपनी बात रख देगे तो हमारे उपर हमला होगा, हमारे घर जला दिये जाए करेंगे हमारी बहनों महिलां के साथ अथ्य करेंगे कौन करेगा क्ष pagar वीजय पी कर सकती है वीजय पी तुछ नहीं कर सकती जो भी करीगा टीसी करेंगा तो कि त्यों एंजी की कि हिस्ट्री भी है और कि येंग लोग को फ़र इस तरह कि जो है गंड़ करना है इसलिए वो डर से नहीं बताना चाहते, तो बोटर किसके हुए? वो बोटर तो भारती जनता पार्टी के उपच के हुए? इसके अलावा एक बहुत इंटरेस्टिक बात, एक चीज़ कहता हूँ, अभी माने प्रभुरु जी ने एक अच्छी बात कही कि पस्चिम बंगाल का रिजेल के लिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है, मतलग एक सर्वमान्य सतिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रणान मंत्री बोधी जी के नेत्युत में 2024 में भाजपा तो सरकार बना ही रही है अपने सायों की दलों के साथ, अब भी सर यह है कि इसमें जो हमारा लक्ष है, 370 वो हम कहुंचने के लिए ये सारी जी के शर्मा जी आनि आपका कहने कि इसलिए वोटर नहीं बोलता, आपका कहने कि वो आपके समर्थक है, जी बोल दीजे, बोल दीजे, संक्षेप में बोलीगा सर, मुझे बाकी निता पार्टी ने उस तूसरी बात, जो अभी एक बात राकेश जी ने कहीं, बड़ी इंटेस्टिट विशे हो अभी, आसन सोल का मैं एक ही उधारण देता हूं, मैं विश्तार पे नहीं जाओंगा, आसन सोल में सत्रुगन सीना, मैं समझता हूं कि तिमूल कांग्रेस के टाप चार फंच जो वि पेटे हुए, और वो यदि एक परसेंट के में फसे हुए है, इसका मतलब आप समझ सकते हैं, जैसे कहते हैं, कि चावल कितना पका है, एक दाने से समझ जाता है, इस समझ जाता है, इस बात का ध्यान रखेगा, शत्रुगन जिना जी ने ट्रेनिंग आपी की पार्टी में लिए है, तो एक फिसद से, ये तीन फिसद में कब आ जा है, पान फिसद में कौन चला जा है, इसके भारे में कोई कुछ नहीं कह सकता, बरहाल, मैं आपके पास आउँगा, तो सिफ खान साब, क्या कहेंगे, देखे सर, तीन फिसद के स्विवाली 11 सीट, एक फिसद के स्व सकती है, कई है, कई पे तीन प्रतिशत में स्विग कर सकती है, द 이야기 है, दोजाऄोंनेस को बार बार जसेकर किया जा रहा है, लेकिन दोजार उननिस के बार, दोजार toys में state election हुए, फिर के बाद हाल में 2023, में पंचाईट helemaal इलेक्शन भी हुए, और इन e एलेक्शन में इन तो यह त्रेंड जो है यह दिखा रहा है कि बीजेपी का डाउन फॉल हुआ है और तिनमुल को बढ़ोती मिली दूसरी तब आप देगे कि जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादा लोकल इसूस को ले कि दफ से देखी जाती है वो जो वोट जो है वो अल्टीमेटली तिनमुल को ही पड़ेगा और जिसमें अगर कोई ममता बैने जी से डिस्गरंटल वोट असे उनके लिए थर्ड ऑप्शन अवेलेवेल है को जाकर के वोट देंगे लेकिन वह वोट जो है बीजेपी को जाने वाला नहीं है लेकिन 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 तो अशिर खांसा बड़े संशे में माफी चाहूंगा आपको रोक रहूं लेकिन सर ये तीन फिसद और एक फिसद का जो आंकड़ा है 11-11 सीटों का 22 सीटे ऐसे बनत असर कि तीन फिसद का सुईंग और एक पिसद का सुईंग कुछ भी तस्वीर सामने ला सकता है ति नित फिसद काव के बड़ा है बीजेपी का ओस गीरा है ल सटे में जाते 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 हैं बीजेपी का और गीरा और तिर्दमुल का वोट शेर बढ़ा है तो मैं उसकी बात कर रहा हूं कि वोटिंग आकड़े की अगर हम बात करें तोस आकड़ा जो को अलड़ी लोगों ने वोट किया है जो वोटिंग पैटन है उस हिसाब से तो वोट बीजेपी के सीट घट रही है डवल डिजेट भी कर अगरा आप करेंगे जो के लेटेस्ट या फिर आप अपनचायत को लेकर जो के और भी लेटेस्ट तो उससे तो बीजेपी कहीं पर भी डवल डिजिट आपाद कर ती भी नहीं दिख रही है तो आपके पास में यह उपिनियन पोल है लेकिन उससे मैं सहमती नहीं रखता ठ अब जो तस्वीर पूरी फाइनल तस्वीर पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे हैं कॉंग्रेस के लिए देखिए उसमें क्या कहानी है कहानी यह है कि एक सीट आपकी मालदा दक्षिन वो तीन फिसद के स्विंग वाली स्थिति में है यानि अगर तीन फिसद का अरे नाम किसी भी तरफ जा सकता है यानि अपोजिशन की तरफ बें जा सकता है आपकी तरफ बें जा सकता है क्या कहेंगे आप देखें मालदा में तो हमें बहुत जादा विश्वास है कि मालदा दक्षिन में इशाखान चौधरी जीतने वाले हैं वो हमारी existing MP दालूदा के बेते हैं और जैसे मैंने कहा राइगंज बोलिये मालदा उत्तर बोलिये काफी सारे दूसरी सीट भी है जहां पर हम लोग कि उमीद रखते हैं देखें टोपी और तिलक का जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पेंगॉल में विस पेंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए हम लोग यहां पर मिजॉरिटी एपीस्मेंट की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोजगार की बात कर रहे हम लोग प्राइस राइस के बात कर रहे हम लोग जो रोज का जो डेली इशूज है जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में उनका डेली इशूज के बारे में बात कर रहे हैं लेफ्ट और कॉंग्रेस के लाइन्स और मेरे खिलाफ मेरे मेरे हिसाब से जो लोग प्येम्सी के खिलाब वोट देना चाहते हैं, वो लोग as an alternative left और Congress Alliance को चूज करेंगे और जो आप दिखा रहें उसे काफी जादा वोट शेर हमें मिलने वाला है. ठीक है, अब वक्त कमेंबडे फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे है, एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा, प्रभू जावला जी सबसे पहले आपके पास आँगा, संशेब में जवाब चाओंगा, सर क्या कहेंगे आप, ये CA, संदेश, खाली, और मोधी फेक्टर क्या दिख रहा है इनांकडों से आपको? अगर बन जाती है, तो ये अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है. जी, राके शुकला साब, क्या कहेंगे आप, ममता की लोगप्रेता, मजबूच, संगठन, विपक्षी वोटों का विखराओ, ये तमाम बाते और ये जो पिनिन पोल आ रहा है, क्या कहना आपका? लेफ्ट और कॉंग्रेस भी बिकल्ब बनता हुआ, नहीं दिखराओ. ये पोल्स्टर या सर्वे करने वाले के लिए कठनाई का सबब ज़ूर है, लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है. अगर मुकाबरे सब एकतरफाही होने लगे, किसी भी राज्य में गाम भले ही आसान हो, लेकिन लोगतंत्र का वो मज़ा नहीं आता. अच्छी काटे की लडाई ये लोगतंत्र के, अच्छे लोगतंत्र के स्वास्त की निशानी है, उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभिनंदर करता हूँ. अभी बात पश्चिम बंगाल की जहाँ बीजेपी, संदेश, खाली और CAA जैसे मुद्दों को सियासी धार बना रही है, क्या ये मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुँचाने वाले हैं, या फिर ममता बैनर जी की लोगतंत्र के आगे बीजेपी का हर शाई हो जाएगा, या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है, और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है, यहां राज जुनेतिक महमानों के साथ पलिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद है, तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क् पश्चिम बंगाल का मूड़ देखी जाती है, तो पश्चिम बंगाल का आकड़ा किया है, वहां का सबसे पहले आपको बोट शेर हम बताते हैं कि क्या किसके खाते में कितना प्रतीशत जाता हुआ देख रहा है, तो यह देखिए, आपके सामने तस्वीर अब खुलकर आ गई है, 42 सीटे हैं पश्चिम बंगाल में लोग सबाकी, और 42 सीटी वोट शेर इनमें से बीजेपी के खाते में जाते ही दिखाई दे रहा है, 44 सीटो का वोट शेर के लिहाद से यह पूरा लेखा जो खा पश्चिम बंगाल का, अब जरा, यह कनवर्ड कैसे होता है, सीटों में किस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा चुनामों से छीख पहले यह ताजा सर्वे है जिसमें यह निकल कर सामने आ रहा है तो बैयाले सीटों में से 20 सीटे बीजेपी को जा सकती है 20 सीटों पर टी और 20 सीटों के साथ यहां पर बीजेपी जीत्ती दिखाई दे रही और 20 ही टीमसी यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से फिलाल यह इतनी सीटे बीजेपी और टीमसी 20 सीटे आपस में यहां पर जाती पॉल पश्चिम बंगाल का आपके सामने है पश्चिम बंगाल में TMC BJP में कड़ी टककर इस पॉल के मताबक देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में TMC BJP को 20-20 सिट मिलने का नुमान है 2019 के अगर बात करें तो भारतिये जनलता पार्टी को 18 सिट मिली थी यानि BJP को 2 सिट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है इस फाइनल ओपेनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्ट और हमारे साथ तमाम एमान मौझूद है भारतिये जनलता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद है और कॉंग्रेस से मीता चकरवर्ती हमारे साथ मौझूद है तौसीफ खान भी हमारे साथ मौझूद है प्रभू जामला जी हमारे साथ मौझूद है वरिश पत्रका पिछली बार 18 इस बार 20 सीट क्या कहना आपकी प्रतिक्रिया देखिए ऐसा है ओपेनियन पूल जो आप दिखा रहे हैं मैं उस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहे हैं अच्छा दिखा रहे हैं जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पूल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिखा दिखाती हैं कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पूल के दिखाती मैं समझू तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारकर सार नेता और जिस धरंका हम अपना विशे लेते हैं उस फिडबेक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं जादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी और निश्चित तोर से हमारे आकडे को जो हम सूझते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे भारती जनता पार्टी और 400 सीट हम उस आकडे तर पहुँच जाएगे कि कि शर्मा जी आपका कहना है कि ये तस्वीर और बदलेगी आपका कहना है बीस से उपर भारती जनता पार्टी जाएगे हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौझूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब टीमसी को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिख रहा है क्या कहेंगे आप और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं बलकि इससे कहीं आगे पहुंचेंगे हम क्या कहेंगे आप नहीं देखें 2021 की राज्य सुभा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़हत दिखाया जा रहा था बीजेपी को कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर ज सर्वे के हिसाब से आकड़ा रहा लेकिन मैं इससे सहमत ही नहीं रखता मेरे हिसाब से जो 2019 के जो आकड़े है उससे काफी नीचे किरने वाला है आप कंपैर करें के 2019 में यह देखा गया था कि तिर्णमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को जॉइन कर रहे थे वो जैन्वरी महने से स्टार्ट हो गया लेकिन अभी आप देखेंगे हाल यह है कि पीजेपी तो कोई जॉइन कर नहीं रहा लेकिन पीजेपी ने अभी तक तो पूरे के पूरे व्याली सीट में कैंडिडेट भी नहीं दिये है तो यह बढ़ा कहां से यह ले करके आएंग हैं मीता चक्रवर्ती हमारे साथ है मीता जी क्या कहेंगे आप दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्टी हुई दिख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बॉर्ट शो एपी बिंगॉली न्यू यर और पश्टी मंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी चो है वो हम लोग सीट अजास्मन करके एक अलाइंस करके हम लोग की चुनाव लर रहे हैं यह बात तै है कि पश्टी मंगाल म सेकुलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्प की तरह वो बीजेपी के और जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिल्कुली समयत नहीं हूँ मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs हैं मालदा और मुर्शिदाबाद में साउथ मालदा में इशा खान चोधरी को लीड में दिखाये हो आप लोग और बहरंपूर में अधिर अजन चोधरी जो हमारी लीडर ऑफ लुक्षा बाभी थे वो लीड कर रहे हैं यह तो हमारी इंटर्नल सर्वे बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तरमालदा में जो उत्ता का हैं वो हमारी कैंडिडेत हैं और काफी सब्सकुशन है मैं अपके पास दुबारा लटते हैं इक बार देख लेते हैं पूरे बंगालकी क्या बंगल की 22 की चा Strength बाइंब हम सर्वें ए तो हुँ आपके सामने वह आपको दिखाते हैं थे activ у York दिखाने निकल कर सामने आ रहे हैं क्या थिख्धि मंगलकी кв चोशिच कर रहे हैं तो आप यह देख सकते हैं TMC 20, BJP 20 और कॉंग्रेस 2 यानि बहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटोबर TMC यानि आप यह देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखा है बीरभूम, दमदम, जंगीपूर, कृष्णा नगर, जयनगर, घाटल, बारासाथ, आसन सोल, बर्धमान पूर्व, बोलपूर, हावडा, मतुरापूर, श्रीरामपूर, कॉलकाता दक्षिन, जावतपूर, बशीरहाड, डायमंड हारबर, कॉलकाता उत्तर, मुर्शिदाबाद, और उलुबेरिया यह वो तमाम 20 सीटे हरे तो देखिए, अलिपूर्द्वार, बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपूर, हुगली, जारगरा, मालदाउत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या, इसके अलावा बर्धमान, दुर्गापूर, कूच बिहार, और बलूर घाट, बैरकपूर, दारजलिंग, मिदन पूर्णपूर, तामलोग, और जलपाई गुडी और बंगाओं, ये वो सीटे हैं, जहां पर भारतिय जनिता पार्टी बढ़त बनाती हुई, देख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह स कांटे की टकर भी कुछ सीटों पर देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में, और वो तस्वीर क्या बनती है, देखिए मैं आपको बता दू, बड़ा रोचक ये आंकडा है, ये श्वन देशमुक जी हमारे साथ मौझूद है, सी वोटर के फाउंडर, उनसे इस आंकड ये जनरता पार्टी आगे दिख रही है इस वक्त, लेकिन तीन फिसद का अगर स्विंग होता तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, बीरभूम इसी तरह की सीट है, टीमसी आगे है, लेकिन यहाँ भी तीन फिसद कुछ और कर सकता है, घाटल और ये सीट है, इसके लाबा माल सीट टीमसी, बी सीट बीजेपी और दो सीट कॉंगरिस, लेकिन ये ग्यारा सीट ऐसी है, जहाँ तीन फिसद का स्विंग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहाँ से शुरुआत करता है, बांकुरा से, देखिए, पहली बात तो ये कि जब अपने दरशे को बताना बहुत ज़ जीत रहा है, चाहे इधर जीते या उदर जीते, क्योंकि उनके बीच का फासला पांच फीजदी ही नहीं, डबल डीट में दस दस फीजदी है, उससे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया, तीन फीजदी से कम के स्विंग के उपर ये फ्लिप कर सकती है, यानि अभी हम 20-20 दिखा रहे हैं, यह जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घाट, यह यहाँ पर बीजेपी आगे है, लेकिन तीन फीजद का अंतर है, यानि यानि पच्चिस टीमसी भी हो सकती है, बीजेपी भी हो सकती है, बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही पकड़ा, यानि यहां से अगर तीन फीजदी का ग्राफ स्विंग बीजेपी से टीमसी की होर हो जाता है, इन सीटों पे फ्लिप हो जाएंगी, टीमसी का ग्राफ 25 हो जाएगा, बीजेपी जो आप यहां पर हरी दिख रही हैं अभी TMC के पक्ष में वो फिलिप करके भगवा भी हो सकती है। प्रभु जाबला जी, आपका रेक्षन. वेस्ट पंगाल को पिछले 10 सालों से BJP ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था। क्योंकि फर्टलिटिक ग्राउंड है महाँ पर एक पोलेरेशी भी हो सकता है। दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है। और दूसरा वहाँ पर बट रहा है CPM और कॉंग्रेस तरफ हो गई है। तो जो दिखाई दे रहा हूँ इस पास्ट है कि जो स्पेस विकेट कर रहा है अभी कॉंग्रेस पर हो सकता है। मेरे को लगता है कि alternative वहाँ पर कॉंग्रेस का जो आप करें सिब लिबरर और सेकुलर महाँ पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो है पाकिस्ट वहाँ पर ज्यादा हो रहा है। मोदी जी की वज़ए भी हो सकता है। तो इशू क्या बनाया उन्हें ने वहाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा वहाँ पर करॉप्शन का जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टीम्सी की निताओं को अरेस्ट किया। उनको टार्गेट करके वहाँ पर एक करॉप्शन, कमिनलिजम और नैशनलिजम का कमिनेशन बनाकर के बीजेप निया और बनाया है। मेरे को अभी भी लगता है कि वोट परसंटेज जो है चार परसंट का फरक है लगबाग इतके अंदर। तो मेरे को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है कि ऐसी स्टेट के अंदर टी-एम-सी के खिलाफ अपना ऑल्टनेटरी बन करके आना ये एक बीजेपी के लिए बड़ी विक्टिये कितनी सीटे हैं कि कुछ बहुत सुपर नहीं परसा है। परण तो वेस्ट पंगाल के अंदर फ्यूजर क्या देखते हैं और अल्टनेटी टू टी-एम-सी ये बीजेपी है ये इस पश्ट हो जाता है। जी जी अश्वन जी जी एक बात के वाली आयट करना चाहूंगा जो प्रभु जी ने बोली इनकी बात को मैं आगे और बढ़ाते हुए कि दरहसल इसके लिए पश्टिममंगाल के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है जो विपक्ष के वोटर्स की जहां बात हो रही है। जैसे कॉंग्रिस के प्रवक्ता से अगर आप पूछें कि आखिर पश्टिममंगाल में वो चनाव किसके खिलाफ लड़ रही है। वो भाजबा के खिलाफ लड़ रही है या त्रिनमूल कॉंग्रिस के खिलाफ लड़ रही है। आकिर महाँ पर mandate क्या है? किसका mandate मांग रही है? और अगर TMC के खिलाफ चनाव लग रही है तो राश्ट्री इस तर पर चनाव में या इंडिया के गड़ बंदन में वो TMC को अपना पाल्टर मारती हैं या BJP के खिलाफ चनाव लग रही है? यह जो contradiction हैं इंडिया के alliance के अंदर सेम यही सवाल आप left front के लोगों से भी पूछ सकते हैं और TMC से भी पूछ सकते हैं कि यह contradictions जो है यह उनको फाइदा पहुचा रहे है या उनको रुकसान कर रहे हैं या या उनको रुकसान कर रहे हैं या या श्वन जी ट्राइंगुलर फाइट नहीं बन पा रही है अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा है अब जो आपका आकड़ा बोट आप परसंटेज का रहा है वो आप 14, 19 और 24 में देखिए तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फार्क नहीं आ रहा है उनको इसका पैटर नहीं है फिर जो आप सीट का बता रहे हैं कि यह पांच सीटे उलट पलट यह 10 सीटे उलट पलट हो सकती है तो तरमूल के साथ 15% बोट ऐसा है जिसको या तो आप हिंदू कहेंगे या बंगाली कहेंगे तो कि 30% मुस्लिम बोट तरमूल के साथ है और इसी तरह से हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला आ रहा है अब वो जो बोट है बंगाली बोट वो यदि सिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ तो जो आप 25 सीटों का और एस्वन जी भी बोल रहे है प्रभू जी ने जो कहा है तो पांच परसंट बोट जो है वो यदि कहना चेह करमूल से नीचे आया यानि 40 के आसप से पहुचा परसंटेग जो आप मान के चलिए भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे हैं मेरा अपना आकलन यह है जो मेरी वहां बाचीत हुई है मुझे लगता है अधीर रंजन के अलाबा वहां कॉंग्रेस के लिए दूसरी सीट हा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है और देखिए अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूं पश्चिम बंगाल में हमने 11 सीटे दिखाई आपको चहां पर 3 फीसद के स्विंग होने से तस्वीर बदल सकती है लेकिन इसके इतर भी एक तस्वीर और निकल कर सामने आ रही है देखिए यह वो तमाम सीटे है 11 सीटे है और लेकिन अब यह देखिए 11 सीटे ऐसी है पश्चिम बंगाल में एक फीसद का अगर स्विंग होता है तो भी तस्वीर बदल सकती है यह बड़ा दिल्चस्प हो जाता है एक पर फिर से मैं यश्वन देश्मुक जी को बलाओंगा है श्वन जी बताइए मैं चाहूंगा एक पर यहां पर आईए आप दर्शकों के सामने और बताइए क्योंकि तीन फिसद में 11 सीटे और एक परसेंट के स्विंग में 11 सीटे यानि तस्वीर तो किस तरह से बड़ा बहुत ही कांटे का मुकाबला लग रहा है औ एक फीजदी के आकड़े वाली जो सीटें हैं दर्शकों इस पर इस समय ब्रह्मा जी भी अवतरित हो करके बताएं तो नहीं बता पाएंगा इसलिए आप इन जो 11 सीटें हैं इनके उपर अपनी निगाह रखिए क्योंकि ये 11 सीटें ऐसी हैं जिसके उपर हार जीत का आकलन अंतिम कप जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जून को उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उदर फिलिप करती रहेंगी एक एक वोटिंग ब्रह्मा जी एक प्रसेंट का स्विंग 11 सीटें तो तो ये आगरा 20 में किसी में अगर 11 एड सीट पर उस तरीके कांटी क्रोगी महाराष़् को मैंने गीना था लेकिन महाराष़् के कहनीी डूस्रैंटी कहानी कांटे कि तकक्र की नहीं है महाराष़् काणी कनफिउजन की है असमों की है इसलिए विचित रश्थितिय है पस्छिम बंगाल में कोई konfusion या कोई असमैं पश्चिम बंगाल में काटे की रड़ाई के वल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लॉगर हैट्स में हैं नमबर एक चीज ममता बेनरजी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लड़ने का फैसला किया क्योंकि मैं जब आकड़े देखता हूं रोई तो उसने एक बात बहुत समझ में आती है कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में 5-5% के करीब 10-11% जो वोट बचा है वो दरसल एंटी ममता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो ये एंटी ममता बीजेपी की और शिफ्ट होता और वोही निगाह रखने की बात है कि एंटी ममता प्लैंक पे क्या कॉंग्रेस और लेफ्ट का ये बचा कुछा वो बीजेपी की और फर्दर बोलराइजेशन में शिफ्ट होता है या जी बैशुन्दा आपको रोकूंगा प्रभू जी क्य कि एक टरफ कर दें जोन तरफ तो काफी प्रधाफ χए और विजेपी 10 पे आसके है और विजेट आप हैंना इक तरफ बीजेपी होकु व्星 receptive Шुल गया तो बीजेपी को देना या बीजेपी को चुनेंगे या आप कॉंगर्स पार्टी मार्जिलाई उती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता फिर मार्जिलाई देता है लेफ्ट वर कॉंगर्स मिल करके लिब्रन सो कॉल वोट यह बंगाली वोट है तो ये बड़ा इंट्रेस्टिंग ह या बड़ी दिल्चस बात यश्वन भी कहरे और प्रभू चाबला जी का भी कहना यह तस्वीर तीज की भी बन सकती है टीमसी की वेवर में हो चाहे बीजेपी की फेवर में हो एक पर जल्दी से मैं आपको एक बड़ फिर से यह सीटे बता देता हूं जिन सीटों पर आप स इसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारतिये जरता पार्टी लेकिन एक फिर सत से आगे इसमें भी कभी भी कुछ भी हो सकता है आसन सोल इसके लावा जारग्राम बर्दमान दुर्गापूर ये बीजेपी के लिए एक फिर सत का आंगड़ा यानि खत्रे की घंटी यहाँ पर बीजेपी के लिए भी हो सकती है और टीमसी के लिए अच्छी ख़बर भी आ सकती है वैसे ही उल्टा भी है इसके लावा बैरकपूर और बशीर हाट ये वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल ये जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रह लेकिन बड़ी बात ये है टीमसी के लोग भी यही कह रहे हैं कि रेसाब हम लोग तो 35 पार कर जाएंगे तो ये जो स्थिती बन रही है और ये जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो ये तो ऐसा लग रहा है जो सरवे के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के औस पास ही पहुंचेगा. देखे, दोनोई पार्टियों का जो आकलन है या दोनोई पार्टी के प्रवक्ता जो दमठोक के बोलते हैं, मैं उनको दोशकता ही नहीं देता. क्योंकि जब आप इतने क्लोज मुकाबले में आप लड़ रहे होते हैं तो हमेशा आप अपने लिए अच्छा ही सोचते हैं नमबर एक बात लेकिन एक बात मैं जिक्र ज़रूर करूँगा जिस और सबका ध्यान जाना बहुत ज़रूरी है पश्ची मंगाल में पॉलिटिकल वॉयलेंस की बड़ी पुरानी हिस्ट्री रही है नमबर एक बार उस वॉयलेंस के चक्कर में वहाँ पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी ज़्यादा सबसे ज़्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो ये नहीं बोलते हैं कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही नमबर एक दूसरी चीज़ टर्नाउट फेक्टर हो ही बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि लॉइन और अगर मजबूत होगा और टर्नाउट सही होगा तो नतीजे क्या आएंगे वो अलग तरीके से डिफाइन होगे इसलिए साथ फेजेज में पश्चिम बंगाल का ये जो तीन तीन चार चार सीट वाला मसला है न ये अब आपको समझ में आएगा कि वो क्यों है ऐसा और किस तरीके से उस पर टर्नाउट इंपक्ट होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और बड़ा दिल्चस्प वांगड़ा ये शवन देश्मुक्जी बता रहे हैं देखिये यि जो हरे धे की आउरोड धेलाष की सीट में कभी भी बदलाब हो सकता है एक एक फीसद की जी बात है एक फीसद की यालेंगे आज what does जो पीन किये और काउंटिंग वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामनी दे रहा हूं कि ये सीटे वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इधर से उधर उधर से इधर होता ही रहेगा और शाब तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे पश्चिम बंगाल की गिंती चलती रही और ये 11 सीटे आप नोट कर लीजिए बड़ी महत्वपूर्ण बहाद दिलचस्प आंकड़ा ये 11 सीटे कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्विंग होता है अभी जो अपिनियन पॉल बता रहा है वो बता रहा है 20 सीट भारत हमने आई है ते कि 543 में से 129 सीटों का ओपिनियन पॉल सामने आ चुका है जिसमें एंडिया गठबंधन को 86 सीट यानी दोगुनी सीट इंडिया गठबंधन को मिलती हुए दिख रही है अब तक यानी 139 सीटों के हम बात कर रहे हैं 543 में से और इस हिससे में हम चर्चा कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और दो सीट कॉंग्रेस को मिलती हुँ दिख रही है तमाम महमान आमारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है ये पूरी स्थिती है टीमसी 20, बीजेपी 20, कॉंग्रेस 2, एक और दिल्चस्प पांकड़ा, 3 फिसद स्विंग वाली सीटे कौन सी है उस पर जरा नसर डाल लीजिए फिर उसके बाद बड़ी दिल्चस्प चर्चाम करने वाले हैं देखिए 3 फिसद का स्विंग 11 सीटे ऐसी है जहां पर 3 प्रतिशत वोट इधर से उधर हुआ तो ये सीटे कहीं भी जा सकती है ये वो तमाम सीटे हैं पांकुरा, बीरभूम, घाटल, बर्दमानपुर्व और हुगली, मालदा दक्षिन, रायगंज, कूच बिहार, मतुरापुर्ण, जादपुर्व और बलूर घाट ये वो 11 सीटे हैं जहां 3 फिसद का स्विंग अगर होता है तो तस्वीर किसी भी त पैनगर, बारासात, आसन्सोल और बशीर हाट ये यहाँ पर टीमसी एक फिसद के मार्जन से आगे है और इसके लाबा पुरूलिया, विश्नुपूर, जारग्राम, बर्दमान, दुर्गापूर, बैरकपूर, यहाँ पर भारतिय जनता पार्टी एक फिसद से आगया है अ यानि 20 सीटों की अभी कुछ, यानि 20 सीटों की तस्वीर साफ है देखे, मैं बहुत इमानदारी से अपने दर्शकों को, मैंने वहाँ पर खड़े होके बुला, और मैं यहाँ बैठ करके दुबारा बोल ला हूँ यह 20 सीटें ऐसी हैं, जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये, परम ज्यानी छोड़िये, ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे, तो वो भी आपसे यही कहेंगे, रोहित, बच्चा कुछ और वरदान मांग लो, इन 20 सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो, इसलिए, इसलिए, जो मुझसे नहीं हो सकता, मैं वहाँ पे हाथ, जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे में, जिन आकड़ों में जहां पे जो दिख रहा है हमने वो ABP पे परोसा, और एक बात और हम कहना चाहिंग रोहित, हमारा ही यह चैनल था, हमारा ही सर्वेक्शन था जिसने 2019 में पहली बार 18 seat BJP के लिए प्रोजेक्ट की थी, कोई यकीन करने वाला उस समय नहीं था, हमारा ही ट्रेकर यहाँ पर ABP पे अकेले हम लोग थे, ABP News असी वोटर, जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रेकर चला के बोला, कि ममदा दीजी जीत रही है और अ जिसने के लिए प्रेकर किया था भी जब ब्रेक वहाँ था, उस्वरान उनने कहा था, यानि बात साफ है, उन्हीं का टेक था कि, बाई सीटे ऐसी हैं जहां, यानि B seat की तस्वीर साफ है, बाई सीट कहीं भी जा सकती है, तो यह तो बड़ी अजीब सीट है, तो यह तो बड़ी महत्रपूर्ण है, क्रिष्णनगर सीट, महुवा मोहित्रा जी की है, सदस्ता खतम हुई उनकी, पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वो जीती थी, इस बार भी कंडिडेट है, एक फिसदी का अंतर बताया जा रहा है, आसन सोल सीट, सद्धन सिना ज हुआ है, बसीर हार सीर से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाय लाग बोटों से जीती थी, इस बार एक फिसदी का अंतर आ गया है, ये जो है ये बड़ा बहुत महत्रपूर्ण है ये सीटे, जार ग्राम, आपके पस्चिम मंगाल में दो ऐसी सीटे हैं, जो आंदोलं कांगरी इसका बलड प्रेशर बढ़ाएगा, बलकि मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो ये इस वक्त ये डेटा देख रहे हैं, दर्शक उनको भी उनकी दिलचस्पी बढ़ी, उनका भी बलड प्रेशर बढ़ सकता है, क्योंकि ये बहुत क्लोस फाइट यहां पर देखने को मि सुषित अजय प्रकु करेंगे कि ये प्लड प्रेशर कितना है सर, बताए यानि दसता सीते के क्योंकि बहुत कि अनका पर आउंक जा Always 1 में प्लेशुग से ऐसे गे खmadı में और 2 सुष घाया है सीट कभी भी कुछ भी हो सकता है 22 में से 22 कहीं भी जा सकते है 20 में से 10 कहीं भी जा सकते है प्रहुदा जी इमपोर्टनसी इस एक बहुत बड़ी है कि इन सीटों की वेज़ा से decide हुगा कि भारति जनता पारी 300 से कितनी उपर जाती है अभी तो फारी नेकर में पता नहीं इनकी जिम में क्या रखा है वाद जब निकलेगा तो आएगा कि अगर बाइस यहां बीस प्याटर जाती है या उससे आगे जाती है वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है बीजेपी के लिए 300 का अकड़ा प्रास का पार कर ना कि साउस में आपने दिखा दिया महां पर अभी दो स्टेट रहें दिखाएंगे तब देखेंगे कि यादा गेन महां पर दिखाई नहीं रहा पर कि लॉस ही उता दिखाए देरा है इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर और महरास्टा के जब दिखाएगा पिटारा खुल ना डिसाइड करेगा कि वो 306 से उपर जाते के नहीं जाते यह सीटे करने करेगा प्रभू चावला जी का यह टेक है बसीदे के के शर्मा जी के पास आउंगा के के शर्मा जी क्या कहेंगे सर ब्लड प्रेशर का क्या हाल है यह जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है यानि 10-10 सीटे क्लियर है लेकिन पर्ष्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी है जिन में से 11 सीट तीन फिसद के सुइंग के साथ कहीं भी जा सकती है और 11 सीट ऐसी है जो एक फिसद के सुइंग के साथ कहीं भी जा सकती है सर आपका रियक्शन अब जो यह पूरा आंकरा सामने आया के कि शर्म इसाद कि पर ज़दू विचार रखें, देखिए हम पिछली बार 18 सीट में थे, इस बार आप मैं आपके उसी पर, पोल पर ही बोले हुआ, 18 सीट हमारे पास थिये, आप हमें 20 सीट दिखा रहे हैं, इसका मतलब यह हुआ कि 2 सीट हम बढ़ रहे हैं, तो 2 सीट क्यों बढ़ र कि वहां पर जब क्योंकि यह देखिए विधान सभाव लोग सभा के चुनाव अलगुक्टर पर होते हैं यह सब लुग मानते हैं तो पिछली बार 18 से लेकर 20 मता के अगेंस मामला चल रहा है और यह कहां तक बढ़ता है जहां एक परसेंट और तीम परसेंट की आप बात कर र उपए अब दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हैं कि पस्चिम मंगाल के अंदर ऐसा राज्य यहाँ पर हम जब करते नहीं बताना चाहतें जोकि बताना चाहते हैं क्योंकि उनको डर है कि यदि हम अपनी बात रख देंगे तो हमारे उपर हमला होगा हमारे घर जला दिये जाएंगे हमारी बहनों महिलाओं के साथ अत्याचार करेंगे कौन करेगा क्या बीजेपी कर सकती है बीजेपी तुमा कुछ नहीं कर सकती जो भी करे इसके अलावा एक बहुत इंट्रेस्टिक बात एक चीज़ कहता हूं अभी माने प्रब्रुजी ने एक अच्छी बात कही कि पस्चिम बंगाल का रिजेल की दिखाएगा कि भारती जनता पार्टी 300 से उपर कितना जाती है मतलग एक सर्वमान्य सतिस्तमें ये है कि भारती जनता पार्टी प्रणान मंत्री बोदी जी के नेत्युत में 2024 में भाजपात तो सरकार बना ही रही है अपने सायोगी दलों के साथ अब भी सर यह है कि इसमें जो हमारा लक्ष है 370 वो हम कहुंचने के लिए ये सारी ठीके शर्मा जी आनि आपका कहना कि इसलिए वोटर नह है ना वहां पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आसे जो है आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लिये हुए हो निर्वाचित लोग तूसरी बात जो अभी एक बात राकेश जी ने कहीं बड़ी इंटेस्टिट विशे हो अभ और वहां तो शत्रुगन सिना जी ने ट्रेनिंग आपी की पार्टी में ली है तो एक फिसद से ये तीन फिसद में कब आजा है पान फिसद में कौन चला जाए इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता बरहाल मैं आपके पास आँगा तो शिफ खान साब क्या कहेंगे देखिए सर तीन फिसद के सुई वाली 11 सीट एक फिसद के सुई वाली 11 सीट तो ऐसे में तस्वीर कहीं भी जा सकती है सुई का कांटा कहीं भी घूम सकता है तो यह दिखा रहा है कि डीजेपी का डाउन फॉल हुआ है और तिननमुल को बढ़ोती मिली दूसरी तब आप देगे कि जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्पेसिफिक नहीं थे उतना ज्यादा लोकल इसूज को ले करके नहीं थे क्यूंकि जब ही लोकल इसू को बातचीद होगी तो इसमें बिंगॉलिस सेंटीमेंट जागेगा और वी जेपी के तरफ नहीं जाकर के चुंकि आजंडि हाट्लाइःण पड़ेगा और जिसमें अगर कोई मम्ता पैना जी से से डिस्ग्रंटल वोटास है उनके लिए थर्ड ऑप्शन अवेलेवेल है को जाकर के वोट देंगे लेकिन वह वोट जो जाने वाला नहीं है लेकिन लेकिन तो अशिर खांजा पड़े संशे में माफी चाहूंगा आपको रोक रहूं लेकिन तीन फिस्द और एक फिस्द का जो आंकड़ा है 11-11 सीटों का 22 सीटे ऐसे बनती है वहां पर तो कोई दाव पूलों की बात करें कि वह तो तस्वीर किसी की तरफ जा सकते है ठीक है यह आप दावा कर सकते हैं कि ममता जी को मिलेंगी बीजेपी वाले यह दावा कर सकते हैं कि उन्हें मिलेगी लेकिन यह बात तो आप मानते हैं ना सर कि तीन फिसद का स्विंग और एक फिसद का स्व जो तो निस चैनल में उसकी बात कर्था ह przysz adults what कि वोट परूट परूटीं तो मैं उसकी बात कर रहा हुआ। имड और सानबर के लोगों ने वोट किया है अन्ग कर सबंदो हुआ करitta के देब्रा कि तौन डिसकी एक पीयरएम है। लेकिन अगर आप 21 के आकड़े को पकड़े, MLA की आप पकड़के चले कि MLA के इतने BJP के है, जो के लेटेस्ट है, या फिर आप पंचायत को लेकर के चले, जो के और भी लेटेस्ट है, तो उससे तो BJP कहीं पे भी डवल डिजिट आकड़ा पाथ गर्ती भी नहीं दिख रही ये कॉंग्रेस के लिए देखिए, उसमें क्या कहानी है, कहानी ये है कि एक सीट, आपकी मालदा दक्षिन, वो तीन फिसद के स्विंग वाली स्थिती में है, यानि अगर तीन फिसद का स्विंग होता है, तो मालदा दक्षिन का परिणाम किसी भी तरफ जा सकता है, यानि आपोजिशन की तरफ बें जा सकता है, आपकी तरफ बें जा सकता है, क्या कहेंगे आप? देखे, मालदा में तो हमें बहुत जादा विश्वास है कि मालदा दक्षिन में इशाखान चौधरी जीतने वाले है, वो हमारी existing MP दालूदा के बेते है, और जैसे मैंने कहा, राय गंज बोलिये, मालदा उत्तर बोलिये, काफी सारे दूसरी सीट्स भी है, जहां पर हम लो जो पॉलिटिक्स अभी चालू हुआ है विस पंगॉल में, विस पंगॉल की लोगों को वो नहीं चाहिए, हम लोग यहां पर मिजॉरिटी अपीस्मेंट की बात भी नहीं कर रहे, हम लोग रोजगार की बात कर रहे, हम लोग प्राइस राइस की बात कर रहे, हम लोग जो वोच का जो डेली इशुस है, जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में, उनका डेली इशुस के बारे में बात कर रहे हैं, लेफ्ट और कॉंग्रेस के लाइन्स, और मेरे खिलाफ, मेरे हिसाब से जो लोग टीमसी के खिलाफ बोर देना चाहते हैं, वो लो के पास आँगा संशेप में जवाब चाहूंगा सर क्या कहेंगे आप ये संदेश खाली और मोधी फेक्टर क्या दिख रहा है इन आंकडों से आपको पहले भी कहा कि वेस्ट बंगाल दिशा तै करेगा देश कि तरफ जा रहा है इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर मोधी जी क डमाकरा उन्हें दिया कि हम इस वार 35 फार करेंगे ये उनके लिए प्रास्ची का सवाल है कि वेस्ट बंगाल उनके साथ कढ़ा है कि नहीं कढ़ा है कि बाकी स्टेट के अंदर निका जो ja से अगर कम होती है तो एक बड़ा भ्रकाा बीजेपि की हो सकता है अगर बन जाती ह तो यह अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है जी राकेश शुक्रा साब क्या कहींगे आप ममता की लोगप्रेता मजबूत संगठन विपक्षी वोटों का विखराओ यह तमाम बाते और यह जो पिनिन पूल आ रहा है क्या कहना आपका फाइनल कमेंट संग्षेप में सर्थ वहाँ पस्चिम मंगाल में दो चहरे चुनायो लग रहे हैं ममताब नरजी और नरेंद मोदी जी जहां तक बिकलप की बात की जा रही है तो जिस तरह केरल में भागती जनता पार्टी बिकलप नहीं बढ़ी उसी तरह पस्चिम मंगाल में लेफ्ट और कॉंग्रेस भी बिकल बनता हुआ नहीं दिख रहा जी यश्वन देश्मुक साब पाइनल कमेंट के लिए आपके पास आऊंगा यह जो बाई सीटे हैं और यह जो बिलकुल सबकी दिल्चस्पी अब इसमें हो गई है तो यह जो बाई सीटों का अगर यह कहा जाए कि सामने तस्विर कब तक साफ होगी सर चार तारिक तक इंतजार करना होगा यह उससे पहले पास सो तिरालिस में कुछ और मांग लो लेकिन यह बाई सीटे ना बाको बाकी सब अपनी जगह टीक है आनन्द आएगा देखे लोकतंत्र में अच्छी काटे की टक्कर हो यह पोल्स्टर या सर्वे करने वाले के लिए कठनाई का सबब ज़ूर है लेकिन हमको इस कठनाई के स्वास्त की दिशानी है उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभी नंदर करता हूँ अभी बात पश्चिम बंगाल की जहां बीजेपी संदेश खाली और सी एए जैसे मुद्दों को सियासी इधार बना रही है क्या ये मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुँचाने वाले है या फिर ममता बैनर जी की लोग फ्रियता के आगे बीजेपी का हर दाउं धराशाई हो जाएगा या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है यहां राज जुनेतिक महमानों के साथ फॉलिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद है तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क्या है पश्चिम बंगाल का मूड तो 24 के चुनाव से पहले ये सर्वे आपको ये बता रहा है लगातार हम हर एक राज्य की तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं कि मूड क्या है जनता का आखर सवालों के जवाब और साथी जब पूछा जा रहा है कि कौन पसंद ना पसंद तो उसके बारे में जनता क्या कह एक एक करके राज्य आपके सामने लगातार हम रख रहे हैं इन आकडों के जरी बताने की कोशिश की कहां चुनावी बाहर बयार किस तरीके से चल रही है अब जरा बात कर लेते हैं पश्यम बंगाल की चुनाव के लिए आथ से बहुत सरगर्मी वहां देखी जाती है तो प बयालीस फीसदी वोट शेयर इनमे से बीजेपी के खाते में जाती दिखाई दे रहा है चवालीस फीसदी टीमसी को यहां पर मिल सकता है सरवे के बुताब एक 6 फीसदी वोट शेयर पॉंगोस के खाते में जा सकता है अन्या के खाते में 6 फीसदी जा सकता है और इसे के वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे, फिर एक अनुमान आपको लग जाएगा, चुनामों से ठीक पहले ये ताजा सर्वे है, जिसमें ये निकल कर सामने आ रहा है, तो बैयाले सीटों में से 20 सीटे BJP को जा सकती है, 20 सीटों पर TMC भी कबजा कर सकती है, दो सीटे कॉंगर जाती हुई दिखाई दे रही है, सर्वे के मताबिक 42 सीटों में से पिलाल ये इतनी सीटे BJP और TMC, 20 सीटे आपस में यहाँ पर जाती हुई दिखाई दे रही है, रोई जी बलकुल शुरें दोस्वक की बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो VP News, Sea Water का Final Opinion पोल, पश्चिम बंगाल का आपके सामने है, पश्चिम बंगाल में TMC, BJP में कड़ी टककर इस पोल के मताबिक देखने को मिल रही है, पश्चिम बंगाल में TMC, BJP को 20 सीट मिलने का अनुमान है, 2019 के अगर बात करें तो भारतिये जनरता पार्टी को 18 सीट मिली थी, यानि BJP को 2 सीट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है, इस Final Opinion पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस वक्त, और हमारे साथ तमाम मेहमान मौजूद है, भारतिये जनरता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौजूद है, और कॉंग्रेस से मीता चकरवर्ती हमारे साथ मौजूद है, तौसीफ खान भी हमारे साथ मौजूद है, प्रभू जामला जी हमारे साथ मौजूद है, वरिश पत्रकार राके शुकला जी भी हमारे साथ म देखिए ऐसा है, ओपेनियन पोल जो आप दिखा रहे हैं, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता, जो भी दिखा रहे हैं, अच्छा दिखा रहे हैं, जो आपको फिडबैक मिला है, हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है, कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी, और ये उपेनियन पोल मैं मानता हूँ, जी कि ये एक दिखा दिखाती हैं, कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है, पिछली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी, इस बार हम आपके उपेनियन पोल के अनुसाद से यादी मैं समझू, तो जी कर रहा है कि निश्ची तोर से भाजपा उहां बढ़ रही है, अब ये बढ़त कहां तक जाती है, ये देखना पड़ेगा, और जैसा हम उहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं, भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारेकर सा नेता और जिस धरंका हम अपना आरून विशे लेते हैं, उस फिडबेक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं जादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी, और निश्चित तोर से हमारे आकड़े को जो हम सोचते हैं कि 370 सीट हम लेके आएंगे, भारती जनता पार्टी और 400 सी को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिख रहा है, क्या कहेंगे आप? और बीजेपी कह रही है कि हमें दो सीट का फाइदा नहीं, बलकि इससे कहीं आगे पहुंचेंगे हम, क्या कहेंगे आप? नहीं, देखें, 2021 की राज्य सुबा चुनाव में भी इसी तरह का बढ़हत दिखाया जा रहा था बीजेपी को, कि बीजेपी को पूरी बहुमत मिल रही है, वो सरकार बनाने जा रही है बंगाल में, लेकिन जब नतीजा आया तो सारे लोग शॉक है, और जो लहर ममता बैन जो पॉब्लिक में, बंगाल की जनता में, जो उनकी पॉपिलारिटी है, वो आज भी कायम है, तो किस तरीके से ये आग्रा आपने बिलकुल अपना एक सर्वे किया है, आपके सर्वे के हिसाब से ये आख्रा आ रहा, लेकिन मैं इस से सहमती नहीं रखता, मेरे हिसाब से ज जैलवरी महने से स्टार्ट हो गया, लेकिन अभी आप देखेंगे हाल ये है, कि पीजेपी तो कोई जॉइन कर नहीं रहा, लेकिन पीजेपी ने अभी तक तो पूरे के पूरे व्याली सीट में कैंडिडेट भी नहीं दिये, तो ये बढ़खत कहां से ये ले करके आएंग मीता चक्रवर्ती हमारे साथ है, मीता जी क्या कहेंगे आप, दो सीट पर पिछली बार भी और इस बार भी कॉंग्रेस दो सीट पर ही सिमर्ती हुई दिख रही है पहली बात तो शुभो नौबो बॉर्षो, एपी बंगॉली न्यू येर और पश्टीम बंगाल में कॉंग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी चो है, वो हम लोग सीट अजास्मन करके, एक अलाइंस करके, हम लोग की चुनाव लग रहे है ये बात तै है कि पश्टीम बंगाल में टीमसी के खिलाफ एंटी इंकंबन्सी तो है, पर पश्टीम बंगाल के लोग है, वो काफी लिबरल और सेकुलर किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजमेटिक बिकल्ब की तरह वो बीजेपी के ओर जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिल्कुली समयत नहीं हूँ, मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है, माल्दा और मुर्शिदाबाद में, साउत माल्दा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाए हो आप लोग और बहरंपूर में अधिरांजन चोधरी जो हमारी लीडर अफ लोग्षा भाभी थे वो लीड कर रहे है, यह तो हमारी इंटर्नल सर्वे बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तरमाल्दा में जो उत्ता का अलम है, वो हमारी कैंडिडेट है और काफी सारे जगा में हमारी कैंडिडेट और लेफ एक बार देख लेते हैं, पूरे बंगाल की तस्वीर क्या बनती है कि एक एक सीट का हम सर्वे दिखा रहे हैं, तो आई आपके सामने, अब आपको दिखाते हैं क्या बड़ी तस्वीर निकल कर सामने आ रही है पश्चिम बंगाल की 52 सीट की क्या स्थिति है, यह दिखे हैं यह पश्चिम बंगाल की तमाम 42 सीटे हैं और इन सीटों पर 2024 के चुनाव में क्या कुछ होने वाला है, वो तस्वीर हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप ये देख सकते हैं टीमसी 20, बीजेपी 20 और कॉंग्रेस 2 यानि बहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटो पर टीमसी यानि आप ये देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखाया बीरभूम, दमदम, जं शिदाबाद और उलुबेरिया ये वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहाँ पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनिन पोल के मुताबिक और भारतिये जनिता पार्टी के अगर बात करें वो 20 सीटे कौन है आए मैं वो भी आपको दिखा बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपूर, हुगली, जारगरा, मालदा उत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या, इसके अलाबा बर्दमान, दुर्गापूर, कूच, बिहार, बलूर घाट, बैरकपूर, दारजलिंग, मिदनापूर, तामलोक और जलपाई गुडी और बंगाओं, ये वो सीटे हैं, जहाँ पर भारतिय जनिता पार्टी बढ़त बनाती हुई, देख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं, कि किस तरह से, कांटे की टकर भी कुछ सीटों पर देखने क मिल रही है पश्चिम बंगाल में, और वो तस्वीर क्या बनती है, देखिए मैं आपको बता दू, बड़ा रोचक के आंकड़ा है, ये श्वन देश्मुक जी हमारे साथ मौजूद है, सीवोटर के फाउंडर, उनसे इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंगे, 11 सीट ऐसी है, जहां 3 फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो 11 सीटे कौन कोर है, बांकुरा, यानि यहां पर भारतिय जनटापार्टी आगे दिख रही है सवक्त, लेकिन 3 फिसद का अगर स्वींग होता है, तो यहां पर कुछ भी हो सकता है, बी हम लोग बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि यह अंकड़ा बड़ा दिल्चस्प है, 20-20 सीट अभी आप दिखा रहे हैं, 20 सीट टीमसी, 20 सीट बीजेपी और 2 सीट कॉंग्रिस, लेकिन यह 11 सीट ऐसी हैं, जहां 3 फिसद का स्वींग कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यहां से शुरुआत करते हैं, बांकुरा से, देखे, पहली बात तो यह कि जब अपने दर्शे को बताना बहुत जबूरी है, कि पश्चिम बंगाल और महराश्च, हमारे इस पूरे आकलन में यही दो एक ऐसे राज्य हैं रोहित, जहां पर हार जीत का अंतर 5 फिसदी से कम है, दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी राज्य भारत के हैं, जीतने वाला जो भी है, वो एक तरफा जीत रहा है, चाहे इधर जीते या उदर जीते, क्योंकि उनके बीच का फासला 5 फिसदी ही नहीं, डबल डीट में 10-10 फिसदी है, उससे ज्यादा मार्जिन है, तो अगर पूरे भारत में सबसे जादा काटे का मुकाबला कहीं हो रहा है, तो वो पश्चिम बंगाल और महराज इन दो राजिमारा, पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने 11 सीटों का आपने जिक्र किया, तीन फिसदी से कम के स्विंग के उपर ये फिलिप करता है, यानि अभी हम 20-20 दिखा रहे हैं, यह जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घाट, यह यहाँ पर बीजेपी आगे है, लेकिन 3 फिसद का अंतर है, यानि 25 टीमसी भी हो सकती है, बीजेपी भी हो सकती है, बिल्कुल, बिल्कुल आप प्रधानमंत्री मोधी का कैमपेंग यह अगर सर चड़ता है, आगे बढ़ता है, और 3 फिसदी का स्विंग, बीजेपी के पक्ष में हो जाता है, तो इसका मतलब यह साफ होगा, कि वो 5 सीटें, जो आप यहाँ पर हरी दिख रही हैं, अभी टीमसी के पक्ष में, वो फिलि अभी 20-20 का है, यानि 25 इस तरफ भी 25 इस तरफ भी, तो CAA, इसके अलावा अगर हम बात करें, संदेश खाली, इसके अलावा बात करें, प्रदेश सरकार पर करप्शन के चार्जिज, तो अगर यह तमाम कैंपेंग बनती है, तो तस्वीरी धर से उधर भी हो सकती है, पर आई है, उससे पहले 25 साल से उपर CPM ने राज किया था, तो कांगरेस जैसे जैसे मार्जिलाइज होती चलियारी, होई दिखाई दे रहा है, सारे प्रदेशों के अंदर, जहां जहां कांगरेस खतम होती जाती है, उसका रेप्लेस्मेंट ज्यादातर BJP बन रही है, और वेस्ट पंगाल को पिछले 10 सालों से BJP ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था, कि वह तो फर्टलिटी ग्राउंड है महाँ पर, एक तो फोले रैदेशी भी हो सकता है, दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है, और दूसरा वहाँ पर बट रहा है CPM अबर कॉंगरेस तर हो रहा है, मुदी जी की वजए भी हो सकता है, और BJP ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी, आला कि बागी स्टेट के पास हैं, वेस्ट बगाल के अंदर BJP मुदी की वजए से, अग्रेशन की वजए से, और TMC की अपनी एक पॉलिटिक्स है, जो नेरो हो ग करके बीजेपी ने आल्टरनेटिट बनाया है, मेरे को अभी भी लगता है कि वोट परसंटेज जो है, चार परसंट का फरक है, अलग बग इतके अंदर, TMC अभी भी सबसे जाए पॉलिल पार्टी है, अब 15 साल की पावर में रहने के बाद भी उनकी चौथी टर्न चलेंज तो मेरे को लगता है कि बीजेपी के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है, यह ऐसी स्टेट के अंदर, TMC के खिलाफ अपना ऑल्टरनेटरी बन करके आना, यह एक बीजेपी के लिए बड़ी विक्टिय है, कि कुछ बहुत सूते अपनी परपसा है, परन्तु वेस्ट पंगाल के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है, जो विपक्ष के वोटर्स की जहां बात हो रही है, जैसे कॉंग्रेस के प्रॉक्ता से अगर आप पूछें कि आखिर पश्चिप मंगाल में वो चुनाव किसके खिलाफ लड़ रही है, वो भाजपा के खिलाफ लड़ रही है, या ट्रिन पूछ सकते हैं, और टी-म से से भी पूछ सकते हैं, कि ये कंट्राडिक्शन जो हैं, ये उनको फायदा पहुचा रहे हैं, या उनको रुक्सान करते हैं, या अश्वन जी, ट्रैंगुलर फाइट नहीं बन पारही है, प्रभू चावला जी कहना है, राके शुक्ला साब क् आप कांटे की टककर यानि 20-20 है यह 25 भी हो सकता है मामला 20 भी आंकड़ा दिखा रहा है तीन तरह का बोटर है एक मुस्लिम एक हिंदू एक बंगाली बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि वह अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा है अब जो आपका आंकड़ा परसेंटेज का रहा है वह आप 14, 19 और 24 में देखिए तो 19 और 24 में कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं आ रहा है उन्हीं इसका पैटर नहीं है फिर जो आप सीट का बता रहे कि यह पांच सीटे उलट प्लट यह दस सीटे उलट प्लट हो सकती है तो तरमूल के साथ 15 प्लट तरीके से भाजपा के साथ चला रहा है अब वो जो बोट है बंगाली बोट वो यह दिशिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ तो जो आप 25 सीटों का और S1 जी भी बोल रहे है प्रभू जी भी ने जो कहा है तो पांच परसेंट बोट जो है वो यह दि कहना से कड़मुल से नीचे आया यानि 40 के आसपा से पहुंचा परसेंट एक जो आप मान के से लिए भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है कॉंग्रेस का जो आप दिखा रहे है मेरा अपना आकलन यह है जो मेरी वहां बातचीत हुई है मुझे लगता है अधीर रंजन के अ से दिखाई एक और दिल्चस पांकडा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है और देखिए अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूं पश्चिम बंगाल में हमने 11 सीटे दिखाई आपको जहां पर 3 फीसद के स्विंग होने से तस्वीर बदल सकती है लेकिन इसके इतर भी एक तस्वीर और निकल कर सामने आ रही है देखिए ये वो तमाम सीटे हैं 11 सीटे हैं और लेकिन अब ये देखिए 11 सीटे ऐसी हैं पश्चिम बंगाल में एक फीसद का अगर स्विंग होता है तो भी तस्वीर बदल सकती है ये बड़ा दिल्चस्प हो जाता है एक कांटे का मुकाबला लग रहा है और ये तीन प्रसेंट और एक प्रसेंट का जो ये उल्जन है इस उल्जन को भी दूर करिए रोहित जिसमें कोई उल्जन नहीं है जे मैं बहुत सिंपल पोल्स्टर हूं बहुत इमानदारी से अपने दर्शकों को अपनी बात बताता हूं है जिसके उपर हार जीत का आकलन अंतिम कप जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी चार जून को उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी एक एक वोटिंग में एक बड़ा हैं सवाल ये श्वन जी एक प्रसेंट का स् कर है एक-एक सीट एक-एक पोलिंग बूद पर उस तरीके कांटे माहराष्ट्र को मैंने Deeना था लेकिन महाराष्टी कहानी कांटे की टक्र की नहीं है वाहराष्टी कांटे की तक्कर कानी स्वांटरीं की है अस्मंझस की है इसलिए विचितरिश्थित्यत्य आं पश्चि मंदी के साथ मैं अकेले लड़ने का फैसला किया मैं उनकी क्योंकि मैं जब आखड़े देखता हूं रोई तो इसने एक बात बहुत समझ में आती है कि अब जो कॉंग्रेस और लेफ्ट के पास में पांच-5% के करीब 10-11% जो वोट बचा है वो दरसल एंटी ममता वोट है प्रभु जी क्या कहेंगे आप ये जो तस्वीर बनके सामने आरे पस्चिम बंगाल की ये तो एक परसंट के स्विंग का मामला तो कोई भी 30 तक भी पहुंच सकता है 31 तक भी चाहे टीमसी ओ बीजेपी ओ क्या कहेंगे इस आंकड़े पर आप अगर थीन परसंट और एक परसंट दुनों को मिला लें कि तीन परसंट से उपर वाले भी आपने ग्यारा किया और ये बाइस सीटे होगे इस तरफ कर दे जोनों तरफ तो काफी बीजेपी दस पे आ सकती है और उजीरों पे आप भी आ सकती है ये भी पॉसिबिलिटी हो सक कि दस सीट भी हो सकता है तो इस तो बड़ा इंट्रेस्टिंग इनर जो कहा है कि काटेमान जी पहले का कि रेप्लेस्मेंट जो हो रहा है एकदम स्पेस जो बन रहा है कि अगर एंटी इंकंबंसी वोट देना तो किसको देना है या बीजेपी को चुनेंगे या आप उनकर स काटी मार्जिलाई होती चली जा रही है इसके अंदर दिखाई देता है फिर मार्जिलाई है हाले कि लेफ्ट और कॉंग्रेस मिल करके लिब्रल वोट जो है बंगाली वोट है तो यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि 30 हो सकती है उनकी और 10 बीजेपी को सकती है या 30 बीजे पर आप सब लोग नजर रखेगा जो भी लोग राजनीती में दिल्चस्पी रखते हैं देखे दम दम कृष्णा नगर बारा साथ यह टीमसी के यहां टीमसी को बढ़ता है लेकिन एक फिसद की जो कि कभी भी जिसमें कभी भी उतार चड़ाव आ सकता है विश्णूपूर भारतिये जरता पार्टी लेकिन एक फिसद से आगे इसमें भी कभी भी कुछ भी हो सकता है आसन सोल देखे आसन सोल इसके लावा जार ग्राम बर्दमान दुर्गापूर यह बीजेपी के लिए एक फिसद का आंगड़ा यानि खतरी की घंटी यहां पर बीजेपी के लिए भी हो सकती है और टीमसी के लिए अच्छी खबर भी आ सकती है वैसे उल्टा भी है इसके लावा बैरकपूर और बशीर हाट यह वो तमाम सीट है श्वन जी को और सबाल यह जो ग्यारा की तस्वीर निकल कर सामने आ रही और अभी प्रभू जी ने भी कहा यानि देखे भा लोग तो 35 पार कर जाएंगे तो यह जो स्थिती बन रही है और यह जो दस सीटों की स्थिती निकल कर आ रही है तो यह तो ऐसा लग रहा है जो सर्वे के मुताबिक कि जो भी पहुंचेगा वो 30 के आस पास ही पहुंचेगा देखे दोनों ही पार्टियों का जो आकलन है या एक बात मैं जिकरे जरूर करूंगा जिस और सबका ध्यान जाना बहुत जबूरी है पश्ची मंगाल में पॉलिटिकल वॉयलेंस की बड़ी पुरानी हिस्टरी रही है नमबर एक बार उस वॉयलेंस के चक्कर में वहां पे ट्रेडिशनली और हाल फिलाल में और भी जादा सबसे ज़्यादा नॉन रेस्पॉंस सर्वेज में आता है यानि वो लोग जो ये नहीं बोलते कि हम किसको वोट देंगे या जो लोग कहते हैं कि हम बताना नहीं चाहते ऐसी संख्या पूरे भारत के औसर से दुगनी होती ही नमबर एक दूसरी चीश टरन आउट फेक्टर इसा और किस तरीके से उस पर टरन आउट इंपक्ट होगा बड़ी दिल्चस्प तस्वीर और बड़ा दिल्चस्प आंकड़ा यश्वन देश्मुक जी बता रहे हैं देखिए जो हरे रंग में जो सीट हो ये गेरुए रंग की सीटें में कभी भी कुछ भी बदलाव हो सक करता है एक फीसद की बात है एक फीसद की आलंग कि आज ये श्वन जी ने भी लगबग हरे रंग का ही कुड़ा पहरा लेकिन इनके कुर्ते और सीटों से कोई ताल मेल नहीं है मैं पहले ही क्लियर कर दूँ ठीक है ने ये श्वन जी बिलकुल ठीक है और साथ में जितने भ पर ना केवल अभी से निगाह रखिए अगबार पढ़ते हैं तो निगाह रखिए और काउंटिंग वाले दिन भी मैं आपको अभी से जयतामी दे रहा हूं कि ये सीटे वो हैं जो हर राउंड में हर मशीन के सखुलने के साथ में इनका पेंडूलम इधर से उधर उधर से होता ही रहेगा और शाम तक जब तक फाइनल नतीजे नहीं आ जाएंगे पश्चिम बंगाल की गिंती चलती रही है और ये 11 सीटे आप नोट कर लिजिए बड़ी महत्वपूर्ण बहाद दिलचस्प पांकड़ा ये 11 सीटें कहीं भी जा सकती हैं एक फिसद का अगर स्वि से उपर का अंकड़ा बन सकता है अब तक जो तस्वीर सामने आई है देखिए 543 में से 129 सीटों का उपिनियन पोल सामने आ चुका है जिसमें एंडिये 43 सीट मिलती हुई दिख रही है और इंडिया गठबंधन को 86 सीट यानि दोगुनी सीट इंडिया गठबंधन को मिलती हुई दिख रही है अब तक यानि 129 सीटों के हम बात कर रहे हैं 543 में से और इस हिस्से में हम चर्चा कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की जहां स्थिती बेहत दिल्चस्प है देखिए 20-20 सीट, 20 टीमसी, 20 भारतिय जुरता पार्टी और दो सीट कॉंग्रिस को मिलती हुई दिख रही है तमाम महमान आवारे साथ मौझूद है क्योंकि आंकड़ा बेहत दिल्चस्प है इसलिए मैं एक बार फिर से आंकड़े पर जाओंगा आप ये देखिए ये LED आपके सामने है ये पूरी स्थिती है TMC 20 BJP 20 कॉंग्रेस दो एक और दिल्चस्प आंकड़ा 3 फिस का स्विंग 11 सीटें ऐसी हैं जहां पर 3 प्रतिशत वोट इधर से उधर हुआ तो ये सीटें कहीं भी जा सकती हैं ये वो तमाम सीटें हैं पांकुरा, बीरभूम, घाटल, बर्दमानपूर्व, और हुगली, मालदा दक्षिन, रायगंज, कूच बिहार, मतुरापूर्ण, जादपूर्व और बलूर घाट ये वो 11 सीटें हैं जहां 3 प्रतिशत का स्विंग अगर होता है तो तस्वीर किसी भी तरफ जा सकती हैं अब और आगे दिखाता हूँ आपको और 11 सीटें ऐसे जहां 1 प्रतिशत का स्विंग कुछ भी कर सकता है एक प्रतिशत आप समझ सकत सवाल ये उठ रहा है कि अभी 20-20 सीट मिलने का अनुमान है लेकिन 22 सीट ऐसी है यानि 11 सीट ऐसी है जहां 3 प्रतिशत का स्विंग पे कुछ भी हो सकता है और 11 सीट ऐसी है जहां 1 प्रतिशत के स्विंग के साथ कुछ भी हो सकता है इश्वन जी यही सिती है यानि 22 सीटों क यानि कुल मिलागे 20 सीटों की तस्वीर साफ है देखे, मैं बहुत इमांदारी से अपने दर्शकों को मैंने वहाँ पे खड़े होके बुला और मैं यहाँ बैठ करके दुबारा बोल ला हूँ यह 22 सीटें ऐसी हैं जिसमें दुनिया का कोई पोल्स्टर छोड़िये परम ज्यानी छोड़िये ब्रह्मा जी को भी खड़ा कर दीजे तो वो भी आपसे यही कहेंगे रोईत, बच्चा कुछ और वरदान मांग लो इन 22 सीटों का प्रोजेक्शन मुझसे मत मांगो इसलिए जो मुझसे नहीं हो सकता मैं वहाँ पे हाथ जो आकड़े अभी आ रहे हैं सर्वे में जिन आकड़ों में जहां पे जो दिख रहा है हमने वो एबीपी पे परोज़ा और एक बात और हम कहना चाहिए गोई हमारा ही यह चैनल था हमारा ही सर्वेक्षाँ था जिसने 2019 में पहली बार 18 सीट बीजेपी के लिए प्रोजेक्ट की थी कोई यकीन करने वाला उस समय नहीं था हमारा ही ट्रेकर यहाँ पे अकेले हम लोग थे जिसने साल बर तक पश्चिम बंगाल में ट्रेकर चला के बोला कि ममदा दीजी जीत रही है और अच्छे से जीत रही है बीजेपी नंबर दो पहुँच रही है लेकिन दूर दूर तक सत्ता के आसपास भी नहीं पहुँच है केके शर्मा जी आपके पास आऊँगा बाइस सीट की तस्वीर साफ है तो यह तो बड़ी अजीब सीटे बीजेपी और टी-एम्सी की क्लियर है और बाइस सीट ऐसे और कहीं भी जा सकती है रोहिक जी यह जो एक फिस्ती बोर्ट से ग्यारा सीटों का जो आक्रा है उसमें आप चार सीटे देखी वो बड़ी महत्पूर्ण है कृष्णानगर सीट महुआ मोईत्र जी की है सदस्ता खतम हुई उनकी पिछले चुनाओं में अच्छा खासा मार्जिन से वो जीती थी इस बार भी कंडिडेट हैं एक फीजदी कांतर बताया जा रहा है आसन सोल सी सद्धन सिनाजी की है पिछली बार जब उप्चुना हुआ मार्जिन अच्छा था उनका जीत का इस बार बतारे एक फीजदी में उनकी सीट जा सकती है बसीर हाट इसी सीट पर संदेश खाली आता है वह पूरा कांड हुआ है बसीर हाट सीट से भी नुसरत जहां पिछली बार दो से धाई लाग बोटों से जीती थी इस बार एक फीजदी का अंतर आ गया है यह जो है यह बड़ा बहुत महत्पूर्ण है यह सीटे जार ग्राम आपके पस्चिन मंगाल में दो ऐसी सीटे हैं जो आंदोलंग की जनक मानी जाती है जार ग्राम और नंदी ग्राम जा जो एक फीजदी बोट है वो कहीं न कहीं तर्मूल कांगरेस का ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा बलकि मैं तो यह कह रहा हूं कि जो यह इस वक्त यह डेटा देख रहे हैं दर्शक उनको भी उनकी दिलचस्पी बढ़ी उनका भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है क्योंकि यह अगसे बहुत क्लो्स फाइट यहां पर देखने को मिल रही है यानी 22 सिटे ऐसी हैं जो 11 सिटे 3 फिसद और 11, 11 सीटे एक फिसद, यानि एक फिसद और तीन फिसद से मेरा मतलब यह है कि 3% का सुइंग 11 सीटों पर किसी के भी तरफ जा सकती है, 1% का सुइंग होता तो 11 सीटे कहीं भी जा सकती है, यानि आंकड़ा 22 सीटों का बनता है, प्रभु चावला जी आपके पास आऊंगा उसके बाद जो हमारे राजनितिक मैमाने उनके पास जाऊंगा और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये तस्वीर जानके उनका ब्लड प्रेशर कितना आई हुआ सर बताइए यानि 10-10 सीटे क्लियर हैं और 22 सीट कभी भी कुछ भी हो सकता है 22 में से 22 कहीं भी जा सकती है 22 में से 10 कहीं भी जा सकती है जी प्रभु चावला जी बहुत बड़ी है कि इन सीटों की वेज़ा से डिसाइड हुआ कि भारती जन्ता पार्टी तीन सो से कितनी ऊपर जाती है अभी तो फारी नेकर में पता नहीं इनकी जिम में क्या रखा है बहुत जब निकलेगा तो आएगा कि अगर बाइस यहां बीस पे अठक जाती है या उससे आगे जाती है वेस्ट बंगाल एक बड़ी डिसाइसिव स्टेट है बीजेपी के लिए तीन सो का अकड़ा प्रास का पार करना कि सौस में आपने दिखा दिया महां पर अभी दो स्टेट रहें दिखाएंगे तब देखेंगे कि यादा गेन महां पर दिखाए नहीं रहा पर कि लॉस ही उपता दिखाए दे रहा है तिसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर और महरास्टा के जब दिखाएगा पिटारा खु प्रभु चाबला जी का ये तेक है बसीदे केके शर्मा जी क्या कहींगे सर ब्लड प्रेशर का क्या हाल है यह जो आंकरा निकल कर सामने आ रहा है यानि-दस-दस सीटे क्लियर है लेकिन पश्चिम बंगाल की 22 सीट ऐसी हैं जिनमें से 11 सीट 3 फिसद के स्विंग के साथ कही भी जा सकती है सर आपका रियक्शन अब जो ये पूरा आंकड़ा सामने आया के कि शर्मा जी जो है बिद्वान विशलेशक के हां पर बहुत वन्भवी विशलेशक बैठे हैं मैं उनके समझ दो तीन बातें रखवा हूं और उनसे अपक्छा भी करूगा कि इस पर जदू बिचार रखें देखिए हम पिछली बार 18 सीट में थे इस बार आप मैं आपके उसी पर पोल पर ब 대 recap 18 सीट हमारे पास आप रहा है इसका मतलब यह हुआники ृसरों मंता सरकार के परती anti-income protons. इस मतलब कि समय ममता सरकार के परती वहां पर जब क्योंकि यह देखिए विधान सभा और लोग skills छुनावालके परती यह सब लोग मानते हैं तो पिछली बार अठारा से लेके मामला चल रहा है और यह कहां तक बढ़ता है जहां एक परसेंट और तीम परसेंट की आप बात कर रहें तो सभाविक रूप से कि यह एंटी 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 इंटी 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 फैक्टर है यह अन जगहां भी लागू चैना चाहता हुए अभी अस्षय जी ने बहुत इंटिस्टिंग बात बताई कि पस्चिम बंगाल के अंदर ऐसा राज्य हैं जहां पर हम जब सर्वे करते हैं तो बहुत से लोग नहीं बताना चाहते हैं करेगा क्यों प्यूंकि उनको डर है कि यदि हम अपनी बात रख द तो कि जिसकी कि हिस्ट्रीा और उसलिए अलावा एक बहुत इंटरेस्टिक बात एक चिसु जी बात प्रभरु जी ने वीङ सब्सक्राइब करते हैं कि भारती जनता पार्टी प्रदान मंत्री बोदी जी के नेत्यूत में दो हजार चौविस में भाजपात्यू सरकार बना ही रही है अपने सायोगी दलों के साथ अब भी से यह कि इसमें जो हमारा लक्ष है 370 वह हम कहुंचने के लिए यह सारी जिए शर्मा जी आनि आपका कहना है कि इसलिए बोर्टर नहीं बोलता आपके समर्थक है अंतीम एक प्रस्टे जी बोल दीजे संक्षेब में बोलीगा सर उसको डर तो टीमसी से ही है ना वहां पर बाजपा वहां कुछ कर सकती है क्या हमारे लोग तो पलायन करके जारकंड में आ जो है आपके आसाम में और दिल्ली में सरण लिये हुए और निर्वाचित लोग तूसरी बात जो अभी एक बात राकेश जी ने कहीं बड़ी इंटेस्टिट विशह हो अभी आसन सोल का में एक ही उधारण देता हूं मैं विश्तार पे नहीं जाओंगा आसन सूल में शत्र अभी विदी ने चार दिन पहले हुई चार पात दिन पहले और वहां तो शत्रुगन सीना जी एंपी बने बैठे हुए और वह यदि एक परसेंट के में फसे हुए है इसका मतलब आप समझ सकते हैं जैसे कहते हैं कि चावल कितना पका है एक दाने से सब्सक्राइब के पास आउंगा तो सिफ खान साब क्या कहेंगे देखें सर तीन फिसद के सुई वाली 11 सीट एक पिसद के सुई वाली 11 सीट तो ऐसे में तस्वीर कहीं भी जा सकती है सुई का कांटा कहीं भी घूम सकता है क्या मेरी देखा कि आपने दिखाया है कुछ सीटे एक पर प्रतिशत में सुइंग कर सकती है करेंती प्रतिशत में सुइंकर सकती है दард मेरे 2018 भी और चया यह डिए हुए बीजेपी का घटा है और तिर्णमूल का बढ़ाया तो यह त्रेंड जो है यह दिखा रहा है कि बीजेपी का डाउनफॉल होआ है और तिर्णमूल को बढ़ोती मिली दूसरी तब आप देगे कि जब 2019 में जब कैम्पेइनिंग हो रही थी तो वह उतना ज्यादा स्टेट स्ठेट इसीफिक नहीं थे उतना जादा लोगल इसओस को ले करके नहीं थे च्यूंकि जब लोकल इशूस में बाथचीत होगी इसमें बिंगॉली सेंटिमेंट जागेगा और बंगोली सेंटिमेंट का जो भोट है वो बीजेपी की तरफ नहीं जा करके चुकिए वो जो वोट जो है वो अल्टीमेटली तिनने मुलको ही पड़ेगा और जिसमें अगर कोई ममताब आजी से से disgruntled voters है, उनके लिए एक third option available है, CPM और Congress को जाकर के वोट देंगे, लेकिन वोट जो है, BJP को जाने वाला नहीं है, लेकिन तो अशिवकान साब बड़े संखेर में, माफी चाहूंगा, आपको रोक रहा हूं, लेकिन सरे तीन फिसद और एक फिसद का जो आंकड़ा है, 11-11 सी का 22 सिट ऐसे बनती है, वहाँ पर तो कोई दावा नहीं कर सकता, अगर हम आंकड़ों की बात करें, कि वो तो तस्वीर किसी की तरब भी जा सकते हैं, ठीक है, यह आप दावा कर सकते हैं, कि ममता जी को मिलेंगी, BJP वाले यह दावा कर सकते हैं, उन्हें मिलेगी, लेकिन य पिसद का स्वींग और एक फिसद का स्वींग, कुछ भी तस्bery सामने ला सकता हैं, ठीके तीन फिसद और एक फिसद का स्वींग जो यह आपका, यह आपके मतलब आपके उपिनियन पोल के हिसाब से हैं, मैं आपको वोटर का जो शेर का परसेंटेज़े में उसकी बात कर र तो मैं उसकी बात कर रहा हूं कि वोटिंग आकड़े की अगर हम बात करें लोगों ने वोट किया है, जो वोटिंग पैटन है, उस हिसाब से तो वोटिंग के सीट घट रही है, डवल डिजिट भी करेंगी या नहीं करेंगी, उस पर प्रसंची खड़ा होता है, 18 तो जो है, तो उनीस का अखड़ा है, लेकिन अगर आप 21 के आखड़े को पकड़े, MLA की आप पकड़ के चले, MLA के इतने BJP के है, जो के लेटेस्ट है, या फिर आप पंचायत को लेकर के चले, जो के और भी लेटेस्ट है, तो उससे तो BJP कहीं पर भी double-digit आखड़ा पात करती भी दिख रही तीक है थीक है तो श्रीफ खान साब मैं एक लार पर मीता चकरवरती जी के पास चलूगा मीता चकरवरती जी अब जो पूरी फाइनल तस्वीर पश्चिम बंगाल की निकल कर सामने आ रहे हैं ये कॉंग्रेस के लिए देखिए उसमें क्या कहानी है कहानी ये है कि एक सीट आपकी मालदा दक्षिन वो तीन फिसद के स्विंग वाले स्थिती में है यानि अगर तीन फिसद का स्विंग होता है तो मालदा दक्षिन का परिणाम किसी भी तरफ जा सकता है यानि अपोजिशन की तरफ बें जा सकता है आपकी तरफ बें जा सकता है क्या कहें गया देखिए मालदा में तो हमें बहुत जादा विश्वास है कि मालदा दक्षिन में इशाखान चौधरी जीतने वाले है वो हमारी existing MP दालूदा के वेते है और जैसे मैंने कहा राय गंज बोलिये माल्दा उत्तर बोलिये काफी सारे दुस्ते seats भी है जहां पर हम लोग काफी उमीद रखते हैं तोपी और तिलक का जो माईनोरीटी एपीस्मेंट की बात भी नहीं कर रहे हम लोग रोज का जो डेली इसूज है जो बंगाली लोगों का और जो लोग रहते हैं बंगाल में उनका डेली इसूज के बारे में बात कर रहे हैं लेफ्ट और कामरेस के लाइन्स और मेरे हिसाब से जो लोग DMC के खिलाब वोट देना चाहते हैं, वो लोग as an alternative लेफ्ट और कॉंग्रेस एलाइन्स को चूज करेंगे और जो आप दिखा रहे हैं, उसे काफी जादा वोट शेर हमें मिलने वाला है फाइनल कमेंट के लिए हमारे तीन जो तमाब महमान यहां बैठे हैं, एक्सपर्ट उनके पास चलूँगा प्रभू जावला जी सबसे पहले आपके पास आँगा, संशेब में जवाब चाहूँगा पासर क्या कहेंगे आप, ये सी ए, संदेश, खाली, मोधी फेक्टर क्या दिख रहा है नांकडों से आपको मैंने पहले भी कहा कि वेस्ट बंगाल दिशा तै करेगा देश की तरफ जा रहा है इसलिए वेस्ट बंगाल के अंदर मोधी जी की किती चलती है, मैंने कहा कि वहाँ पर मोधी जी न इतने मिनत की है अर्मिशा वहाँ जाते रहे हैं, तो उनके लिए प्रेस्टिज का सवाल है किस तरह से ममता वेस्ट बंगाल के अंदर उनकी हीट अगर कम होती है तो एक बड़ा दका बीजेपी की हो सकता है, अगर बन जाती है तो यह अपने आप में फ्यूचर मेसेज है कि बीजेपी आने वाली है जी, राकेश शुकला साब, क्या कहींगे आप, ममता की लोगप्रेता, मजबूत, संगठन, विपक्षी वोटों का विखराव, यह तमाम बाते और यह जो पीनिन पोल आ रहा है, क्या कहना आपका, फाइनल कमेंट, संक्षेप में सर् वहाँ पस्चिम मंगाल में दो चेहरे चुनाओ लड़ रहे हैं, ममता बनर जी और नरेन मोदी जी, जहां तक बिकल्प की बात की जा रही है, जिस तरह केरल में भारती जनता पार्टी बिकल्प नहीं बढ़ी, उसी तरह पस्चिम मंगाल में लेफ्ट और कॉंग्रेस भी बिकल्प बनता हुआ, नहीं दिख रहा. ये पोल्स्टर या सर्वे करने वाले के लिए कठनाई का सबब जरूर है, लेकिन हमको इस कठनाई से खुशी मिलती है. अगर मुकाबरे सब एकतरफाही होने लगे, किसी भी राज्यमें गाम भले ही आसान हो, लेकिन लोकतंत्र का वो मज़ा नहीं आता. अच्छी काटे की लडाई ये लोकतंत्र के, अच्छे लोकतंत्र के स्वास्त की दिशानी है, उस लिहाज से पश्चिम बंगाल की जनता का मैं अभी नंदर करता हूँ. अभी बात पश्चिम बंगाल की जहां बीजेपी, संदेश, खाली और CAA जैसे मुद्दों को सियासी धार बना रही है, क्या ये मुद्दे चुनाब में बीजेपी को फाइदा पहुंचाने वाले हैं, या फिर ममता बैनर जी की लोकत्रियता के आगे, बीजेपी का हर शाई हो जाएगा, या आज आपको इस सर्वे में पता चलने वाला है, और हमारे साथ डेटा सेंटर से शिरीन है, यहां राज जुनेतिक महमानों के साथ प्लिटिकल एक्सपर्ट भी मेरे साथ महजूद है, तो आईए सबसे पहले चलते हैं डेटा सेंटर और देखते हैं क जा है पश्चिम बंगाल का मूड? तो पश्चिम बंगाल का आकड़ा किया है, वहां का सबसे पहले आपको वोट शेर हम बताते हैं कि क्या किसके खाते में कितना प्रतीशत जाता हुआ देख रहा है, तो यह देखिए आपके सामने तस्वीर अप्खुल कर आ गई है, 42 सीटे हैं पश्चिम बंगाल में लोग साथ CPM के खाते में भी 6 फीसदी वोट शेर जाता दिख रहा है, तो 42 सीटो का वोट शेर के लिहाद से यह पूरा लेखा जोखा पश्चिम बंगाल का अब जरा, यह कनवर्ट कैसे होता है, सीटो में किस तरीके से बदलेगा वो भी जल्दी से आपके सामने रख दे, फिर दो सीटे कॉंगरस, CPM का खाता खुलता नहीं दिख रहा है और नहीं अन्य के खाते में कुछ जाएगा, लेकिन यहाँ 2020 देखिए, बराबरी का मामला BJP और TMC में दिखाई दे रहा है, कॉंगरस को दो सीटो से ही संतोश करना पड़ेगा, और 20 सीटो के साथ यहाँ पर BJP जीत्ती दिखाई दे रही है और 20 ही TMC यानि के ममता बनर जी की पार्टी के खाते में जाती हुई दिख रही है, सर्वे के मुताबिक 42 सीटों में से फिलाल ये इतनी सीटे, BJP और TMC, 20 सीटे आपस में यहाँ पर जाती हुई दिखाई दे रही है, रोई जी बलकुल शुरें तो इस वक्त की बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल के अगर हम बात करें तो वीपी न्यूज, सी वोटर का फाइनल ओपिनियन पोल, पश्चिम बंगाल का आपके सामने है, पश्चिम बंगाल में TMC, BJP में कड़ी टककर इस पोल के मताबिक देखने को मिल पश्चिम बंगाल में TMC, BJP को 20-20 सीट मिलने का अनुमान है, 2019 के अगर बात करें तो भारतिये जनरता पार्टी को 18 सीट मिली थी, यानि BJP को 2 सीट का फाइदा होता हुआ दिख रहा है, इस फाइनल ओपिनियन पोल में पश्चिम बंगाल की तस्वीर आपके सामने है इस और हमारे साथ तमाम एमान मौझूद हैं, भारतिये जनरता पार्टी से केके शर्मा हमारे साथ मौझूद हैं, और कॉंग्रेस से मीता चकरवर्ती हमारे साथ मौझूद हैं, तौसीफ खान भी हमारे साथ मौझूद हैं, प्रभू जामला जी हमारे साथ मौझूद हैं, वर 2024 में पिछली बार 18 इस बार 20 सीट क्या कहना आपकी प्रतिक्रिया देखिए ऐसा है ओपिनियन पूल जो आप दिखा रहे हैं मैं उस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहता जो भी दिखा रहे हैं अच्छा दिखा रहे हैं जो आपको फिडबैक मिला है हमारा मानना इससे कहीं ज्यादा है कि इस बार पस्चिम मंगाल में हमें इससे बहुत ज्यादा सीटे मिलेंगी और ये उपेनियन पूल मैं मानता हूँ जी कि ये एक दिखा दिखाती हैं कि किस तरह से वहां बढ़त हो रही है इसली बार आपने बताया हमारे पास 18 सीटे थी इस बार हम आपके उपेनियन पूल के अनुसाथ से जदी मैं समझो तो आप दो सीटे बढ़ते भी दिखा रहे हैं अब ये बढ़त कहां तक जाती है ये देखना पड़ेगा और जैसा हम वहां पर अपना प्रयास कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के जो हमारे कारेकर सार नेता और जिस धरंका हम अपना विशे लेते हैं उस फिडबैक से मैं आसनवित हूँ कि इस बार इससे भी कहीं जादा बहुत अच्छी सीटे भारती जनता पार्टी को हम प्राप्त होंगी आपका कहना 20 से उपर भारती जनता पार्टी जाएगी हमरे साथ तो असिफ खान साब भी मौझूद है राजनेतिक विशलेशक है तो असिफ खान साब कार बनाने जा रही है बंगाल में लेकिन जब नतीजह आया तो सारे लोग शॉक है और जो जो लहर ममता बैनर जी का जो पब्लिक में बंगाल की जनता में जो उनकी पॉपिलारिटी है वह आज भी कायम है तो किस तरीके से यह आगडा आपने बिलकुल अपना एक सर्वे कि यह आखड़ा रहा लेकिन मैं इस से सहमती नहीं रखता मेरे हिसाब से जो दोजार उनीस के जो आखड़े है उससे काफी नीचे गिरने वाला है आप कंपैर करें के दोजार उनीस में यह देखा गया था कि तिर्दमुल से बहुत बड़े बड़े नेता बीजेपी को कंडिड़ेट भी नहीं दिये तो यह बढ़ों कहां से लेकर के आएंगे क्यों नहीं अभी तक डाइमुन आप सीट में कैंडिड़ेट दिया गया है बीजेपी कि आपका कहना है कि भारतिये जुनिता पार्टिय भी प्रत्याश्ची भी नहीं दे पाई और उसके दो सीट पर ही सिमर्टी हुई दिख रही है किसम के लोग है तो मुझे नहीं रगता कि राजनेतिक बिकल्फ की तरह वो बीजेपी के ओर जाएंगे में सर्वे के रिजाल के साथ बिल्कुली समयत नहीं हूँ मुझे लगता है कि हाँ दो तो हमारी existing MPs है मालदा और मुर्षिदाबाद में साथ मालदा में इशाखान चोधरी को लीड में दिखाए हो आप लोग और बहरंपूर में अधिरंजन चोधरी जो हमारी लीडर ऑफ लुक्षा बाभी थे वो लीड कर रहे है पर शाती साथ हमारी internal survey बता रहा है कि विक्टर राइगंच में और उत्तरमालदा में जो उत्ता का अलम है वो हमारी candidate है और काफी सारे जगा में हमारी candidates और left candidate जिसके साथ हम लोग सीजास्मेंट करके लग रहे हैं वो काफी जगा left के लिए जादोपूर में और सलीम साब जो की मुशिताबाद से लग रहे हैं मिता चक्रमर्ती जी मैं आपको रोकूँगा आपके पास दोबारा लोटते हैं एक बार देख लेते हैं पूरे बंगाल की तस्वीर क्या बनती है क्योंकि एक एक सीट का हम सर्वे दिखा रहे हैं तो आई आपके सामने अब आपको दिखाते हैं क्या बड़ी तस्वीर निक तो आप यह देख सकते हैं टीमसी बीस बीजेपी बीस और कॉंग्रेस दो यानि पहरामपूर और मालदा दक्षिन यहाँ पर कॉंग्रेस आगे इस वक देख रही है इसके लाबा 20 सीटोबर टीमसी यानि आप यह देख सकते हैं जो हरे रंग से हमने लिखाया बीरभूम कता उत्तर, मुर्शिदाबाद और उलूबेरिया यह वो तमाम 20 सीटे हरे रंग से आप देख सकते हैं जहां पर टीमसी बढ़त बनाती हुई दिख रही है उपिनिन पोल के मुताबिक और भारतिये जनिता पार्टी के अगर बात करें वो 20 सीटे कौन है आए मैं वो भी खादूं देखिए अलिपुर्द्वार, बांकुरा, अरामबाग, विश्नुपुर, हुगली, जारग्रा, मालदा उत्तर, राना घाट, रायगंज, बुरुल्या, इसके अलाबा बर्दमान, दुर्गापूर, कूच, बिहार, और बलूर घाट, बैरकपूर, मिदनापूर, तामलोक और जलपाई गुडी और बंगाओं, ये वो सीटे हैं, जहाँ पर भारतिय जनिता पार्टी बढ़त बनाती हुई, देख रही है, अब हम ये तस्वीर, ये तो एक तस्वीर हो गई, अब एक और तस्वीर आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरह से, क इस आंकड़े को बड़े तफसील से समझेंगे, ग्यारह सीट ऐसी है, जहाँ तीन फिसद का वोट स्वींग अगर होता है, तो तस्वीर बदल सकती है, वो ग्यारह सीटे कौन कोर है, बांकुरा, यानि यहाँ पर भारतिय जनिता पार्टी आगे दिख रही है इस वक्त, ल लेकिन यश्वन देश्मुक जी से मिरा आग रहा है, यश्वन जी मैं चाहूंगा अगर आप आजाएं यहां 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 आकर दर्शकों से हम लोग बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि यह अंकड़ा बड़ा दिल्चस्प है, 20-20 सीट अभी आप दिखा रहे है कि पश्चिम बंगाल और महराश्च हमारे इस पूरे आकलन में यही दो एक ऐसे राजजे हैं रोहित, जहां पर हार जीत का अंतर 5% से कम है दो पार्टियों के बीच में, बाकी सभी राजजे भारत के हैं, जीतने वाला जो भी है वो एक तरफा जीत रहा है, चाहे इधर ज क्योंकि उनके बीच का फासला पांच फीजदी ही नहीं, डबल डीट में दस-दस फीजदी है, उससे ज्यादा मार्जिन है, तो पश्चिम बंगाल में जो आपके सामने ग्यारा सीटों का आपने जिक्र किया, तीन फीजदी से कम के स्विंग के उपर ये फिलिप करता है, यानि ये शुन जी, ये शुन जी मैं आपको रोक रहा हूँ, यानि अभी हम 20-20 दिखा रहे हैं, ये जो सीट दिखा रहे है, बांकुरा, हुगली, कूच विहार, राय गंज और बलूर घाट, ये यहाँ पर बीजेपी आगे है, लेकिन तीन फीजद का अंतर है, यानि या उल्टा भी हो सकता है, यहाँ से प्रधानमंत्री मोधी का कैम्पेंग, ये अगर सर चड़ता है, आगे बढ़ता है, तो और तीन फिजदी का स्विंग, बीजेपी के पक्ष में हो जाता है, तो इसका मतलब ये साफ होगा, कि वो पांस सीटें, जो आप यहाँ पर हरी इसके अलावा अगर हम बात करें, संदेश खाली, इसके अलावा बात करें, प्रधेश सरकार पर करप्शन के चार्जिज, तो अगर ये तमान कैंपेंग बनती है, तो तस्वीरी धर से उधर भी हो सकती है, प्रभू जाबला जी, आपका रियक्शन. पर आई है, उससे पहले 25 साल से उपर CPM निराज किया था, तो कॉंग्रेस जैसे जैसे मार्जिलाइज होती चल जा रही हो ही दिखाई दे रहा है, सारे प्रदेशों के अंदर, जहां जहां कॉंग्रेस खतम होटी जाती है, उसका रेप्लेस्मेंट ज्यादातर BJP बन रही ह और वेस्ट पंगाल को पिछले 10 सालों से BJP ने स्पेशल टार्गेट करके रखा हुआ था, कि वह तो फेटरलेटिक ग्राउंड है महाँ पर, एक तो पोलेरेजिशी भी हो सकता है, दूसरा एंटी इंकंबनसी भी है, और दूसरा वहाँ पर बट रहा है CPM और कॉंग्रेस तरफ हो गई है, तो जो दिखाई दे रहा हुए इस पास है कि जो स्पेस विकेट कर रहा है, अभी कॉंग्रेस पर हो सकता है, बोल रही थी कि नहीं हो सकता है, मेरे को लगता है कि आल्टरनेटिव वहाँ पर कॉंग्रेस का जो आप करें सिब लिबरल और सेकुलर, वहाँ पर नैशनलिजम का डेवलप्मेंट जो है पाकिस वहाँ पर जब ज्यादा हो रहा है, मुदी जी की वज़ए भी हो सकता है, और बीजेपी ने चुन करके एंटी टू इस्ट जो करने की बात थी, आलागी बागी स्टेट के पास हैं, वेस्ट बगाल के अंदर बीजेपी जो नेरो हो गई है, तो इशू क्या बनाया, उन्हें ने वहाँ पर एक नैशनल राष्टिवाज का और दूसरा वहाँ पर करॉप्शन का, जो पिछले पांच साल के अंदर इतने लोगों टी एंसी की निताओं को अरेस्ट किया, उनको टार्गेट करके वहाँ पर एक करॉ जाए पापुरल पार्टी है, अब तंदरा साल की पावर में रहने के बाद भी उनकी चौथी टर्न चलने रही है वहाँ पर, तो मेरे को लगता है कि BJP के लिए बहुत बड़ी सक्सेस है, यह ऐसी स्टेट के अंदर TMC के खिलाफ अपना ऑल्टनेटरी बन करके आना, यह ए लिए पश्चिब मंगाल के वोटर भी उत्तरदाई नहीं है, जो विपक्ष के वोटर की जहां बात हो रही है, जैसे कॉंग्रेस के प्रॉक्ता सेकर आप पूछें कि आखिर पश्चिब मंगाल में वो चुनाव किसके खिलाफ लड़ रही है, वो भाजपा के खिलाफ लड या बीजेपी के खिलाफ चुनावर रही है, जैसे जो कंट्राडिक्शन है इंडिया के अलाइन्स के अंदर, सेम यही सवाल आप लेफ्रेंट के लोगों से भी पूछ सकते हैं, और टीम से से भी पूछ सकते हैं, कि यह कंट्राडिक्शन जो हैं, यह उनको फाइदा पहु इन तरह का बोटर है, एक मुस्लिम, एक हिंदू, एक बंगाली, बंगाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि अपने आपको किसी के साथ जोड़ के नहीं चल रहा, अब जो आपका आकड़ा बोटा परसंटेज का आ रहा है, वो आप 14, 19 और 24 में देखिए, तो 19 और 24 में कोई बहु रहेंगे, क्योंकि 30 परसंट मुस्लिम बोट तरमूल के साथ है, और इसी तरह से हिंदू बोट कमिटट तरीके से भाजपा के साथ चला आ रहा है, अब वो जो बोट है, बंगाली बोट, वो यदि स्टिप्ट किया भारती जनता पार्टी की तरफ, तो जो आप 25 सीटों का और एस्वन जी भी बोल रहें, प्रभू जी भी ने जो कहा है, तो पांच परसंट बोट जो है, वो यदि कहना चाहिए करमूल से नीचे आया, यानि चालिस के आसपास यदि पहुचा परसंट एक, जो आप मान के से लिए भारती जनता पार्टी 20 से 25 में जा सकती है, जी ये राकेश जी का कहना है, एक बार फिर आगे बढ़ते हैं, ये तो हमने 3 प्रसंट के स्विंग के सेती दिखाई, एक और दिल्चस पांकड़ा पश्चिम बंगाल को लेकर हमारे पास है, और देखिए, अब वो तस्वीर में आपके सामने रखता हूँ, पश्चिम बं पश्चिम बंगाल में, एक फिसद का अगर स्विंग होता है, तो भी तस्वीर बदल सकती है, ये बड़ा दिल्चस हो जाता है, एक बार फिर से मैं ये श्वन देश मुख जी को बिलाओंगा, ये श्वन जी बताइए, मैं चाहूँगा एक बार यहाँ पर आईए आप दर जन को भी दूर करिए, रोहित, इसमें कोई उल्चन नहीं है, मैं बहुत सिंपल पोल्स्टर हूँ, बहुत इमानदारी से अपने दर्शकों को अपनी बार बताता हूँ, ये एक फिसदी के आकड़े वाली जो सीटें हैं, दर्शकों, इस पर इस समय ब्रह्मा जी भी अवत जन को उस दिन भी सुबह से शाम तक ये 11 सीटें हर एक घंटे में इधर से उधर फिलिप करती रहेंगी, एक एक वोटिंग मेरी जो सीटें, तो तो ये अगरा 20 में किसी में अगर 11 एड होगे तो 31-32 भी पहुन सकता है, मैंने आपको इसलिए बोला कि पश्चिम मंगाल इस समय इस देश का एक मात्र ऐसा राज्य है, जहां पे इतनी कांटे की टकर है, एक एक सीट, एक एक पोलिंग बूथ पे उस तरीके के कांटे की टकर होगी, महराश्च को मैंने गिना था, लेकिन महराश्च की कहानी कांटे की टकर की नहीं है, महराश्च की कांटे की टकर की असमंजस की है इसलिए विचित रिस्तिती है पश्चिम बंगाल में कोई कन्फ्यूजन या कोई असमंजस नहीं है पश्चिम बंगाल में काटे की रडाई केवल इसलिए है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियां बुरी तरीके से लौगर हेट्स में हैं पर एक चीज ममता बेनरजी ने बहुत अकलमंदी के साथ में अकेले लड़ने का फैसला किया मैं उनकी क्योंकि मैं जब आकड़े देखता हूं रोई तो इसने एक बात बहुत समझ में आती है जे कि अब जो कॉंग्रेस और लिफ्ट के पास में पांच-पांच परसंट के करी वो दरसल एंटी ममता वोट है अगर वो साथ में लेके लड़ती इन लोगों को तो यह एंटी ममता वोट